किस की थी भाई और वहां पर दो और अखबार थे जिनकों की ये लोग बहुत इंपोर्टेंस मानते हैं संयोग से एक विदेशी और एक भारती था दा हिंदू और नियोक टाइम्स दोनों के पत्रकारों ने लिखा चार गोलियां चली और आज तक यही नहीं पता कि गोली कित इसका मसला है करें सकता है यहां जूट आपको जोट फोसुखें को सब्सक्राइए इसका मतलब दूघ जोटा है पर शोट छोट है जोट बहुत है है सीधे सीधे जो लोग मानते थे भारत हिंदु धर्म के लोगों का देश होना चाहिए और भारत को बदला लेना चाहिए वो लोग मोहंदास करमचंद गांधी को नापसंद करते थे मैं आपसे सीधा सवाल पूछ रहा हूं कि छात्रों को ये जानने का हक क्यों नहीं है कि महात्मा गांधी जी की हत्या नातुराम गोटसे ने की और वो जिन विचारों से प्रेरित था वो विचारधारा कौन सी थी इसे आप क्यों हटा रहे हैं सिंपल से मेरा सवाल है बहुत बहुत रेलिवेंट कुश्चन मैं बता है था हूं देखे माहत्मा गांदी के हत्या बहुत दुरुभागेपूर्ण है और भालती इतियास के लिए बहुत गंभीर प्रश्च्ट मी खड़ा करता है लेकि मैं बता दूँ उस समय कि प्रस्चितिया थी वह बहुत साप स लोग के गई थी और इसलिए जरूरी था कि वहां पर करेक्शन किया गया है एक दूसरे जवाब में देना चाहूंगा बार-बार डिबेट में बात आ रही है कितने दिनों से सरकार थी आपने क्यों नहीं परिवर्तन किया दोजार में जब सरकार आई थी बाचपी जी प्रदान मंत्री थे दोजार चार में एंसी आर्टी किताब को सारा सिलिबस जो है वो किया गया अधर्णी असी चंदमित्तल जी थे और मुक्रफेसन माकनलाल थे रिडाइटिंग की गई और दोजार चार में पप्लिश होकर के पुब्लिक डोमेन में आई और जैसे ही 2005 में सरकार आई और तुरंदी उन इस किताब को बैंड करके उस क्राफ कर दिया और दुबारा उस किताब को नई किताब चपी के आपके डिए दुजार बीस में दुबारा से न्सी एफ आया है उसके बाद का एक साइज है इसमें र पुब्लों का तस्करा तो हमने कर गया लेकिन लेकिन RSS पर क्या क्या हटा सुधानशू जी इस वक्त हमारे साथ क्योंकि मौजूद है जल्दी से दिखा लेते हैं कि RSS को लेकर क्या कहा गया था और अब RSS को लेकर क्या ऐसी चीजें हैं जो हटा दी गई है उसकी एक डीट क्योंकि देश में सामप्रदाइक इस्थिती पर बड़ा असर हुआ इसे आउट अफ सलेबस कर दिया गया भारत सरकार ने सामप्रदाइक नफरत फैलाने वाले संगटनों पर नकेल कसी यह अब नहीं पढ़ाया जाएगा आरेसेस जैसे संगटनों पर कुछ समय के लिए प्रतिबंद लगा दिया गया यह कहा गया था पहले जो टेक्सबुक थी लेकिन अब उसमें ऐसा नहीं है अब इन लाइनों को हटा दिया गया है सुधाशु जी इसका रीजन क्या है सवाल पूछे कि आरेसेस के बैन लगा था सब्सक्राइब तो इतिहास है वो तो लगा तीन बार लगा था कि नहीं यह बताई यह तीन तीन बार लगा था कि लगाया था अब देखिये सर्दार पटेल ने लगाया था अब देखिए अब देखिये सर्दार पटेल ने लगाया सर्दार पटेल ने बेन हटाया उससे हमें कोई फरक नहीं पावी मांगी है क्योंकि सर्दार पटेल ने देश के लिए काम किया था इस भारत को एक पिजोड़ने काम किया मगर जो बेन हटा भी ना बिल्कुल अगर गलती साबित हो जाती तो बेन नहीं हटता बिल्कुल बहुत सारे लोग है बहुत सारे लोग है जो जब संसत पर हमला हुआ कि नहीं सरकार के पूरवाग्रे के कारण उन्होंने लगाया और उनकी गलती सिद्धुई इसलिए हटाया रिखवाएंगे तक तो यही है ना करेगा कि क्या सब्सक्राइब कर दिया तो इसका मतलब सरकार गलत थी तत्ति क्या है जब गांधी जी के हत्या हुई उसके बर हिंदु महासभा सावर कर गिरफतार किया गया और इसके साथ साथ मोलकार कर गरफतार किया गया और यहीं नहीं शामा प्रसाद मुखड जी ने सरदार पडल को चिठी लिखी कि आप पूर्वागरा से ग्रसित होकर इस पर काम ना किया सरदार पडल वाइदा किया कि कोई काम पूर्वागरा से ग्रसित नहीं होगा सारे डॉकुमेंट्स उन्होंने ओडर दिये कि मेरी टेबल पर जाएंगे मैं उनको चेक करूंगा उसके बावजूद 18 महीने तक संगे पर बैन लगा रहा और कैसे कैसे बैन हटा कहा गया है भारत के संविधान को मानना पड़ेगा तरंगे को सलूट करना पड़ेगा और चुटा कि अधकान प्रब्लेम नाइस अधाय है तो कोई सबूत नहीं बनते इसलिए तो नहीं प्रब्लेम है तो नहीं जाए तरंगा आपको मिले रही तो में देखेए इस पर एक बादे अधा बद्रब कैसे बहुत थी आप ने क्यों नि लेकिन इधर से जिसे जुटाया जा रहा है कहा जा रहा है कि ऐसा तो है ही नहीं तो क्या सुदानशु जी ये मान लिया जाए जिस भी राजनेतिक विचारधारा वाली सरकार रहेगी वो अपने हिसाब से इतिहास लिखेगी आप लोग भी वही कर रहे हैं पहले भी यही हुआ यूपिये के दौर में भी बहुत सारी ऐसी चीजे हुई है यह कहना चाहता हूँ यह तो वह विचार धारागी सरकार जो कहती है देश कभी एक थाई में यह तो वह विचार कहते थे सरजमीने हिंद पर अख्वा में आलम के फिराग काफिले बतते गई हिंदोस्ता बनता गया इन्हें समझ में नहीं आता था कि हमारे किस कि जमाने में लिखा रिया डविनु सरो रंह तदेव दिनिविटम देश हिंदुस्तान प्रशक्शते है मारत समार में पे यह थान की लिखा है तौन होने पुर्ण Episode इसना थार ने जब एवाज सब्सक्राइब नहीं तरुषार मॉपाल गए ओपाल के दिया तरना कि अधिन भागज उसलीए नहीं अभगिशनक सब्सक्राइब खार अधिए और गारे वाजब का अरे बाइया वाद बहुत पाल जाए ओग निदुद अभी एक लांड दो kay इन्हों ने लिखा था कि बहुत बात कि जो बात करें ना कि वेद 1100-1200 इसी के पार लिखे हुए और परहे निखो बता रहे भाई 1100 इन्ट करें लिखा लेकि आप बॉलने करें भारत लच सकाए अब भुष्रोधर्पत पुराण पाति में देखिये सारे मुद्धे जो है सारे मुद्वे जो है वो एक साथ मिलकर आ रहे हैं एक बने डिक में वहराल वैचारिक मंथन इस मुद्वे पर लगातार जारी रहेगा आप सभी खास मैमानों का बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस डिबेट का हिस्सा बनने के लिए कि दुनिया में एक बताईए जो अपने फॉरेन इंवेंडर का इतिहाद बोलिफाई पर बताईए आप लोग मुझ छुपाने के लायक ने कि दाराशिकों क्या सब्सक्राइब बोलिए जिनान को नाम सब्सक्राइब बता है यह इसाथ का मुझे लगता है जाकिर नाए वावर का नाम हर हिंदुस्तानी जानता कि हो 1527 नाया तीस ने मर्याग धाई साल में उससे आदा जंता दल ने शासन किया इस देश पे जिनके लोगों के नाम नहीं जानते दो जो लोग इतिहास लिखते हैं वो आगे स्टूडियो में बोलते नहीं मैं कहना चाहता हूँ डॉक्टर कलाम का नाम रखा गया छाती पीटे की कलाम साथ का नाम नहीं होना चाहिए पुरी पास दोड़े कोट की प्रॉक्टिंग है आगे नहीं नमस्कार आपके साथ मैं हूँ समीर अबाजियां लेफ्ट वर्सेज राइट सेलेबस पर बिग फाइट और ये फाइट लगातार पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं देश का भविश्य है कौन है जाहिर है हमारे युवा जो आज देश के कोने कोने में पढ़ रहे हैं किताबों के बीच सिर्ख अपा रहे हैं उनके हाथ में भारत की तकदीर होगी आने वाले वक्त में इसलिए ये जरूरी है कि बच्चे किस राह पर जा रहे हैं क्या पढ़ रहे हैं कोर्स में क् क्या गेर जरूरी है ये बड़ी बहस का मुद्दा बने बहस इसलिए क्योंकि लोक्तंत्र की नीव तभी मजबूत होती है जब देश से जुड़े मुद्दो पार चर्चा होती है जब विशे इतने गंभीर हो तो बात करने वाले भी विद्दवान होने चाहिए हमारे साथ इस वक्त तमाम खास मेमानों का बहुत खास मेमानों का पैनल जुड़ चुका है उनसे आपका तारूफ करा दें डॉक्टर सुदानशु तरिवेदी हमारे साथ मौजूद है राज्यसवा सानसाथ बीजे पी के इसके लावा इतिहास का दिनेश कपूर साब हमारे स साथ जोड़ रहे हैं दिल्ली विश्विद्याले में इतिहास विभाग में प्रोफेसर हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं और ये बदलाव के पक्ष में हैं इसके लावा वरिश पत्रकार आशुतोष हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर दिनेश वाशने साथ हमारे साथ म लेकिन चर्चा की शिरुबात करें उस से पहले जिकर उन चैप्टर्स का जिने हटा दिया गया है अकबर नामा का जिकर बार बार हो रहा है इस मामले में जब भी चर्चा हो रही है अकबर नामा में क्या था ये जरा हम आपको बताते हैं हिस्ट्री ऑफ मैंनकाइंड शासं के पहले 30 साल बुगल शासक अकबर की ये जीवन गाता थी अकबर का शासन शासन के 46 साल और आईने अकबरी में क्या था अक्बर का प्रशासन यानि वो रूल कैसे करता था उसका अड्मिनिस्टेशन कैसा था ये सब कुछ अक्बर नामा में जिक्र किया गए लेकिन फिलहाल जल्दी से बिना वक्ट गवाए अपने खास मेहमानों का रुक करते हैं सबसे पहले सुधान शुद्र वेदी जी मैं आप से जानना चाहूंगा चैप्टर्स तो बदले जा रहे हैं बहुत कुछ है जो बदला जा रहा है लेकिन इतिहास को कैसे बदला जाएगा जब हम इतिहास की बात करते हैं तो हम दुनिया के एक लौते राष्ट रहे हैं जो प्रिहिस्टॉरिक नेशन अगर अफसोस की उस प्राग इतिहासिक राष्ट के इतिहास के बारे में कौन लिखता है विदेशी लिखता है विदेशी में भी कौन लिखता है जो भारत में ज्यान प्राप्त करने आया उनका इतिहास नहीं, जो भारत में लूटने आया उन लूटे रहाँ का इतिहास और मैं बिनमुर्टास कहता हूँ दुनिया में एक देश बताईए जो कहता हूँ मेरा लिखा इतियास प्रमानिक नहीं है विदेश का लिखा इतियास प्रमानिक बताईए कोई ब्रिटन में कहता हूँ फ्रेंच ने लिखा वो हम प्रमानिक मानते हैं कोई जर्मनी में कहता और मैंने कहा न जिन्हों ने भारत के बारे मार्को पोलो आए नहीं था ऐसी कह दिया होगा मेगस तनीज ने इंडिका में लिखा रहे उसे क्या फरक पड़ता है फायान ने लिखा ने नहीं उससे कोई मतलब नहीं है आप ने भी कहा ना आईने अगबरी पढ़ाओ आईने अगबरी में क्या लिखा है उसने कहा अबूल फजल ने लिखा है कि जब चित्ता और जीता तो अकबर कहता है कि मैंने वो मंदिर जो अलाउद दिन खिल जी के बाद भाद भी बच गए थे हिंदू और जायन मंदिर वो धुस्त किये तीस हजार लोगों की खोपड़ी पे खड़े होके गाजी के उपादी लिए भी पढ़ाईए या तो में बात ये है कि इमानदारी से इतिहास पढ़ाया जाए तो सही है लेकिन अगर आप ये कहते हैं कि मोगलो ने क्रोटा से शासन किया तो अगबर के चरित्र का ये हिस्सा जो है ये से पढ़ने से कैसे महरूम रह सकते हैं चाहतों फिर तो उनको पता लगना चाहिए न कि अगबर के करेक्टर का एक हिस्सा ये भी था अगबर से बहान नहीं अब मैं एक और फैक्ट कहता हूँ ना भारत का इतिहास ना हमारा छोड़िये संगी भाजपाई छोड़िये वर्ल्ड में एक अथेंटिक डॉकुमेंटेशन हुआ है कि पिछले 2000 सालों में घाई 1000 सालों में जितने लोग सरकारों के द्वारा या युद्ध में मैसेकर किये देखे युद में सेना का मरना एक अलग बात है पब्लिक नमस्कर किया वो है प्रोफेसर आर जी रमल कोई जाके चेक कर सकता आर यू एम एम एल उन्होंने लिखा है कि अब तक उनके एस्टिमेट के साफ से 90 करोड से लेके एक अरब 40 करोड लोग पिछले 5000 वर्सों में शा जार लोग मारे गए लाक भी नहीं अब बताइए तेरवी शताब्दी के बाद ही भारत में ऐसे करें तो एक फॉरेनर कह रहा बिल्कुल अथेंटिक दुनिया भर के तमान देशों जखी गई मगर हमारे यहां उल्टा पढ़ाया जा रहा था तो उसको सीधा करने में दिक् जो तंत्र मंत्र जादू टोना जिन किताबों में लिखा है उस तंत्र मंत्र में से एक संटेंस निकाल के उसको सच इस्थापित करके पढ़ाया जाए वो कहा है वो मैं आगे बताए बहुत बढ़ी बात कह रहे हैं सुदान शुद्रिवेदी जी कपोल कल्पित इतिहास आदल हो तो आप भेज दीजे एर फोर्स को और वो रडार पकड़नी पाएगा ठीके इस बहस में मुझे दिक्कत इस बारे में नहीं है जब बीजेपी की सरकार आईगी हो अपने हिसाब्स इतिहास को लिखने की कोशिश करेंगा अपने इतिहास को बताने की कोशिश लेफ वाली रिकगनाइज़ संग का इतिहास कार मुझे बता दीजिए जिसको पूरी दुन्या रिकगनाइज करती हो आप इतिहास डिलीठ कर दिए कोई दिककत यह इतिहास लिखिये तो आप यतिहास नाur चाहँ ठीखर की तरीके से बड़ा हो उप उन्हीं ना रॉमिलाथापर जो BJP RSS के तो नहीं है, वो है हिंदु महासभा के वह वीर सावर कर, आप उनकी किताब पढ़ लिए, Six Glorious Box of Indian History, आपको पता चलेगा कि पैरलल हिस्ट्री लिखने की कोशिश की गई, आप उनका 1857 का जो युद्ध है, जो लड़ाई, जो संग्राम, वो पढ़ लिए आपको सम चीजों को डिलीट करना चाहिए, आप गांदी घुटाना जाते हैं, इसे क्या विचारों को दोंद आप नहीं मानचें, आप करें, सावर कर ने, वीर सावर कर ने, एक पैरलल हिस्ट्री लिखने की कोशिश की, वो उनके विचार भी तो हो सकते, मैं सावर कर की बात नहीं क आप इतिहास को मिटा रहे हैं, आप गांधी के चलिए, विमर्ष आपको इन एसर नहीं आ रहे हैं, गांधी जी पर और RSS पर हम आएंगे, आशिक जी, मैं मुखलों पर मैं चाहना चाहिए, संग के पास विमर्ष नाम की कोई चीज है ही नहीं, अगर होती, तो सौ सालों के ये देखिए, मुखल दरबार का इतिहास, कक्शा वार्वी क्लास की जो पार्टे पुस्तक है, उसमें बद्लाफ किया गया है, मुखल दरबार का इतिहास हटाया गया, किताब, थीम्स ऑफ अफ इंडियन हिस्टरी पार्ट टू का जिक्र बार-बार हो रहा है, चैप्कर गया है अब इसके पीछे क्या मकसद हो सकता है ये जरा जानने की कोशिश करते हैं लेकिन उससे पहले देखिए क्या क्या हटाया गया मुगल काल की जो पांडूलिपियां थी वो हटा दी गई है युद्धो शिकार अभियानो भवन निर्मानों का इतिहास जो है वो भी हटा दिया गया दर्बार के द्रिश्यों के माध्यां से मुगलों के इतिहास से जुड़ी जानकारियां हटा दी गई इसके पीछे क्या रीजन हो सकते हैं सुधाश्यों जी ये एक बड़ा सवाल जहन में आता है देखे जब बात आश्टो जी ने थोड़ी सी राजनती के दी एक पैक्शुल बता दूनोंने का रोमिला था पर बहुत बड़ी इतिहासकार है जिनका वो वीडियो आपने देख जा रहा था तो उसके मन में भाव आया कि नहीं मैं राज नहीं समालना चाहूंगा रिननसीएशन वद इंस्पाइड बाई अशोका मतलब जो युदिष्ठीर का इंस्पिरेशन अशोका से लेने की बात करते हो वो किते महान इतिहासकार होंगे सब समझा और आज तो बहु जाके पढ़िये मित्रोकिन्स आर्काइब के जीबी एंद वर्ड पार्टू जाके पढ़िये यूरी बैजमनेव जो के जीबी का जासूस था भारत में रहता था उसका डिटेल पढ़िये आइडोलोजिकल सबवर्जन सब आपको क्लियर हो जाएगा कि यह किस प्रक्रिया क के तहत हो रहा था वो विशे छोड़ देते हैं हम आज की विशेव के उपर आते हैं अशुतोर जी ने कहा कि थे ही नहीं आपकी होने ही नहीं मैं आने बात करहा हूं जब राजनियतिक कहा ठीक है मुगलों का इतिहास पढ़ाया जाए यह इंडिया गेट के चारो तरह सुदाइशु जी मुझे लगता है उससे जुड़ी एक लाइन एक लाइन बावर का नाम हर हिंदुस्तानी जानता यह 1527 में आया तीस में मर गया धाई साल में उस्यादा जंतादल ने शासन किया इस देश पे जिनके लोगों के नाम नहीं जानते लोग सारे 500 साल पहले के हाई साल वाले चाचक करान सब्सक्राइब आप जिस रोट का जिक्र कर रहे थे हुमायू रोट है दिल्ली में एक एक करके हम वो सड़के भी दिखा रहे हैं जिसका जिक्र भी सुदाइशु जी कर रहे थे यह हुमायू रोट शाजहा रोट अकबर रोट बाबर रोट यह स सावरकर लिख सकते थे, आप क्यों नहीं लिख सकते थे, 1925-1925-1947 तक तो कंगरेस को साशन नहीं थे, लिख के दिखाते हैं ना कम चेक। दूसरी बात, छे साल अटल ब्हारी वाजपई का शासन था, नौ साल नरेज्म बोदी का शासन था, क्यों नहीं नाम हटाएं आपने सारे, हटाईएं ना, अरे, आपके समय में औरंग जेब के नाम से रोड थी, साज हुमाईू के नाम से रोड है, अखबर के, क्यों नहीं हटाएं, दिक्कत क्या है कि आप एक नारेटिब गढ़ने की कोशिश करते हैं, जो लोग इतिहास लिखते हैं, वो आके स्टूडियो में बोलते नहीं, वो लिखकर बोटा पथना लिखकर चले जाते हैं, लोग उसको पढ़ते हैं, उसका आधार में विमर्श करते हैं, दिक्कत क्या है, जो इतना ज़्यादा टैलेंट डेफिसिट असंग परिवार के अंदर है, कि वो इतिहास लिखे नहीं सकते, मैं गैरंटी के साथ करता हूँ, कि ग्लोबली रेकगनाईज एकेडमिक वर्ड में रेकगनाईज हिस्ट्री नहीं लिख सकते ये लोग, अगर हो सकता, तो सौ साल के अंदर इतिहास लिख देते, तो कि प्राबलम क्या है, प्राबलम बहुत सीधी सी है, कि जहां पढ़ने लिखने की बात होगी, तो एक आदमी क्वेस्चिन करेगा, क्योंकि संग के अंदर क्वेस्चिन करने की परंपरा नहीं है, फ़ापने की प्राबलम क्या हैं, तो दोनों पक्षों से आपने अपने इतिहास का लेकर आईएगा हमारी तरफ से गए डॉक्टर धर्शनायन श्रीवास्तो थे एस पी गुप्ता थे ग्रोवर साहब थे डॉक्र देवें सुरूप थे दो को तो मैं परसनली जानता हूं इनकी तरफ से वही सब जेन्यू ब्रा उन्हों लिकित में दिया यह आर्केलोजी और कल्चर दो विशह होते हैं यह खुदाई से रिलेटेड विशह है उन्होंने कहा जी आर्केलोजी हमारा विशह नहीं अब आगे कि मज़ेदार बात देखिए दो सारे डॉकुमेंट दो ही लैंग्मेजेज में थे फार्सी में और संस्कृत में यह जितने बाबरी मस्जीद की तरफ से तथा कथित लेटिस्ट गए थे इन्होंने कोट में रिटेन में दिया है कि ना हमें फार्सी आती है ना संस्कृत आती है गजब है सहाब ना अर्केलोजी आती है ना लिट्रेचर आता है मतलब ना लिखाई आती है ना खुदाई आती है और दावा ये कि सारी खुदाई आती है ये तो मैंने कोट की प्रोसीडिंग को चाहिए और एक समीर जिसने किसी वैदिक गुरुकुल में जाकर संस्कृत पढ़ी हो और तब संस्कृत के उपर कमेंट किया हो जैसे आई-ई-टी में जाकर बड़ी दिल् आता पार्टी के सांसद ने फिर लाइब तेलिविजन में मान लिए इनका को इतिहास कारनी है तो ने अपने माना आप ने आप यह कहते हैं कि हमारे फला इतिहास कारने जो संग से जुड़िए हैं इतनी मोटी किताब लिखी जिसको दुनिया रेकनाइस करती आप आप यही दक्षल पंतियों की दिक्तत है तीचल पंतियों क्या लेखन है नहीं इतिहासकार है नहीं और उनका अकेडमिक्स हाई नहीं वो सिर्फ ठीक है ठीक है आप ये बहुत बड़ा चैलिंश दे रहे हैं और उसके जवाब में सुधानशु जी ने अपने तर्फ दिये लेकिन मुगल बादशाहों का सम्पूर इत्यास ठीक है सर ठीक है मैं आता हूँ और भी महमाने और भी महमाने कुछ फैक्स कुछ फैक्स रखने बह कर रहे हैं यह देखिए जो इस वक्त आप देख सकते हैं बाबर जन्मस्तान उजबेकिस्तान 1526 से 1530 बाबर से शुरुवात करते हैं इसके बाद हुमायू जन्मस्तान अफगानिस्तान 1530 से 40 और 55 से 56 यह उसका शासनकाल इसके बाद आप आजाईए अकबर सिंध जो की पाकिस्तान का हिस्सा है 1556 से 1605 शासनकाल रहा इसके बाद जहागीर जन्मस्तान भारत बुगल शासक लेकिन जन्मस्तान भारत सरजमीन हिंदोस्तान 1605 से 1627 तक शासन किया इसके बाद शाजहा, लाहूर जो कि अब पाकिस्तान में 1627 से 1658 ये शाजहा का शासनकाल था इसके बाद औरंगजेब जन्मस्थान कहां भारत हिंदुस्तान 1658 से 1707 तक औरंगजेब का शासनकाल रहा और इसके बाद बहादुर शाजफर जिनका जन्मस्थान भारत और उन्होंने आखरी सांसे भी यही लिए 1837 से 1857 और अंग्रेजों के खिलाफ जो जन्ग लड़ी गई बहादुर शाजफर की तरफ से उसके खिसे हम बच्पन से सुनते आएं हैं लेकिन सवाल ये है कि क्या सभी को एक तराजू में तौल देना ठीक होगा इस सवाल के जवाब के लिए मैं सुधानशु जी आपके पास गलत इतिहास पढ़ाने की कोशिश कीगी ये आरोब जो है इस पर आपका जवाब क्या है क्या वाकई ऐसा हुआ है तथ्यों को तोड मरोड कर पेश किया गया है क्या जिसे अब सुधारा जा रहा है समीर जी देखिए सीधी साथी बात है मैं आपकी बात से जो शुधानशु जी ने इन्होंने जो आरोप लगाए वो गलत है मैं आपको उसको सिलसिले बार धंग से बताता हूं पहली बात पर इनके इतिहास के ग्यान को देख लीजे ये कहते हैं कि साथ भारत एक मात्रैसी स्विलाइजेशन है जो प्रिहस्टोरिक है या प्रग्यातिहासिक समय से चल दी है मैं यह जानना चाहता हूँ मैसोपटामिया क्या थी नीन नदी की सब्वेटा क्या थी अरे सुनिये अनातोलिया सब्वेटा तुर्की क्या थी इटियन्स कौन थे बताईए ना किस्से कानी नहीं होता है आज क्या लोगी नहीं नहीं देवेट जरूप को परशियन आती है और जो परफेसर आरजी ठागरा नहीं हो गए वो अर्केलाजिस्ट है उन्हें संकित आती है उन्हें पाली आती है और जो परफेसर सूरज बांग गए उनको भी संच के तो ब्रह्मिय पाली आती थी किसने आपको का यह लगनों कोड में का गया यह बेल्कुल नहीं का गया अब लाइए रिकॉर्ड लगनों कोड़ के लगनों कोड़ के आप परसिडिंग देखिए उनकी बात पूरी हो जाना अजानी के बात से आज तक यह विदेश्यों ने लिखा एक श्रोमिला था और बिदेशी है आरए स्टडिया बिदेशी है यह प्रॉफिसर विबिन चंडरा विदेशी है ता शी चंद्र विदेशी अरे छान्य का यह चाहते ही हुड है यहा निए कि चाहते हिए इनकी अगर ये सब दिखाने तो इनको आटारी भी दिखाना पड़ेगा, 20,000 क्रों टुपे शेल्ट कंपनी इसके भी दिखाने पड़ेगा, ये उसको दिखाने रहे हैं, अब सुलिए एक मिल्ट, जितने भी रहां पे लिखे गए हैं, अगर आप नुगल को नहीं बताएंगे, त हिस्ट्री के प्रोफेसर ने बहुत जो तर्क हैं इस मामले से जुड़ेंасть का जबाब लेंगे, वेत वरत तिवारी जी हमारे साथ मौशूद हैं, हिस्ट्री के ही प्रोफेसर हैं, दिलली विशूइवित ड्याले में, तिवारी जी, अगर एक तूरे चैप्टर को ठीक है अगर पूरे चैप्टर्स को इह टा दिया जाएगा वो कैसे रूल करते थे या फिर उनसे घलतियां क्या होंगी खुईंगी अतीत में इतिहास में यह पता ही नहीं चलेगा तो उनसे हम कैसे सीख लेंगे कैसे आगे बढ़ेंगे और इतिहास को तो बना नहीं चासकता कि गइस की सवाल अभी टिबें चल रहा है बहुत चांदाअल शामदा या अश्तों जिने आरूप लगा 이야기 संग का या भारत में इतिहास लोगने की परंपरा ही नहीं थी नहीं थी सावरकर को मान रहे हैं उसके लिए तैंक्यू आपने अनलेच किया शंगे नहीं कि जो संगठन गाई को अप्रतीक पुरुष बनाने के कोशिश करता है वो क्या सब बता के बारे वो कहते हैं कि शेयर होना चाहिए हमारा बहुत है कि भारत का इतिहास लिखने के लिए हमारे लोग बचे ही कहा थे हम लगातार उपनिवेश्वाद में रहे और जब अंग्रेजों का शाशना तो जेम्स मिल न इतिहास लिखा वही भारत में आई-सी-स पढ़के आते थे और वही इतिहास यहां पर बच्छों को पढ पर बांते हैं और इसके बात जो निशनिस स्टोरियंस ने लिखना शुरू किया तो आप कैसे बूल रहे हैं के पी जैस्वाल है हैं एसी मजूर है रहे हैं तो आज नहीं है सर यहीं पढ़ा रहे हैं निलकंड शास्त्री साहब आपके सामने हैं जदना सरकार ने औरंग जी लीलकंड चाहिर दक्षिन भारत का इταिया तो यहीं मताया चाहिए यहीं और साहब है अटाल हैQueen 53 अप लिचे लुडियाओन है हमीर है सर 1950 से कोड वार के बाद से आप लोगों ने हिंदुस्तान ही नहीं लग बग दुनिया के सारे अकेडिमिक इंस्यूशन पर आपका कब जार आपका डॉमिनस रहा आप सबी आप आप सभी से एक मिनट सर एक मिनट आप सभी से इलतिजा है कि आप लोग एक साथ मत बोलें दर्शक जो है वो बहुत ध्यान से करोडों दर्शक इस डिबेट को देख रहे होंगे और इस मुद्दे को लेकर जबर्दस वैचारिक जंग चिड़ी हुई है हर कोई अपने विचार रखना चाता उसमें से तमाम तो ऐसे हैं जो भारत में ही पैदा हुए है जिनका दम भारत में ही निकला उनसे किस बात की दुश्मनी बेड़ा गरक हुआ तो मैं समझता हूँ वो हुआ इस देश की आजादी के बाद जो पहले पांच शिक्षा मंत्रियों की नीती थी मैं डारेक्ट बात करता हूँ उनकी नीतिया अब मैं ये उनको वर्गों में या मजभ में डिवाइड नहीं करना चाहता पर उनकी नीतिया वामपंथियों की और सबसे बड़ी हमारी जो सरकार थी कॉंग्रेस की इनकी नीतियों ने इतिहास को एक पर्टिकुलर कंपार्ट में बन करके रख दिया वह इतिहास इनका इतिहास शुरू मुगलों से होता है या सल्तनत से होता है और खतम भी मुगलों पे होता है उसके अलावा कोई पर जाता है यह दो कोई परस्टन जग नहीं है विचारों के चंग तो वादिया के वरकर है भारत की कमिनूस पार्टी भारतिया नहीं है इसलिए इनको इतना आक्टोश आ रहा है कि बोलने नहीं दे रहे हैं फॉरन की मर्टी रेस्टल की इंडिया प्रांच है इनकी पार्टी का नाव है कंविस पार्टी ऑफ इंडिया अरे कम तक हो घरती रास्ती कॉंग्रेट सुन्याथी है और यहां डानी तक आ गए कितने अरे करने बदे चर्चा तो चलती रहेगी लेकिन बहुत इंड्रेस्टिंग फैक्ट सर्फदाने इसलिए अपने दर्शकों के सामदें रख दे जंगल बुक में मोगली नाम कैसे आया यह बहुत इंड्रेस्टिंग है बहुत दिल्चस्प है देखिए जरा शासन काल का प् प्रवी शताब्यों में मुगल शब्द का बार बार इस्तेमाल हुआ कौन सा शब्द इस्तेमाल होता था मुगल इसके बाद रोडियाट किपलिंग की जंगल बुक में मोगली नाम भी मोगल से आया और यह पढ़ाया जा रहा था लेकिन अब नहीं पढ़ाया जाएगा वई मोगलों से दिक्कत है सुधानशु जी ये समझ मैं आता है मोगली से भी दिक्कत है एक रड़ एक प्रीस शाह कासे आया और भाई का रॉपता द Śाहिए SEC इनको बता देता हूं इनों ने शाह पूछा ना बहुत शाह पे लोग कहते हैं बताता हूं कहा चाहिए शिवा जी के सामराज के लिए राकी हिंदुवानी हिंदुवान इनको पुराने राकों के लिए शाहिए के लिए अपने दर्शकों के लिए आयोध्या के मरी राम दास शावनी के महंत कमल ने अन्दास का कहना है कि राम राज तभी आएगा जब इतिहास से मुगलों को हटाया जाएगा ये उन्होंने का है सुनिए जरा बात तो राम राज अगर लाना है राम राज रादें के लिए जिस विधा के द्वारा जिस सम्विधान के द्वारा जनसंख्या की भी सम्ता बढ़ती जा रही है राष्ट की रक्षा करना हमारा पुनीद कर्तब्य होता है उस विधा को उस कानुन को हटाना चाहिए और हटा करके सम्ता समरस्ता अस्थापित करना चाहिए तो सुधानशु जी ये क्या प्लैंड वे में सारी चीजें हो रही है और ये आपकी सरकार का एक मुख्य अजेंडा है क्या मुखलों को हटाया जाना और इतिहास में बदलाव करना अगर ऐसा है तो फिर ये क्यूं बताया नहीं जा रहा है कि सरकार ये चाहती है इसलिए हम ये कर रहे है पिर ये क्यूं कहा जा रहा है कि कोविट था पाठे करम कम करना था ताकि मुश्किल सवाल जो है वो चात्रों को तैयार ना करने पड़े इसलिए हमने ये बदलाव कि जब करना हो था तो फालतू की चीजे एटाई जाती है तो मैं ये कह रहा हूं सुनिए मुगलों की उत्पती बाबर के बंच से मानी जाती है जिसकी मां मंगोल और बाप उजबेक था तोटल फॉरेनर कनेक्शन और आज के मुसलमानों से खामखा में जोडने कोशिच करते हैं आज जीनोम सीकेंसिंग का दौर आ गया है चुनावती से कहता हूं भारत के किसी मु आदेश करते दूनिया में एक जेच बताएं है जो अपने फॉर्ड Nichola का इतिहाद सबरेवन साथ अधेंस्कार मावांचुरें हम तो जैलों मेरは माफी माणगे रहे आड़ेएंगान Can ऐसे पर SquKay एपिन दो बाते यहां पर हुई है सवाल जेहन में आप भी आ रहा होगा NCRT की किताबों पर जो रिसर्च हुए सर एक अकबर का जिक्र संतान्वे बार 97 टाइम्स शाजहां का जिक्र तीज बार औरंजेब का भी जिक्र तीज बार और छत्रपती शिवाजी महाराज का जिक्र सिर्फ आठ बार हैरत होगी आपको यह सुनकर महाराना प्रताफ का जिक्र सिर्फ एक दो बार यह भी हकीकत है सर यह भी हकीकत है अब इस पर इस पर आप क्या कहेंगे अशुतोष जी एक निए ऐसे निए ऐसे निए इस निए वह पूर बात क्या है मैं तो कहता हूँ मोधी सरकार से भारती जन्ता पार्टी से कि 1526 से लेकर 1707 और 1857 कि इतिहास को से लिए बस अटा दीजिए सरकार आपकी है क्योंकि भारती जन्ता पार्टी के रास्ट्रिय प्रवक्ता पढ़े लिखे सुधानशु तरवेदी यह कहते है यह फालतू है जो चीज फालतू है वो इतिहास का हिस्सा नहीं होना चाहिए मैं कहता हूँ कि आप और से दूसरा क्या है मुहमत गजनवी जब से आया है जी आप आप जब से ब्रिटिस आ गया है वो पूरा इतिहास बच्चों की किताब से हटा दीजिए नहीं हटा दीजिए उस दौर का इतिहास कैसे जानेंगे बच्चे नहीं यहीं तो कह रहे हैं हाँ भाई आप इंसे सवाल पूछिए जो फालतु है जो फालतु उसको हटा दीजिए जो महतपूर्ण है भारत के इतियास को सुक्सुर रखिए इसमें कहां मैं तो आपके साथ हूँ आप सोला साल हो गए अटल ब्यारी वाजपई ने छे साल पतान मनती थे नो साल साल नर संस्था है जो गांधी वद कहा करती थी 1962 तक उसके बात गांधी से नहीं लड़ पाए तो प्रात इस ब्रणिये कर दिया सुदान्चु जो बैठे पूछिए गांधी बद कहते हैं कि नहीं कहते थे उनसे पूछिए और अगर यह ना मने तो गीता लेकर आईए और गीता प पर हाथ रखकर बोले हैं कि आपके वागत सिंग को टर्रीस पूलने वाले लोग आ जाके वह चरदे हैं और यह टर्रीस का था कि आपके बारे में क्या का है कि वाचंद्र पतें ने सित्म्मर उन्यों सौटार्स की जो तिचिल की गोलवर्दिस में का जाए आपकी नफरत की विचाठारा ने रानी जी क्या कहा है ठीक पर मुझ चुपाने के लायक लेकर अगर मैं बताओ था बहुत से संके बारे में क्या कहा है ठीक है अथी पे कुछ गल्थियां हुई है लेकिन क्या वाकई न गल्थियों को सुधारा जा रहा है या फिर एक इतिहास को उसी नजर से देखना चाहते हैं, जैसा राष्ट हम बनाना चाहते हैं, तो इतिहास से हम जिन चीजों को डिलीट करने की कौशिश कर रहे हैं, बास्ता में उनको डिलीट नहीं कर सकते हैं, लेकिन हम वैसा राष्ट बनाना चाहते हैं, आप अपने बच्चों को अ और मैसूस किया कि भारत के पास एक खुबसूरती है कि हमारा सामासिक संस्कृति का इतिहास है, का बूझीच के मुझीच क्या थी यह हमारी मजबूतिय हद ईलिए हमारी कम्जूरी ने इसको हम अपनी टाकत बनायें बच्चों को बताएं कि कोसा शाक clicking के अमों के साथ में जाद्ती कर रहे हैं उनके साथ में कुछ दुराव छुपाप कर रहे हैं तक ही वो संपूर उता में चीजों को ना समझ भाए है मतलत ब्लकल शास को ने जो अच्छे काम कि यह वह भी बताया जाने चाहिए जो गलत काम कि वह भी बताया ज़ाए है जाए हमने कि लड़ाई रहे हैं अभी समाह इस देश के बहुत सारे लोग जिनके इतियास नहीं लिखा गया लेकिन जो अच्छे काम भी मुगलों ने किये वह अपने स्वार्थ के लिए कि आप मुझे बढ़ाईए दो सब्सक्राइब करें जो भी शाषक है कौन तैय करें जो हिनू सार लोगों ने आजादी के लड़ाई में हिस्सा नहीं लिया यह भी पढ़ाईए अरे सुनिये सुनिये पढ़ाईए इस बात हो लेकर और यह पढ़ाईए कि गुरू बोलकर ने जो शहीं के बारे में का बाई नहीं यहां तक कहा कि वह आदर्स नहीं हो सकता है मुझे लगता है मुझे लगता है मुगलों से थोड़ा सा आगे निकल कर अब राष्ट पिता महात्मा गांधी पर भी बात कर ली जाए क्योंकि यह भी एक बड़ा मुदा है क्योंकि मैं देख रहा हूँ जब हमारी तरफ से कोई बोलता है सब लोग डिस्टर्ब करने लग उसे पूछिए सिर्राय एकबर का नाम किसने सुनाएं दावें से कहता हूं दस में नौ को पता ही नहीं सिर्राय एकबर कहा है पता है कहां से कंपोजिट कल्चर कल्चर वहां से आया औरंगजेब का बड़ा भाई तकर बोलने लगे बीज़ें पूरी बात कम्टिंड करिए जिसको हम इंपोजिट कल्चर कहते हैं तताकतित गंगा जमनी तहजीब कहते हैं मैं कहना चाहता हूं उसकी शुरुआत कहां से होती है दाराशी को जोरंगजेब का बड़ा भाई उसने किताब लिखी मजुमल बहरीन इसका अरत होता है दो समुनरों का मिलन उसने इसमें इ इतिहास की जन्लों किताबों में नहीं सीरे जिसने इतिहास जिए गरूप में नहीं पता दारिको को में उने दो फावास इंद किसी मगलों के इतिहास को हिद्धान की इतिहास से बाहर कर दीजिये क्वार्टु है। आप ये काम क्यों नहीं कर रहें। मैं बढूर सुझाल खरा करहु तो पैले इतिहास पर नहीं पढ़ाईया था। आप इसको डालिये ना, पुछ फेरे आप कई यह कि मुगलों कि कि इतिहास इतिहास इंगिस्सान को नहीं पड़ा जगा। फालतु है खटा दीजेए आप ये नहीं कर रहे हुमाईयो रोड है आप करेंगे हमाई रोड हो है अख़र अरे हटाइए ना किसने मना किया आपको 303 मेरा परल्लामेंट है आपके हम्मत नहीं हटाने की इसलिए आप इस तरीके की बाते हैं है हम्मत तो आप मुगलों के इति तो कॉंग्रेस से ले क्या माद भी पार्टी तके जाके क्यों और नाम किसका रखा कराम का मैं पूछना चाहता हूँ बताइए कोई नाम रखा गया शाती पीटे की कलाम साथ का नाम नहीं होना चाहिए बीर अब्दुल हमीद की शादती 85 वर्जगाट पे कोई शक्र गया फोटर दिखाई ये 2015 में ये बताईए उस्ताद बिस्पिल्ला खा को भारत अटर्डी की सब्कार में मिला बारत की सेना का पहला गैलेंट्री वाड़ना ब्रिगेडे मुहम्मद उस्पान के खार पर कोई क्या हो ये इस्रत कहा हुआ जाकिर नाय वाबार तुगलत और अंजे उनों ने देश को पूसमानों का भी रुप्सान का देश का देश का लिए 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 बानों के प्यार करने वाले लोगों सु मैं एक ही बात कहता हूं मुगलों का इतिहास कन नरेंद मुदी जी संसद्प्रस्ता पात करता थे बस पार्टी में है हिम्मत तो करके दिखाईए सर मुगलों को बहुत फुटेज मिल गई अब बात हम कर लेते हैं इस देश के सबसे बड़े सेकुलर नेता राश्पिता की राश्पिता महात्मा गांदी की बात कर लेते हैं क्योंकि मैं देख रहा था जब मुगलों पर भी बात हो रही थी तो महात्मा गांदी से थोड़ा इधर तवज्जो दें थोड़ा इधर तवज्जो दें कक्षा बार्वी क्लास किताब राजनेतिक विज्ञान चैप्टर महात्मा गांधी का त्याग महात्मा गांधी का त्याग अब क्या निकाला गया है सर एक मिनट क्या निकाला गया है आउट अफ सेलेबस क्या किया गया है महात्मा गांधी की हिंदू मुस्लिम एकता की द्रिन कोशिश ने हिंदू चरम पंथियों को उकसाया कि उन्होंने गांधी जी की हत्या के कई प्रयास किये यह हटा दिया गया गांधी जी उन लोगों को विशेश रूप से नापसंद थे जो चाहते थे कि हिंदू बदला ले यह हटा दिया गया या जो चाहते थे कि भारत हिंदू के लिए एक देश बने ठीक वैसे ही जैसे पाकिस्तान मुसल्मानों के लिए था यह पहले पढ़ाया जाता था लेकिन अब इसे सिलिबस से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है अभी नातुराम गोट से कभी जिक्र हुआ गोट से पर क्या हटाया गया है यह देखिए गोट से पुने का ब्रहमर था यह पहले लिखा हुआ था अब तीस जिनवरी की शाम को अपनी दैनिक प्रात्ता सभा में गोट से गोट से एक चरम पन्ती हिंदू अखबार का संपादक था यह भाशा लिखी थी आद्म समर्पन करने वाला हत्यारे का नाम नातुराम गोट से था अब यह लिखा गया है तो कुल मिलाकर जो बदलाव किये गए हैं वो हमने आपके सामने रख दिये और मैंने NCRT के डारेक्टर डीपी सकलानी से यह सवाल पूछा था कि नातूराम गोट से गांदी जी का हत्यारा था उसका RSS से असोसीर्शन था और Ghandi जी की हत्या के बाद RSS को बैंड दिया गया था मतलब यह आरोप लगाकर की उसका RSS से असोसीर्शन था क्या अब भी यह पढ़ाया ज पढ़ा जाएगा दुबारा अगर वह एक्सपर्ट ने का अटाना है तो फट गया नहीं पढ़ेंगे को जरूर यह कि किताब में सब चीज पढ़ानी है छोटे बच्चों को जिसको पढ़ना है अलग से पढ़ सकता है बहुत सारा लिट्रेचर है बेले बुले जानने का सोर्स क्या ये किताब है क्या इतियास से कौन अटा सकता है और बड़े लिवल पर पढ़ देंगे तो देखिए कुल बिलाकर RSS को लेकर जो बात कही गई थी RSS BAN को लेकर जो बात कही गई थी अब वो सेलेबस का हिस्सा नहीं है यानि गांधी जी की हत्या के बाद का जो कालखंट था उससे जुड़ी कई घटनाएं और उनका तसकरा जो था वो अब हटा दिया गया है बैन हटाया भी गया 18 महीने तक बैन था लेकिन उसके बाद हटाया गया जब हम यहीं नहीं बताएंगे कि RSS को बैन किया गया था तो फिर यह कैसे बताएंगे कि बैन हटाया गया देखिए यहां पर मैं बात बहुत इमानदारी से कहता हूं किसी भी विशय को आप किस रूप में प्रस्तूत कर रहे हैं कि नातुराम गोट से हिंदू था और ब्रामन था यह कहने का क्या मतलब है इसका मतलब तो यह कौन सी नीती है मुझे याद है वो तो हमारी मेमोरी की इसके बात है 31 अक्टूबर 1984 इंद्रा जी की हत्या के बाद अखबारों में लिखा था दो सिक अंगरक्षकों ने हत्या की और उसके बाद जो देश में हुआ था वो हुआ था चूंकि इनको समाज में करना था और पूरा फैक्ट बता रहा हूं नातुराम गोट से ने अप दोनों के पत्रकारों ने लिखा चार गोलियां चली और आज तक यही नहीं पता की गोली कितनी चली आप जनता को बेवकू बना रहे हैं सुप्रीम कोट अलड़ी इस पूरे इस याचिका को रिजेक्ट कर चुका थर्ड जो जो तीसरी गोली की ती तो मुझे ऐसा लगता ह खोड़ा considering सफर्ञा मंधली कोट कर तो ममामला सब्से चुपूरर कर चुका है इस डोग cu जो काने केशन है के और रसाड कोई नहीं योओं सब्सक्वके सत्ब्समु के पता नहीं है सीधे सीधे जो लोग मानते थे भारत हिंदु धर्म के लोगों का देश होना चाहिए और भारत को बदला लेना चाहिए वो लोग मोहंदास करमचन गांधी को नापसंद करते थे मैं आपसे सीधा सवाल पूछ रहा हूँ कि छातरों को ये जानने का हक क्या क्यों नहीं है कि महात्मा गांधी जी की हत्या नातू राम गोट से ने की ये कोई मतलब से नहीं कर रहा है चाहिए हैं वो सामने लोगों के आने चाहिए मेरा एक मानना है कि जिस तरीके का पहले नातुराम गोटसे के बारे में एंसी आटी में था उसको वहां पर करेक्शन किया गया है एक दूसरे जवाब में देना चाहूंगा बार-बार डिबेट में बात आ रही है कितने दिनों से सरकार थी आपने क्यों नहीं परिवर्तन किया दोजार में जब सरकार आई थी बाचपी जी प्रदान मंत्री थे दोजार चार में एंसी आटी किताब को सारा सिलिबस जो है वो किया गया अधरणी चंदमित्तल जी थे और मुक्रवसन माकनलाल थे रिडाइटिंग की गई और दोजार बीस में दुबारा से एंसी एफ आया है उसके बाद के एक साइज है तो इसमें रेपिटेशन को खतम करने के बात की गई यह मुगल का इतिहास को खताया नहीं गया है सर जो प्रोजिशन पढ़ाय जा रहे हैं सेवन्त में भी है ट्वल्त में भी है आप राफ इस्ट्री को जो हटा दी गई है उसकी एक डीटेल आपको दे देते हैं फिर जल्दी से सुदान्शु जी का रुख करेंगे कक्षा बार्वी क्लास किताब राजनेतिक विज्ञान यह वो किताब है जिसके कुछ चैप्टर्स हटाए गए गांधी जी की मिर्युत्यु का देश में सामप अब उसमें ऐसा नहीं है अब इन लाइनों को हटा दिया गया है सुदाशु जी इसका रीजन क्या है अब तो इतिहास है वो तो लगा था कि नहीं बताये तीन तीन बार लगा था आप गलती में ओवर्टेक में आपका सदार पटेल ने लगाया था भाई वो मान तो रहे हैं अरे बाई कुछ जल्दी से जल्दी से बाट से को रिवालवर किस्टे की थी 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 किलाव गवाई भी देता है बताओ ये बात क्यों नहीं पतांते हुए देखिये सर्दार पटेल ने बयरे लगाया बस ते कोई फरक हमने र की सर्दार पटेल ने देश के लिए काम किया अगर गलती साबित हो जाती तो बैन नहीं हटता बिलकुल बहुत सारे लोग है बहुत सारे लोग है जब संसत पर हमला हुआ यह पर इस रूब में आज चलिए हम रखने को तैयार है आप कहिए कि नहरू सरकार के पूरवाग्रे के कारण उन्होंने लगाया और उनकी गलती सिद्धु ही इसलिए हटाया रिखवाएंगे तैयार है तो यही है ना चुरूए तो इसका मतलब सरकार गलत थी जब गांधी जी कहत्या हुई उसके बर हिंदु महासभा सावर को गरफतार किया गया और यही नहीं शामा प्रसाद मुखड जी ने सर्दार पडल को चिठी लिखी कि आप पूरवागरा से ग्रसित होकर इसमे काम ना कर सर्दार पडल वाइदा किया कि कोई काम पूरवागरा से ग्रसित नहीं होगा सारे डॉकुमेंट्स उन्होंने ओडर दिये कि मेरी टेबल पर जाएंगे मैं उनको चेक करूँगा उसके बावजूद 18 महीने तक संगे लगा रहा और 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 कैसे कैसे बन अटा कहा गया है भारत के संभीधान को मानना पड़ेगा चरंगे को सलूट करना पड़ेगा और अपना संभीधान लिखना पड़ेगा नेगा इस शर्त पर प्रक्रफेसर साब बताएंगे कि नहीं वाश् उसका आदाइ लिखा है कि इनके विरूद कोई थो नहीं बनते इन गलत बिलकुल लिखा है करेंगे आपने कैसे पहले को ते आप अपने घर में फ़रा आते थे घर पर फ़राते थे रिपर फिर्पर काम करते थे ते तो ते सरकारी बिल्डिक नहीं फ़रा जाते हैं लोग ते आप हमारे दोनों तरफ बहुत लजनेट लोग बैठे हुए हैं लेकिन इधर से जिसे जुटलाया जा रहा है कहा जा रहा है कि ऐसा तो है ही नहीं तो क्या सुधानशु जी एमाल लिया जाए जिस भी राजनेतिक विचारधारा वाली सरकार रहेगी वो अपने हिसाब से इति ऻुट आलम के फिराक काफिले बते गई हिंडोसता बनता गया Pandha इनने समझ में नहीं घाता था कि हमारे है कि समाने में लिखा यfaatव जाहरा यक्डी कहारें भी जाम प्रूसतानल प्रूसतान प्रमधेताम प्रूसता थरी नहीं समझ में गयाता है यावाण टून करें टो पाताइब जबंग एक लिए में बहुत बाट कर लेकर आए वुर्णा जो पहते लिए ईंगे लिए मुहां पहले तरो नियुक्हुत पाई, हिर्णो निटिक धायने इस रहे, बाट करने लिए तरो, बोट तरो पहले, बोट पैल गए हूं, मैं बहुत बात कर कर देती है इन्होंने लिखा था कि बहुत बात कि जो बात कर रहे ना कि वेत 1100-1200 इसी के पार लिखे लिए लिखो पता रहे भाई 1100 कर देखे सारे मुद्धे जो है वो एक साथ मिलकर आ रहे है कर देखे लिखे वेराल वैचारिक मंतन इस मुद्धे पर लगातार जारी रहेगा आप सभी खास मेमानों का बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस डिबेट का हिस्सा बनने के लिए कि दुनिया में एक देश बताईए जो अपने फॉरेन इन्वेडर का इतिहाद गोरिफाई पार्णा बताईए आप लोग मुझ छुपाने के लाइक ने कि दाया शिको गया सब्सक्राइब में फोले दिजनां को पनाम सब्सक्राइब में एक ने इस लिए लगता है जाकिर नाया वावर का नाम हर हिंदुस्तानी जानता है जो लोग इतिहास लिखते हैं वो आके स्टूडियो में बोलते नहीं कहना चाहता हूं डॉक्तर कलाम का नाम रखा गया शाती पीटे की कलाम साथ का नाम नहीं होना चाहिए पुरी पास सुझे कोट की प्रॉप्टिंग नहीं है आगे नहीं नमस्कार आपके साथ मैं हूं समीर अबास यहां लेट वर्सेज राइट सिलिबस पर बिग फाइट और यह फाइट लगातार पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं देश का भविश्य है कौन है जाहिर है हमारे युवा जो आज देश के कोने-कोने में पढ़ रहे हैं किताबों के बीच सिर्ख हपा रहे हैं उनके हाथ में भारत की तकदीर होगी आने वाले वक्त में इसलिए ये जरूरी है कि बच्चे किस राह पर जा रहे हैं क्या पढ़ रहे हैं कॉर्स में क क्या जरूरी है और क्या गैर जरूरी है ये बड़ी बहस का मुद्दा बने बहस इसलिए क्योंकि लोक्तंत्र की नीव तभी मजबूत होती है जब देश से जुड़े मुद्दो पर चर्चा होती है जब विशह इतने गंभीर हो तो बात करने वाले भी विद्द्वान होने च इतिहास का दिनेश कपूर साहब हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर वेड वरत तिवारी हमारे साथ जोड़ रहे हैं दिल्ली विश्विध्याले में इतिहास विभाग में प्रोफेसर हैं वो हमारे साथ मौजूद है और ये बदलाव के पक्ष में है इसके लावा वरिश पत्रकार आशुतोष हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर दिनेश वाशने साथ मौजूद है जो की डेली उनिवस्टी में हिस्ट्री के ही प्रोफेसर हैं प्रोफेसर गंगा साहे मीना साथ भारतिय भाषा स्कूल आफ लैंग्विज लिट्रेचर एंड कल्चर स्टडी से इ भी हमारे साथ मौजूद हैं लेकिन चर्चा की शिरुबात करें उस से पहले जिकर उन चैप्टर्स का जिनें हटा दिया गया है अकबर नामा का जिकर बार बार हो रहा है इस मामले में जब भी चर्चा हो रही है अकबर नामा में क्या था ये जरा हम आपको बताते हैं हिस् यानि वो रूल कैसे करता था उसका अड्मिनिस्ट्रेशन कैसा था ये सब कुछ अकबर नामा में जिक्र किया गए लेकिन फिलहाल जल्दी से बिना वक्त गवाए अपने खास मेहमानों का रुक करते हैं जो हमारे साथ इस वक्त मौझूद हैं सबसे पहले सुधान शुत्र र घृष्ट के इतिहास के बारे में जोन लिखता आए में विदेशी में कौन लिखता भारत में इंस्न कscale रहत में लूटने आयाЛ लूटे रहां का इतिहास और मैं तृनम्रतां दुनिया में एक बताई है λλوس us財 dilemma पहारे में प्रमानिद इससे क्या फ़रक पड़ता है वह इससे क्या और भी कहा न आइन अबरी तो पढ़ाओ आईने अक्बरी में क्या लिखा है उसने कहा अबूल फजल ने लिखा है कि जब चित्तवर जीता तो अक्बर कहता है कि मैंने वो मंदिर जो अलाउद दिन खिल जी के बाद भाद भी बच गए थे हिंदू और जाहिन मंदिर वो धुस्त किये तीस हजार लोगों की खोपड़ी पे खड़े होके गाजी के उपादी लिए भी पढ़ाईए या तो में बात ये है कि इमानदारी से इतिहास पढ़ाया जाए तो सही है लेकिन अगर आप ये कहते हैं कि मुगलो ने कृता से शासन किया तो अगबर के चरित्र का ये हिस्सा आ जो है ये से पढ़ने से कैसे महरूम रह सकते हैं चाहता हूं फिर तो उनको पता लगना चाहिए ना कि अगबर के करेक्टर का एक हिस्सा ये भी था अगबर से पहान सालों में 5000 सालों में जितने लोग सरकारों के दौरा या युदधमे मैसेकर किये गए देखेए युद में सेना कमरना एक अलग बात है पप्लिक मैसेकर किये वह हैं प्रोफेसर आर जी रमल कोई जाके चेक कर सकता और यू एम एम ई एल उन्होंने लिखा है कि अब तक उनक अब बताइए तेरवी शताब्दी के बाद ही भारत में मैसे करें तो एक फॉरणर कह रहा बिल्कुल अथेंटिक दुनिया भर के तमाम देशों की गई मगर हमारे यहां उल्टा पढ़ाया जा रहा था तो उसको सीधा करने में दिक्तर किया है जी जल्दी से उल्टा पढ़ाया जाए वहां तक भी ठीट है जूटा पढ़ाया जाए कपोल कल्पित पढ़ाया जाए और जो तंत्र मंत्र जादू टोना जिन किताबों में लिखा है उस तंत्र मंत्र में से एक संटेंस निकाल के उसको सच इस्थापित करके पढ़ाया जाए वो कहा है वो मैं आगे बता है सुदान शुदरिवेदी जी कपोल कल्पित इतिहास पढ़ाया जा रहा था अब तक जिसमें बदलाफ की की जा रही है कोशिश और अगर वाकई ऐसा था तो बदलाफ क्यों ना किया जाए आश्थाज जी देखे कपोल कल्पित तो यह है कि जब बादल हो तो आप भेज दीज कि एएरफर्स को और रणार पकड़नी पाए गए। इस बहास में मुझे दिक्कत इस बारे में नहीं है। जब बीज़ेपी की सरकार आएगी हो अपने अने हिसाब चींट को लिखने की कोशिश करेंगा पने इस तिहास को बताने की कोशिश दिखने लिफ टाइग अगर को इसमें कोई दिक्कत ने है, जो मद्धमारिगों पने हिसाब्स करें, दिक्कत का है, दिक्कत यह है कि मैं तो 100 साल से RSS के होने वाला है, एक ग्लोबली रिकागनाइजड संग का इतिहासकार मुझे बता दीजिए, जिसको पूरी दुनिया रिकागनाइज करती हो, आप इतिहा लिए, आप बार बार कहते हैं गलत पड़ाया जा रहा हूँ, जिए यह इतिहासकार, आप थाओ भार 7 की तरीकेसे, की तो नहीं है, क्योंक यह आपका बड़ा मराद इतिहास. आपको पता चलेगा कि पैरलल हिस्ट्री लिखने की कोशिश की गई, आप उनका 1857 का जो युद्ध है, जो लड़ाई, जो सुसंतिता का वह है, संग्राम, वह पलड़ी आपको समझा, बाकी और कौन है, मुझे बता दीजे, आप दिक्कत क्या है कि आप के हाँ पढ़ने नंपरा है नहीं, कोई बड़ा इतिहासकार है नहीं, इसलिए आप चीजों को डिलीट करना चाहिए, आप गांधी कोटाना जाते हैं, इसे क्या विचारों को डौंद आप नहीं मानते हैं, आप करें, सावरकर ने, वीड सावरकर ने, एक पैरलल हिस्ट्री लिखने की कोश लिखिए, स्थापित करिए, आप इतिहास स्थापित नहीं कर रहे हैं, आप इतिहास को मिटा रहे हैं, आप गांधी के चाहिए, आरेसेस पर हम आएंगे आशिप जाना चाहिए, संग के पास विमर्ष नाम की कोई चीज है ही नहीं, अगर होती, तो सौ सालों के अंदर हिं जानकारी अपने दर्शकों को दे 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 हैं और उसके बाद फिर अपने खास मेमानों का रुख करेंगे ये देखिए मुगल दर्बार का इतिहास कक्षा बार्वी क्लास की जो पार्टे पुस्तक है उसमें बदलाफ किया गया है मुगल दर्बार का इतिहास हटाया गया किताब थीम्स आफ इंडियन हिस्ट्री पार्ट टू का जिक्र बार बार हो रहा है चैप्कर कौन सा है किंग्स एंड क्रोनिकल्स दा मुगल कोर्स इसमें मुगल दर्बार को कैसे आपरेट किया जाता था कैसे चलाया जाता था इसका जिक्र है तीस पन्नो को NCRT के नह सिलिबस से हटा दिया गया है बाहर का रास्ता दिखाया गया है अब इसके पीछे क्या मकसद हो सकता है ये ज़रा जानने की कोशिश करते हैं लेकिन उससे पहले देखिए क्या क्या हटाया गया मुगल काल की जो पांडू लिपिया थी वो हटा दी गई है युद्धो, शिकार, अभियानो, भवन, निर्माणों का इतिहास जो है वो भी हटा दिया गया तमाम जो भवनों के निर्माण हुए उसका जिक्र हटा दिया गया दर्बार के दृश्यों के माध्यां से मुगलों के इतिहास से जुड़ी जानकारियां हटा दी गई किंग्स एंड क्रॉनिकल्स दा मुगल कोर्स में ये सब कुछ था जिसे हटाया गया अब इसके पीछे क्या रीजन हो सकते हैं सुधाशु जी ये एक बड़ा सवाल जहन में आता है देखे जब बात आश्टो जी ने थोड़ी सी राजनति के दी एक पैक्श्वल बता दो उन्होंने का रोमिला था पर बहुत बड़ी इतिहासकार है जिनका वो वीडियो आपने देखा होगा इन्होंने कहा जब युदिष्ठीर को रा इतिहासकार बुद्ध जीवी को इस थापित नहीं होने दिया गया और मैं इस डिबेट में उसमें डिटेल में जाना चाहता हूं मैं दर्शकों से कहता हूं जाके पढ़िए मित्रोकिन्स आर्काइव के जीबी अन्द वर्ड पार्ट टू जाके पढ़िए यूरी बैजमन जो के जीबी का जासूस था भारत में रहता था उसका डिटेल पढ़िए आइडोलोजिकल सबवर्जन सब आपको क्लियर हो जाएगा कि यह किस प्रक्रिया के तहत हो रहा था वो विशेव छोड़ देते हैं हम आज कि विशेव के उपर आते हैं अशुतोर जी ने कहा कि यह मुगलों का इतिहास पढ़ाया जाए यह इंडिया गेट के चारो तरह मुगलों के नाम पर क्यों है बाबर रोड अकबर रोड हिमायू रोड चाजान रोड चात्वत शिवाजी के महराज पर है कोई लुटियन जोन में बताईए मान सिंग रोड है महरानाव परताब नहीं पंद्रा सो सताइस में आया तीस में मर गया धाई साल में उस्यादा जंतादल ने शासन किया इस देश पर जिनके लोगों के नाम नहीं जानते लोग सारे 500 साल पहले के धाई साल वाले चाजक कर रहे थे हुमायू रोड है डिल्ली में एक एक करके हम वो सड़के भी दिखा सब्सक्राइब कम से कम मैं सुधान्सु जी की समानदारी को मैंता हुमान लिया कि संग की परंपरा में कोई बड़ा इपिहास का रहे भी नहीं बनाया है अरे बहाई जब सावरकार लिख सकते था आप को नहीं लिख सकते थे 1925 के 1925 सले के 1927 तक तो कॉंग्रेस को साशन नह जो लोग इतिहास लिखते हैं वो आके स्टूडियो में बोलते नहीं वोटा पथना लेक्के चले जाते हैं लोग उसको पढ़ते हैं उसका अधार में विमर्श का दिक्कत क्या है जो इतना ज़्यादा टैलेंट डेफिसिट असंग परिवार के अंदर है कि वो इतिहास लिखे नहीं सकते मैं गैरंटी के साथ करता हूँ कि ग्लोबली रेकागनाईज अकेडमिक वर्ड में रेकागनाईज हिस्टी नहीं लिख सकते ये लोग अगर हो सकता तो सौ साल के प्राबला बहुत सीधी सी है कि जहां पढ़ने लिखने की बात होगी तो एक आदमी क्वेस्टिन करेगा कि संग के अंदर क्वेस्टिन करने की परंपरा नहीं है एक चालक अनुवर्खित वहां पर है ये नेता ने जो कह दिया उसको फालो करना है जो संग चालक के देते प्रोफेसर वाश्टे के पास जाना चा रहा था लेकि सुधानशु जी एक चोटा सा जवाब दे दिये वो ये कह रहे है कि एक विचार धारा है जो कि ठोपने की कोशिश की जारी करता हूँ कोट की प्रोसीडिंग जी ती राम जन भूमी का विच्छा जब आया और वो लोग हो तो मैं परसनली जानता हूँ इनकी तरफ से वही सब जेन्यू ब्रांट गए थे जिसमें आरेश शर्मा जी थे सूरज बान थे लो मिला था पर थे मगर वो अपने रिप्रेजेंटेटिव के थू गए अब देखें कोट में क्या बहुत पड़े लिखें है ना कोट और संस्कृत में ये जितने बाबरी मस्जीद की तरफ से तथा कथित लेफ्टिस्ट गए थे इन्होंने कोट में रिटेन में दिया है कि ना हमें फार्सी आती है ना संस्कृत आती है गजब है सहाब ना अर्केलोजी आती है ना लिट्रेचर आता है मतलब ना लिखाई आत ही है और दावा ये कि सारी खुदाई आती है यह तो मैंने कोट की प्रोसीडिंग को और एक समीर जिसने किसी वैदिक गुरुकुल में जाकर संस्कृत पढ़ी हो और तब संस्कृत के ओपर कमेंट किया हो जैसे आई-ई-टी में जाकर यहां पर बड़ी दिल्चस बैचारी ज डानसद ने फिर लाइब झाल लिजन में माल लिए इनका को इतिहास कार इन छो को में है रह मिला थापर को विपन कंает को दुनिया रीग चांडां कौेते हैं किस्त कुमला थापर को विपन चंदरा कोस्ता को चेह तेश चंदरा को रुलाद के जास को रोनित संधियं क्या लेखन है यह नहीं, इतिहासकार है यह नहीं और उनका अकेडमिक्स है नहीं, वो सिर्फ क्वेस्चनिंग को ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, आप यह बहुत बड़ा चलिंज दे रहे हैं और उसके जवाब में सुधानशु जी ने अपने तर्फ दिये, लेकि जन्स्थान और शासनकाल, यह हम अब आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, यह देखिए, जो इस वक्त आप देख सकते हैं, बाबर, जन्स्थान, उजबेकिस्तान, 1526 से 1530, बाबर से शुरुवात करते हैं, इसके बाद हुमायू, जन्स्थान, अफगानिस्तान, 1530 से 40 और 55 से 56, यह है उसका शासनकाल, इसके बाद आप आजाईए, अकबर, सिंध, जो कि अब पाकिस्तान का हिस्सा है, 1556 से 1605, शासनकाल रहा, इसके बाद जहागीर, जन्स्थान, भारत, मुगल शासक, लेकिन जन्स्थान, भारत, सरजमीन हिंदुस्तान, 1605 से 1627 तक शासन कि इसके बाद शाजहा, लाहूर, जो कि अब पाकिस्तान में, 1627 से 1658, यह शाजहा का शासनकाल था, इसके बाद औरंगजेब, जन्स्थान कहां, भारत, हिंदुस्तान, 1658 से 1707 तक औरंगजेब का शासनकाल रहा, और इसके बाद बहादुर शासन, जन्स्थान, भारत, और उ इंग्रेजों के खिलाफ जो जंग लड़ी गई बहादुर शाह जफर की तरफ से उसके किसे हम बच्पन से सुनते आएं हैं लेकिन सवाल ये है कि क्या सभी को एक तराजू में तौल देना ठीक होगा इस सवाल के जवाब करीए मैं सुधानशु जी आपके पास आऊंगा और अधिया जवालत इतिहास पढ़ाने की कोशिश की ये आरोब जो है इस पर आपका जवाब क्या है क्या वाकरी ऐसा हुआ है क्या जिससे अब सुधारा जा रहा है समीर जी देखिए सीड़ी साथी बात है मैं आपकी बात से आज जो सुदानशु जी ने आन्यों ने जो आरो पर आजिया जानना चाहता हूं मैंसो पटामिया क्या थी नील लदी की सब्वेता क्या थी अरे सुनिये अनातोलिया सब्वेता तुर्की क्या थी इटियन्स कौन थे बताईए ना अब आपके बीच में नहीं बोला था इतियास है किससे कानी नहीं होते है ऐसको लेने के लिए मोसाइंटिपीक टूर होता है आज कि अलागी नहीं है घर तुट नहीं पूछा थी ना उनको आथी ना उनको आती थी और जो प्रफिसर आरजी टाग्राने हो गये वो आर्के लाजिस्ट हैं, उन्हें संच्कित आती हैं, उन्हें पाली आती हैं, और जो परफेसर सूरज बांगए, उनको भी संच्कित ब्रह्मिय और पाली आती थी, जिसने आपको कही लगनों कोड में का गया यहीं, बिलकुल नहीं का गया, आप लाइए रिकॉर्ड लगन अब बाइश में बोलिये, भूते हैं आसकीन की योज ना सुन लिए, आज आदी के बास से आज तक, यह नोंने विदेश्वियों ने लिखा है, लो मिला था पर विदेशी है, आरे शर्मा विदेशी है, डियेंजा विदेशी है, यह प्रफेसर कहा किते है, विपिन चन्द को ना लगाया जाए, यह चाहते ही नहीं है कि विदेशार एक लागे पड़े, क्योंकि इनकी योजना है, हिंदी हिंदु निस्तान, अगर यह सब निखाने तो इनको आटारी भी निखाना पड़ेगा, विदेशी है, यह उसको दो निखा रहे हैं, अब सुल लिए, सर, सर कैसे बताएंगे आप, मुझे आप बताएंगे, क्या उस राज्या की परफेसर को आपके पड़ाया गया, घटा है, ठीक है, वेदवरत तिवारी जी, सर, एक मेडिक, सर, अब आपकी इजासे, सर, हिस्ट्री के प्रोफेसर ने बहुत जो तर्क हैं, इस मामले से जुड़े वो सामने रखे हैं, इसलिए एक और हिस्ट्री के प्रोफेसर से इसका जवाब लेंगे, वेदवरत तिवारी जी, हमारे साथ मौझूद है, हिस्ट्री के ही प्रोफेसर हैं, दिल्ली विश्विध ड्याले में, तिवारी जी, अगर एक तूरे चैक्कर को ही, सर, बिल्कुल पाम पंती विचारधारा की बुलेंगे, तिवारी जी, बताईए, अगर पूरे चैप्टर्स को ही हटा दिया जाएगा, वो कैसे रूल करते थे या फिर उनसे घलतियां क्या होंगी, खुई, अतीत में, इतिहास में, ये पता ही नहीं चलेगा, तो उनसे हम कैसे आगे बढ वद्धारा का जा सकता, अब हुआँ चल रहा है, बहुत शांदा डिवेट है, तबसे पहले की ये अच्छोजी ने आरूप लगाया कि संघ का या भारत में इतिहास लिखने के परंपरा ही नहीं थी, सावरकर को मान रहा है, उसके लिए थांक्यू, आपने अक्नोलेच किय वह कि बहुत्वां सगे नहीं है संगेंडी कि उसरे क्या नहीं मुंदि टेरा था हुए। वूस सब्सक्राइब करने के philosophy. कि जो संगठन फ़र्तिवी रावत श्रॉस बनाने की कोशिश करता है यूंदा की भारत में बाते बारत क्ता लिकूर, बहुत है कि भारत का इतिहास लिखने के लिए हमारे लोग बचे ही कहा थे हम लगाता रूप निवेश्वाद में रहे और जब अंग्रेजों का शाशना तो जेम्स मिल ना इतिहास लिखा वही भारत में इस पढ़के आते थे और वही इतिहास यहां पर बच्चों को पढ़ा बच्चिन बारत का तियास पूरा पढ़ाया जाता है कहीं पर नहीं है विजय लगर इंपायर पूरी बढ़ाए जाती है विजय लगर इंपायर तो आप पढ़ाएंगे जितने भारत महाधिक में राज किया उसी तरह से मुगलव ने किया तुर्क पढ़ाएंगे बहुत नहीं बताएंगे बहुत नहीं सो पचास से कोड़ वार के बाद से आप लोगों ने हिंदुस्तान ही नहीं लग बग दुनिया के सारे अकेडमिक इंस्यूशन पर आपका कप जार आपक सब्सक्राइब करोड़ों दर्शक इस डिबेट को देख रहे होंगे और इस मुद्दे को लेकर जबरदस वैचारिक जंग चिड़ी हुई है हर कोई अपने विचार रखना चाहता है इसलिए दोनों तरफ के जो विचार है विरोत के भी और पक्ष के भी वो सामने आजाएं ये हमारी मन्शा है हमारे साथ दिनेश कपूर साब भी मौजूद है दिनेश कपूर साब लेकिन अभी हमने मैंने जो हिस्टरी दिखाई जो तमाम मुगल शास्कों के बारे में बताया उसमें से तमाम तो ऐसे हैं जो भारत में ही पैदा हुए है जिनका दम भारत में ही निकला उनसे किस बात की दुश्मनी वो बेड़ा गरक हुआ जो मैं समझता हूँ वो हुआ इस देश की आजादी के बाद जो पहले पाँ शिक्षा मंत्रियों की नीती थी मैं डारेक्ट बात करता हूँ उनकी नीतियां अब मैं ये उनको वर्गों में यह मजब में ढृइड में करना चाहता अब उनकी नीतिया वाम पंद्धियों की और सबसे बढ़ी हामारी जो सर इनका इतिहास शुरू मुगलों से होता है या सल्तनत से होता है और खतम भी मुगलों पे होता है। इसलिए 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 इनको इतना आक्षा रहा है कि बोलने नहीं दे रहे हैं। और ये गैस बनाने प्यांग है दोनों का व्यू देख लिए है। आरोब का सिसलिए यहीं पर रोग देते हैं। आसन काल का प्रमारिक इतिहास माना जाता है जंगल बुक में मोगली नाम कैसे आया। और ये पढ़ाया जा रहा था लेकिन अब नहीं पढ़ाया जाएगा। मोगलों से दिक्कत है सुधाशु जी ये समझ में आता है। मोघली से भी दिक्कत है। एंझर कुझे.. सखले और ये शाह कहा जे आया जा.. शाह कहा से बताना परश क बोगली से कहा जिक्कत है। घंद ये नाब ये जब वहां से आया... कि आपने को बता देता हो इन्हों ने शाप उचाना बहुत शाह पेलों कहते हैं का राकी हिंदुवानी हिंदुवान का तिरके राक्षि ना कुरान रांगों प्रकातल नहीं सुनी मैं और शाही के सब्वूत इतिहास से मुगलो को हटाया जाएगा ये उन्होंने का है सुनिये जराबाद तो सुदानशु जी ये क्या प्लैंड वे में सारी चीजे हो रही है और ये आपकी सरकार का एक मुख्य अजेंडा है क्या मुगलो को हटाया जाना और यतिहास में बदलाव करना अगर ऐसा है तो फिर ये क्यों बताया नहीं जा रहा है कि सरकार ये चाहती है इसलिए हम ये कर रहे हैं पिर ये क्यों कहा जा रहा है कि कोविट था पाठे करम कम करना था ताकि मुश्किल सवाल जो है वो चात्रों को तैयार ना करने पड़े इसलिए हमने ये बदलाव करना हो था तो फाल्तू की चीज़ एटाई जाती है ना तो मैं ये कह रहा हूं सुनिए बढ़ बिल्कुल बता रहा हूं मुझे मुझे बता रहा हूं और ये मुगल साल तू क्यों थे ये बता रहा हूं सुनिए मुगलों की उत्पति बाबर के बंच से मानी आती है जिसकी मा मंगोल और बाप उजबेक का तोटल फॉरेनर कनेक्शन और आज के मुसल्मानों से खाम खाम जोडने कोशिच करते है आज जीनोम सीक करेंसिंग का दौर आ गया है चुनवती से कहता हूं भारत के किसी मुसल्मान का उजबेक और मंगोल डियने से कोई कनेक्शन नहीं मगर मैं क्यों भाल तू कह रहा हूं क्योंकि ये बताईए कि जिस प्रकार से आप उसको पढ़ाने का प्रयास करतें दुनिया में एक देश हम तो चैलो में रहें हुं माफी मांग Kern का हम थो यहाई था चाहिए हो ख्षीया कैंना कि मुझाण पार दॉश्ची के दो बाते हुएं यहीं हो यहीं हुए और सुधाइशू जी ने साफ Вас दौर करका कि मुगलो को मुगलो को पढ़ाना क्यों जरूरी है मुगलो को महान किसने बनाया सर एक निट मुगलो को महान किसने बनाया ये सवाल जहन में आपके भी आ रहा होगा NCRT की किताबों पर जो रिसर्च हुई है सर एक निट अकबर का जिक्र 97 बार 97 टाइंस शाजहां का जिक्र 30 बार औरंजेप का भी जिक्र 30 बार और छटरपती शिवाजी महाराज का जिक्र सिर्फ 8 बार हैरत होगी आपको ये सुनकर महाराना प्रताप का जिक्र सिर्फ 1-2 बार ये भी हकीकत है सर ये भी हकीकत है अब इस पर आप क्या कहेंगे अशुतोष जी एक टोष जी इस पर डिबेट के टूंड़क्त तो मुझे करने दीजे ना जी आशुतोष जी अभी तक नहीं बोले मुझे लगता है जी तो उनको भी बोलना चीज़ पर आप बोल देमाएक अगर आप अशुतोष जी इस पर न क्योंकि भारती जन्ता पार्टी के रास्ट्रिय प्रवक्ता पढ़े लिखे सुधान शुत्रवेदी ये कहते हैं यह फालतू है जो चीज फालतू है वो इतिहास का हिस्सा नहीं होना चाहिए मैं कहता हूं कि आप आप और दूसरा क्या है मुहमत गजनवी जब से आया है ज सब्सक्राइब बारती जन्ता पार्टी जो सथाम है उसके रास्टी प्रवक्ता सुधान शुत्रवेदी ये करें फालतू है मेरा तर्की है जो फालतू है भारत के इतियास को सुक्सुर रखिए इसमें कहां मैं तो आपके साथ हूं आप सोला साल हो गए अटल ब्यारी जो गांधी वद कहा करती थी 1962 तक उसके बात गांधी से नहीं लड़ पाए तो प्रात इसमरण ये कर दिया सुधान शुजर मैठे पूछिए गांधी बद कहते थी नहीं कहते थे उनसे पूछिए और अगर ये लाम आना है तो गीता लेकर आईए और गीता पर हाथ रखव लुए तरफ बोले तरि घ्राट सिंग आजाता था यह लिए प्राट सिंग वाले लोग आजाके वहां शड़ देते हैं थी नहीं ख्यानी आपके प्रूशन नहीं कहा है सर्दार पते ने 11 सितंबर उन्यों सुपाने के लायक लेकिन अगर मैं बताओ पिर बहुत संगे बारे में क्या का है अधीत में कुछ गल्दिया हुई है लेकिन क्या वाकई उन गल्दियों को सुधारा जा रहा है का कि या फिर एक राज्जचा थान थेऊपने की कोशिश की जा रहे है इसाए जल्दिसे आपको क definite कि हम इतिहास को उसी नजर से देखना चाहते हैं जैसा राष्ट राष्ट हम बनाना और हम इतिहास को संपूर्णता में दिखा करके उनको ये बात समझा सकते हैं और मैं समझता हूँ कि भारत के पास खूबी है ऐने दुनिया के दूसरे रास्टो को Regionalören के देखा बताना होगा कोई हिस्से को हम इTIहास से हटाएंगे तो हम अपने आने वाली पीडियों के साथ में जाटती कर रहे हैं उनके साथ में कुस धुरावः छुपाथ कर रहा है रही हैं जिस्से की वो संकूरता में चीजों को ना समझ पाए बोगल शास को ने जो अच्छे काम किए वो भी बताया जाने चाहिए जो घलत काम किए वो भी बताया चीजे जिनकी तरफ अब ध्यान देना चाहिए हम मुगल और हिंदू के बीच कि लड़ाई रहे हैं अभी समा इस देश के बहुत सारे लोग जिनका इतियास नहीं लिखा गया लेकिंगे अच्छे काम भी मुगलों ने किये वह अपने स्वार्थ के लिए कि आप मुझे बढ़ाईए तो यह कौन तय करेगा तो यह कौन तय करेगा तो यह कौन तय करेगा लगता है मुझे लगता है मुझे लगता है मुगलों से थोड़ा सा आगे निकलकर अब राष्ट्पिता महत्मा गांधी पर भी बात कर लीजाए क्योंकि यह बहुत आपती है डिबेट करने में जी बताइए जब हमारी तरफ से कोई बोलता है सब लोग डिस्टर्ब करने लगते हैं वह बोल रहे थे किसी ने डिस्टर्ब किया आप बोलिए तब डिबेए डग से हो जीक है तो आपको जवाब देने का फूरा मौकर में लेका लेकिन मैं देगा उसार कहा ना है मैं दर्शकों से कह रहा हूं इन लों से नहीं हां बच्चों से पूछिए सिर्र रह एकबर का नाम किसने सुनाएं दावे से कहता हूं दस में नौ को पता ही नहीं सिर्र रहा है एकबर कहां है पता है कहां से कंपोजिट कल्चर कल्चर वहां से आया औरंगजेप का बड़ा भाई ताथ पिर बोलने लगे बीच में पूरी बात कम्टिक करिए जिसको हम उसने उपनिशिदों को पढ़ा उपनिशिदों का फार्सी में अनुवात कराया और उसका नाम रखा सिर्रे अकबर यानि वर्ट्स ऑफ गोड़ उसे इतिहास की जन्नल किताबों में नहीं सीरे जिसने इतिहास बिशाए गरूप में नहीं पता दारस्कों को ने दाराशिक पढ़ाया एक मिनट सर अब आप बोले दो मैंने लिए आशिदों सोला साल सरकार में रहें था क्यों नहीं पढ़ाया आप यह से साल की सरकार थे मैं तो सवाल कर रहा हूं कि भाई लेफट इस्टों ने गर इतिहास का बंटाधार किया आप पढ़ाईए आप मुगलों के इ इतिहास से बाहर कर दीज्ये आप यह काम को नहीं कर रहें क्यों कि आप आप अरे किया है और च्छोटा सवाल कर रहा हूं मैंने का बई जो जो पहले की इतिहास पिर नहीं पढ़ाए गया था आप उसको डालिए ना ढंके की छोट पर डालिए आप कहिए कि मुगलों का इतिहास इंडिस्तान के बच्चे को नहीं पढ़ा जाए फालतू है आप यह नहीं कर रहे हुमाईयों रोड है आप कहाँ हुमाईयों रोड है अख़ए अरे हटाईए ना किसने मना किया आपको 303 में आपके मिंबर अप पार्लामेंट है आपके हिम बचात किया आपके हैं अगजिए अरे कह राता वूठी के अपलए अप हैं उसका रखाई रहां और छिशान के पार्फ़ वटाई जाने कियो वरंग रहो नाम किसका रखार कर रखा कर रखा कर राम का मैं पूछने चाहता हूँ कि दोक्र कर राम के नमाधे दनाइदा में कोई शक्रिस बताइए बताइए कोई नहीं आपने ये बताइए आप मुग्लों के ट्यास को नहीं अटाब देखिए मैं कहना चाहता हूं डॉक्टर कलाम का नाम रखा गया शाती पीटे की कलाम साथ का नाम नहीं होना चाहिए बीर अब्दुल समीर की शादती 85 वर्जगाट पे कोई शक्रिया फोटो दिखाएए 2015 में ये बताइए उस्ताद बिस्पिल्ला खा को भारत अटेल्डी की सब्कार में मिला 2000 पे चो नहीं मिला इनके जमने में अब मैं पूछा जाता हूं भारत की सेना का पहला गैलेंट्री एवाड में ब्रि मुगलों को बहुत फुटेज मिल गई अब बात हम कर लेते हैं इस देश के सबसे बड़े सेकुलर नेता राश्पिता की राश्पिता महात्मा गांदी की बात कर लेते हैं क्योंकि मैं देख रहा था जब मगलों पर भी बात हो रही थी तो महात्मा गांदी से जुड़े जो फैक्स हैं जो महात्मा गांधी की हत्या के बाद का काल खंड का उसमें बहुत सारे बदलाफ किये गए हैं वो क्या हैं फैक्स कर नजर डालिए सर अबने मैंखास मेंवानों से भी कहुँँगा थोड़ा इinhard तवज्यों दे होड़ा इदर तवज्यों दे कक्षा बारभी क्लास किताब राजनैटिक विग्यान चैप्टर, महात्मा गांधी का त्याग, महात्मा गांधी का त्याग, अब क्या निकाला गया है, सर एक मिनट, क्या निकाला गया है, आउट अफ सेलेबस क्या किया गया है, महात्मा गांधी की हिंदू मुस्लिम एकता की, द्रिन कोशिश ने हिंदू चरम पंतियों को उकसाय कि उन्होंने गांधी जी की हत्या के कई प्रयास किये। यई हटा दिया गया। गांधी जी उन लोगों को विशेश रूप से नापसंद थे जो चाहते थे कि हिंदू बदला लें। ये Хटा दिया गया। या जो चाहते थे कि भारत हिंदूों के लिए एक देश बने ठीक वैसे ही जैसे पाकिस्तान मुसल्मानों के लिए था ये पहले पढ़ाया जाता था लेकिन अब इसे सिलिबस से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है अभी नातुराम गोट से कब इस दिक्र हुआ गोट से प गोली मारकर हत्या कर दी ये लिखा गया है पहले क्या था गोट से एक चरम पन्ती हिंदू अखबार का संपादक था ये भाशा लिखी थी आत्म समर्पन करने वाला हत्यारे का नातुराम गोट से था अब ये लिखा गया है तो कुल मिलाकर जो बदलाव किये गए हैं वो हम आपके सामने रख दिये और मैंने NCRT के डारेक्टर DP सकलानी से ये सवाल पूछा था कि नातुराम गोट से गांधी जी का हत्यारा था उसका RSS से असोसियेशन था और गांधी जी की हत्या के बाद RSS को बैंड किया गया था मतलब ये आरोप लगा कर कि उसका RSS से असोसियेश जो हट गया उसको क्यों पढ़ा जाएगा दुबारा अगर वो एक्सपर्ट ने का हटाना है तो हट गया ना वो तो नहीं पढ़ेंगे को जरूर यह कि किताब में सब चीज पढ़ानी है छोटे बिच्चों को जिसको पढ़ना है अलग से पढ़ सकता है बहुत सारा लिटर RSS को लेकर जो बात कही गई थी RSS BAN को लेकर जो बात कही गई थी अब वो सेलिबस का हिस्सा नहीं है यानि गांधी जी की हत्या के बाद का जो कालखंड था उससे जुड़ी कई घटनाएं और उनका तसकरा जो था वो अब हटा दिया गया है सुदान्शु जी इसके पीछ क्या रीजन है जब हम यह नहीं बताएंगे कि गांधी जी की हत्या के बाद किस पर आरोप लगे RSS को क्यों बैंट किया गया और फिर बैंट हटाया भी गया 18 महीने तक बैंट था लेकिन उसके बाद हटाया गया जब हम यहीं नहीं बताएंगे कि RSS को बैंट किया गया था यह कहने का क्या मतलब है इसका मतलब तो यह कौन सी नीती है मुझे याद है वो तो हमारी मेमोरी की बात है 31 अक्टूबर 1984 इंद्रा जी की हत्या के बाद अख्बारों में लिखा था दो सिक अंगरक्षकों ने हत्या की और उसके बाद जो देश में हुआ था वो हुआ था क्य की थी भाई और वहां पर दो और अखबार थे जिनकों की यह लोग बहुत इंपोर्टेंस मानते हैं संयोग से एक विदेशी और भारती था हिंदू और नियॉक टाइम्स दोनों के पत्रकारों ने लिखा चार गोलियां चली और आज तक यही नहीं पता कि गोली कितनी चली अब जंता को बहुत बना रहे हैं सुप्रेम कोर्ट अलड़ी इस याचिका को को जि illnesses का कड़ चुका त satisf जो जो त्याव कै चु़िसा है तो मुझे एसा लगता है Посलिसीन कोड़ में एक ऊते लंगा निठार निठा है शोड़ा पाल तस पालिभा प्क्र कर अने कि उस स्कार जो लोग मांते थे भारत हिंदु धर्म के लोगों का देश होना चाहिए और भारत को बदला लेना चाहिए वो लोग मोहंदास करमचंद गांधी को नापसंद करते थे मैं आपसे सीधा सवाल पूछ रहा हूँ कि छात्रों को ये जानने का हक क्या क्यों नहीं है कि महात्मा गांधी जी की हत्या नातूराम गोट से ने की और वो जिन विचारों से प्रेरित था वो विचारधारा कौन से थी इसे आप क्यों हटा रहे हैं सिंपल सा मेरा सवाल है बहुत रेलिवेंट कोश्चन मैं बता है था हूँ महात्मा गांधी की हत्या बहुत रुभागेपूर्ण है और भारती इतिहास के लिए बहुत गंभीर प्रश्ट मी खड़ा करता है लेकि मैं बता दूँ उस समय कि जो प्रस्थितियां थी वह बहुत साप सपश्ट थी और जिस तरीके से एंसी आटी बुक की बुक्स में पहले इस बात को दिया गया लिखा गया कि एक एक्स्रिमिस ब्राम्वन के द्वारा किया गया यह कोई मतलब नहीं होता अब किसे खडंगों के लिए तो हम किसी जाती समुधाय के ऊपर इस तरह कमेंट नहीं लिख सकते नहीं कर सकते तो यह गलत डायमेंशन में चीज़ों कि गई थी और इसलिए यह जरूरी था कि वहा पर करेक्शन किया गया है एक दूसरे जवाब में देना चाहूंगा बार-बार डिबेट में बात आ रही है कितने दिनों से सरकार थी आपने क्यों नहीं परिवर्तन किया दोजार में जब सरकार आई थी बाचपी जी प्रदान मंत्री थे दोजार चार में एंसी आर्टी किताब को सारा सिल्बस जो है वो किया गया अधर्णी असी चंद्वित्तल जी थे और मुक्रसन माखनलाल थे रिडाइटिंग की गई और दोजार चार में पप्लिश होकर के प बात के एक साइज है तो इसमें रेपिटेशन को खतम करने के बात की गए यह मुगल का इतिहास तो खताया नहीं गया है सर जो पॉजिशन अलड़ी पढ़ाय जा रहे हैं सेवन्त में भी है ट्विल्थ में भी है आप राफ इस्ट्री को देखिए बाके जगए देखिए द अब RSS को लेकर क्या ऐसी चीजें हैं जो हटा दी गई है उसकी एक डीटेल आपको दे देते हैं फिर जल्दी से सुधानशु जी का रुख करेंगे कक्षा बार्वी क्लास किताब राजनेतिक विज्ञान ये वो किताब है जिसके कुछ चैप्टर्स हटाए गए गए ये कहा गया था पहले जो टेक्सबुक थी लेकिन अब उसमें ऐसा नहीं है इन लाइनों को हटा दिया गया है सुधानशु जी इसका रीजन क्या है भी तो थी आुट है अंध्र गिरा था कि ने ये बताया ये तीन तिन बार भी पचय और युद्य है जोनशु दिन आप गलते बहुट इख घानल लागा है ये अब देखिए अब देखिये ले हटाया भी था सदार पतेल ने क्यों पैला बइन सकता है वह ढाते हैं पटा की ने पता इता है पता हो यह नि पता क्यों निक्तानित कर बnajparents you पूर्दी जी ने तुनिया की सब्सक्राइब बनाई क्योंकि सर्दार पटेल ने देश के लिए काम किया था इस भालत को एक पिजोड़ने काम किया लगा है जो जो सर्दार पटेल नहीं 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 कि अभी कारेश समिती में 1991 जे पहले सर्दार पटेल की फोटो तो अगर गलती साबित हो जाती तो बैन नहीं हटता बिलकुल बहुत सारे लोग है बहुत सारे लोग है जब संसत पर हमला हुआ यह पर इस रूब में आजा चलिए हम लखने को तैयार है आप कहिए कि नहरू सरकार के पूरवाग्रे के कारण उन्होंने लगाया और उनकी गलत सब्सक्राइब करेगा कि क्या उसके बर हिंदु महासभा सावर को गरफतार किया गया आरेसे के उपर बैन लगा और उसके साथ गोलवल करको गरफतार किया गया और यहीं नहीं शामा परसाद मोखड जी ने सदार पटल को चिट्छी लिखी कि आप पूर्वाग्रा से गरसित होकर इसमे काम ना करा सदार पटल वाइदा किया कि कोई काम पूर्वाग्रा से गरसित नहीं होगा सारे डॉकुमेंट्स उन्होंने ओर दिए कि मेरी टेबल पर जैङे मैंको चेक करूँक, उसके बावजूद 18 महीने तक संचन के बेहन लगा रहा, काई सूझे मानना पड़ेगा है भारत के समभीधान को मानना पड़ेगा, तिरणे को स्रूठ करना पड़ेगा और अपना सम्भीधान लिखना पड़ेगा, प्रोफेसर साब बताएंगे पर पाश्टे जी वास्टे जी फ्रेंड वीडिया चूट बना चाहीं ने जाए नाइशनल आप जाहीं तो प्रप्लम है नहीं आप लिखा हुआ है उसका आधाद है कि इनके विरोद कोई सबूत नहीं बनते तो आपको लोगा आपको लिए दुखे दुखे भी दिधिंडल केसे पहले आपने पराओंपने घर आते दे गर पर आते दे जो आपको लिए आपको लिए कम करते दे है हमारे दोनों तरफ बहुत लगनेट लोग बैठे हुए है लेकिन इधर से जिसे जुटाया जा रहा है कहा जा रहा है कि ऐसा तो है ही नहीं तो क्या सुधानशु जी इमाल लिया जाए जिस भी राजनेतिक विचारधारा वाली सरकार रहेगी वो अपने हिसाब से इतिहास आप लोग भी कर रहें पहले भी यहीं हुआ यूपिये के दौर में भी बहुत सारी ऐसी चीजें हुई है यह कहना चाहता हूं यह तो वह विचारधारागी सरकार जो कहती है देश कभी एक थाई में यह तो वह विचार कहते थे सरजमीने हिंद पर अक्वाम आलम के करेंगा निर्मितम देशम हिंदुस्तान म् परिशक्ते थे नहीं समय में आता दाए यह कभ लिखा है यह कभ लिखा है यह संदर्भु आनके यह यह तो प्राइब लिखाए यह तो दौन को वान के अधिश्व यह निगें इसने अधा भी अच्छीं और अधा जो राइव बहुत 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 कर देती है इन्हों ने लिखा था कि बहुत बात कि लिए बात के रहे ना कि वेट 1100-1200 EC के पाद लिखे लोगों पढ़े लिखो बता रहे भाई सब्सक्राइब कर देखिए सारे मुद्धे जो है वो एक साथ मिलकर आ रहे हैं एक बने डिक मिल वहराल वैचारिक मंतन इस मुद्धे पर लगातार जारी रहेगा आप सभी खास मेमानों का बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस डिबेट का हिस्सा बनने के लिए कि दुनिया में एक टेश बताईए जो आपने फॉरेन इंवेडर का इतिहाद दोरिकाई पार्णा बताईए आप लोग मुझ छुपाने के लाइक ने कि दाराशी को गया सब्सक्राइब बोलें जिनांतों को बता है कि यह इस्राइब कर देश को आप मुगलों के इतिहास को भारत के दिखाईए एच दिन के अंदर ख़िए का बाबर का नाम हर हिंदुस्तानी जानता है कि ओ 1527 नाया तीस ने मर गया धाई साल में अस्यादा जंतादल ने शासन किया इस देश पर जिनके लोगों के नाम नहीं जानते दो जो लोग इतिहास लिखते हैं वो आके इस्टूडियो में बोलते नहीं कि मैं कहना चाहता हूं डॉक्टर कलाम का नाम रखा गया शाती पीटे की कलाम साथ का नाम नहीं होना नमस्कार आपके साथ मैं हूं समीर अबाज यहां लेट वर्सेज राइड से लिबस पर बिग फाइट और यह फाइट लगातार पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं देश का भविश्य है कौन है जाहिर है हमारे युवा जो आज देश के कोने कोने में पढ़ रहे हैं किताबों के बीच सिर्ख अपा रहे हैं उनके हाथ में भारत की तकदीर होगी आने वाले वक्त में इसलिए ये जरूरी है कि बच्चे किस राह पर जा रहे हैं क्या पढ़ रहे हैं कोर्स में क्या जरूरी है और क्या गैर जरूरी है ये बड़ी बहस का मुद्दा बने बहस इसलिए क्योंकि लोक्तंत्र की नीव तभी मजबूत होती है जब देश से जुड़े मुद्दो पर चर्चा होती है जब विशे इतने गंभीर हो तो बात करने वाले भी विद्वान होने चाहिए हमारे साथ इस वक्त तमाम खास मेमानों का बहुत खास मेमानों का पैनल दिल्ली विश्विद्याले में इतिहास विभाग में प्रोफेसर हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं और ये बदलाव के पक्ष में हैं इसके लावा वरिश पत्रकार आशुतोष हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर दिनेश वाशने साथ हमारे साथ मौजूद हैं जो की ड चर्चा की शिरुबात करें उस से पहले जिक्र उन चैप्टर्स का जिने हटा दिया गया है अकबर नामा का जिक्र बार बार हो रहा है इस मामले में जब भी चर्चा हो रही है अकबर नामा में क्या था ये जरा हम आपको बताते हैं हिस्ट्री आफ मैंनकाइंड शासन के पहल करता था उसका administration कैसा था ये सब कुछ अकबर नामा में जिक्र किया गए लेकिन फिलहाल जल्दी से बिना वक्त गवाए अपने खास मेहमानों का रुक करते हैं जो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं सबसे पहले सुधान आशुत्र वेदी जी मैं आपसे जानना चाहूंगा chapters तो बदले जा रहे हैं बहुत कुछ है जो बदला जा रहा है लेकिन इतिहास को कैसे बदला जाएगा जब हम इतिहास की बात करते हैं तो हम दुनिया के कलोते राश्ट्र हैं जो prehistoric nation only surviving civilization of the ancient world अगर अफसोस कि उस प्राग इतिहासिक राश्ट के इतिहास के बारे में कौन लिखता है विदेशी लिखता है विदेशी में भी कौन लिखता है जो भारत में ज्यान प्राप्त करने आया उनका इतिहास नहीं जो भारत में लूटने आया उन लूटे रहाँ का इतिहास और मैं विनमृताज कहता हूँ दुनिया में एक देश बताईए जो कहता हूँ मेरा लिखा इतिहास प्रमानिक नहीं है विदेश का लिखा इतिहास प्रमानिक बताईए कोई ब्रिटन में कहता हूँ फ्रेंच ने ल आपने भी कहा ना आईने अक्बरी तो पढ़ाओ आईने अक्बरी में क्या लिखा है उसने कहा अबूल फजल ने लिखा है कि जब चित्तवर जीता तो अक्बर कहता है कि मैंने वो मंदिर जो अलाउद दिन खिल जी के बाद भाद भी बच गए थे हिंदू और जायन मंदिर दोस्त किये तीस हजार लोगों की खोपड़ी पे खड़े होके गाजी के उपादी लिए भी पढ़ाई यह तो में बात यह है कि इमानदारी से इतिहास पढ़ाया जाए तो सही है लेकिन अगर आप यह कहते हैं कि मुगलो ने कुरूता से शासन किया तो अक्बर के चरित्र का यह इस पढ़ने से कैसे महरूम रह सकते हैं छातों पिर तो उनको पता लगना चाहिए ना कि अगर के करेक्टर का एक हिस्सा यह भी था यह तो पहान नहीं था वह इस्सा गायब और यह इससा सही हम में एक और फैक्ट के चाहना भारत का इतिहास हमारा चोड़िए संगी में मैसेकर किये गए देखे युद में सेना कमरना एक अलग बात है पब्लिक ने मैसकर किये वो है प्रोफेसर आर जी रमल कोई जाकर चेक कर सकता आर यू एम एम एल उन्होंने लिखा है कि अब तक उनके के साब से 90 करोड से लेके एक अरब 40 करोड लोग पिछले धाई हजार वरसों में शासन के द्वारा मारे गए भारत एक मातर ऐसा देश है जहां तेरवी शताब्दी से पहले कोई मैसकर नहीं हुआ विद एंग्सेप्शन ओफ कलिंग और एक कोई साउथ के जिसमें कुछ हजा लोग मारे गए लाक भी नहीं अब बताइए तेरवी शताब्दी के बाद ही भारत में मैसकरे तो एक फॉरेनर कह रहा बिल्कुल अथेंटिक दुनिया भर के तमान देशों जकी गई मगर हमारे यहां उल्टा पढ़ाया जा रहा था तो उसको सीधा करने में दिक्तर के पढ़ाया जाए और जो तंत्र मंत्र जादू टोना जिन किताबों में लिखा है उस तंत्र मंत्र में से एक संटेंस निकाल के उसको सच इस्थापित करके पढ़ाया जाया यह तो बहुत बड़ी बात कह रहे हैं सुदान शुद्रिवेदी जी कपोल कल्पित इतिहास झाल हो तो आप भेज दीजे एर फूर्स को और वो रडार पकड़ नहीं पाएगा। इस बहहत में मुझे दिककत अस बारे में नहीं है। जब बीजेपी की सरकार आईगी वो अपने हिसाब्स इतिहास को लिखने की कोशिश करेंगा, पने हिसाब्स इतिहास को बताने की कोशिश करेंगा, लेफट आईगा अपने हिसाब्स करेंगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, जो मद्धमारी को अपने हिसाब्स करेंगा, दिक तो आप इतिहास लिए तो आप बार बार कहते हैं गलत पढ़ाया जा रहा तो लिखो ना इतिहास बनो ना रोमिला थापर की तरीके से बड़ा इतिहासकार बनियाना विपन चंद्रा की तरीके से बनियाना केंपनिकर की तरीके से बनियाना केंपनिकर की तरीके से बनियाना के आपको पता चलेगा कि पैरलल हिस्ट्री लिखने की कोशिश की गई, आप उनका 1857 का जो युद्ध है, जो लड़ाई, जो संग्राम, वो पल्डिजा आपको समझा, बाकिया और कौन है, मुझे बता दीजे, आप दिक्कत क्या है कि आप के यहां पढ़ने लिखने की परंपर करने एक पैरलल हिस्ट्री लिखने की कोशिश की, वो उनके विचार भी तो हो सकते है, मैं सावरकर की बात नहीं कर रहा हूं, मैं RSS की बात कर रहा हूं, और क्योंकि सावरकर का जिक्राएगा, तो RSS के लोग बहुत तगला भी दखते है उसमें, और अगर अभी बता दू तो भागने खड़ा हो जाएंगे, क्या बात मैं कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि इतिहास में विमर्ष होना चाहिए, इतिहास में जंग नहीं होनी चाहिए, आप इतिहास लिखिए, स्थाफित करिए, आप इतिहास स्थाफित नहीं कर रहे हैं, आप इतिहास को मिटा रहे ह RSS पर हम आएंगे आशिक जी अभी मुखलों पर मैं चाहना चाहते हैं अगर होती तो सौ सालों के अंदर हिंदुस्तान के इतिहास लिखकर बोलते चीक है ये बड़ी बात आप कह रहे हैं सुदाशु जी मैं जानता हूं इस पर आप रियाक्ट करना चाहते हैं लेकिन मुखल दर्बार का जिकर हो रहा है मुखल दर्बार का इतिहास हटाया गया है इससे जुड़ी एक एहन जानकारी अपने दर्शकों को दे रहे हैं और उसके बाद फिर अपने खास मेमानों का रुक करेंगे ये देखिए मुखल दर्बार का इतिहास कि जो पार्ट पुस्तक है उस में मुगल दर्बार को कैसे आपरेट किया जाता था कैसे चलाया जाता था इसका जिक्र है तीस पन्नो को NCRT के ने सिलिबस से हटा दिया गया है बाहर का रास्ता दिखाया गया है अब इसके पीछे क्या मकसद हो सकता है ये जानने की कोशिश करते हैं लेकिन उससे पहले के निर्माण हुए उसका जिक्र हटा दिया गया दर्बार के द्रिश्यों के माध्यम से मुगलों के इतिहास से जुड़ी जानकारियां हटा दी गई किंग्स एंड क्रॉनिकल्स दमुगल कोट्स में ये सब कुछ था जिसे हटाया गया अब इसके पीछे क्या रीजन हो सकते हैं सुधानशु जी ये एक बड़ा सवाल जहन में आता है देखे जब बात आश्तों जी ने थोड़ी सी राज्यनती के दिए एक फैक्शुल बता जो युधिश्ठीर का inspiration अशोका से लेने की बात करते हों किते महान इतिहासकार होंगे सब समझा और आज तो बहुत सारे literature available हैं ये 60-70 के दशक में ये जो इन्होंने कहा ना बिलकु सही बात है बिलकु सही बात है संग की तरफ से किसी भी इतिहासकार बुद्ध जीवी को भारत में रहता था उसका detail पढ़िए ideological subversion सब आपको clear हो जाएगा कि ये किस प्रिक्रिया के तहत हो रहा था वो विशेव छोड़ देते हैं हम आज की विशेव के उपर आते हैं अशुतोर जी ने कहा कि थे ही नहीं आपने कहा कि होने ही नहीं मैं आने के बात करूं को राज सब्सक्राइब नाम हर हिंदुस्तानी जानता जो 1527 नाया 30 में मर गया धाई साल में उस्यादा जनता दल ने शासन किया इस देश पे जिनके लोगों के नाम नहीं जानते लोग सारे 500 साल पहले के धाई साल वाले चाचक कर नान सब्सक्राइब तो पता है आप जिस रोड कर कर रहे ते हम रोड दिली में समीड एक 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 करके हम वोस्तके व 늘 दिखा रहे हैं जिसका धिर भी आपकी सुधाशु जी कर रह youngest यह मिलिए रोड शाजहार पर अगबन दिली में यह सारी हैं वो दिली में आशतों जी कुछ समीर, कम से कम मैं सुधानसु जी की सिमानदारी को मान लिया कि संग की परंपरा में कोई बड़ा इतिहास कर रहे, मान लिया इनों नहीं बनाया, अरे भाई, जब सावरकार लिख सकते थे, आपको नहीं लिख सकते थे, 1925-1925-1947 तक तो कंगरेस को साशन नहीं थे, लिख के द परंग जेब के रहा नाम से रोड थी, साज हमायू के नाम से रोड है, अखबर के, क्यों नहीं हटाये, दिक्कत क्या है, कि आप एक नारेटिव गढ़ने की कोशिश करते हैं, जो लोग इतिहास लिखते हैं, वो आके स्टूडियो में बोलते नहीं, वो लिख कर मोटा पथ रेकिस्टर के स्टूडियो में रिख सकते हैं, अगर हो सकता तो सौ साल के अंदर इतिहास लिख देते हैं, तो कि प्राब्लम क्या है, प्राब्लम प्राब्लम बहुत सीधी सी है, जहां पढ़ने लिखने की बात होगी, तो एक आदमी क्वेश्चिन करेगा, क्योंकि संग क परंपरां नहीं है एक चालक अनुवर्खेता नहीं है और वहां पर दिंच रहा यह치ंट सब जवाब देना चाह रहे हैं, हाला कि मैं प्रोफेसर वाश्टे के पास जाना चाह रहा था, लेकिन सुधान्शु जी एक छोटा सा जवाब दे दिये, वो ये कह रहे हैं कि एक विचार धारा है, जो कि थोपने की कोशिश की जाए। पर थे, मगर वो अपने रिप्रेजंटेटिव के थ्रू गए, अब देखे, कोट में क्या गया है, बहुत पढ़े लिखे हैं ना, कोट से कहा गया, कि साब ये बताईए, ये एंशेंट इंडिया का विशे, आप में से कितने लोगों का विशे एंशेंट इंडिया है, उन्हो दूसरा उन्हों लिकित में दिया, ये आर्केलोजी और कल्चर दो विशे होते हैं, ये खुदाई से रिलेटेड विशे है, उन्होंने कहा जी, आर्केलोजी हमारा विशे नहीं, अब आगे कि मज़ेदार बाद देखिए, दो सारे डॉकुमेंट दो ही लैंग्मेजेज मे प्रोघलोजी अति, जा रिकित लिफ्स और विशे हैं, गजब है सहाब, ना अर्केलोजी आती है, ना लिट्रेचर आता ओनला, ना लिखाई आती है, ने खुदाई आती है, और ये तो मैने कोट की प्रोसीडिंग के और कि जाने heavily दिलचस्त पuing comeut उसरे को चेलेंज किया जा रहा है, मैंने रहा है. मुझे खुछ रिकोर्स भी दिखानी है, मुझे खुछ रिखानी है. विर भार्ती जन्तापाटी के शांसद्रे ने फिर लाइब तेलिविजन में मान ली आए, इनक्या को इतिहास कर नहीं है. अरे भाई आपने माना आपने, दूसरी बार माना आपने, मैं आप यह कहते हैं कि हमारे फ़ला इतिहासकार ने जो संग से जुड़ी हो हैं, इतनी मोठी किताब लिखी हैं जिसको दुनिया रिकाग्णाइज करती है, आप आप तोंट में जा रहे हैं, दुनिया का मतब क्या ह ही नहीं, इतिहासकार ही नहीं और उनका अकेडमिक्स ही नहीं, वो सिर्फ क्वेस्टनिंग करते हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है, आप यह बहुत बड़ा चैलिंज दे रहे हैं, और उसके जवाब में सुदाशु जी ने अपने तर्क दिये, लेकिन मुगल बाद्शाहों का स कमपूर इतिहास, बाद्शाह, जन्मस्थान और शासनकाल, यह हम आप आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, यह देखिए, जो इस वक्त आप देख सकते हैं, बाबर, जन्मस्थान, उजबेकिस्तान, 1526 से 1530, बाबर से शुरुवात करते हैं, इसके बाद हुमायू, जन पाकिस्तान का हिस्सा है, 1556 से 1605, शासनकाल रहा, इसके बाद जहागीर, जन्मस्थान भारत, मुगल शासक, लेकिन जन्मस्थान भारत, सरजमीन हिंदुस्तान, 1605 से 1627 तक शासन किया, इसके बाद शाजहा, लाहूर, जो कि अब पाकिस्तान में, 1627 से 1658, यह शाजहा का श शासनकाल था इसके बाद औरंग्जेब जन्मस्थान कहां भारत हिंदुस्तान 1658 से 1707 तक औरंग्जेब का शासनकाल रहा और इसके बाद बहादुर्शाद जफर जिनका जन्मस्थान भारत और उन्होंने आखरी सासे भी यहीं लिए 1837 से 1857 और अंग्रेजों के खिलाफ जो सभी को एक तराजू में तौल देना ठीक होगा इस सवाल के जवाब के लिए मैं सुधानशु जी आपके पास आऊंगा और इधर बैटे अपने खास मेमानों के पास आऊंगा लेकिन प्रोफेसर वाशने एक बहुत संगीन आरोप लग रहा है और वो आरोप यह है कि जो व सारा जा रहा है समीर जी देखिए सीडी साथी बात है मैं आपकी बात से जो शुदानशु जी ने आइन उनने जो आरोप लगाए वो गलत है मैं आपको इसको इस सिलसिलेवार धंग से बताता हूं पहली बात पर इनके इतिहास के ग्यान को देख लीजे ये कहते हैं कि साब भारत एक मात्र ऐसी सिविलाइजेशन है वहाथ है से जो प्रिहस्टॉरिक या प्रतिहासिक समय से चल दी है क्या थी क्या थी कि अनाटोलिया सब्ध़ता तुर्की का सी हिटियन कौन थे बताईये ना जिए आपके मिद्वानी बोला था इतियास किस्से कानी नहीं होता है इतियास को लेने के लिए मुझ साइंचिक टूल होता है आज के लोगी नहीं देवेंट जरूप को परशियन आती है हर्च नरायन जिवास्तों को पर्शियन आती थी आपके लोगी आती थी आपके लोगी आती थी और जो प्रॉफेसर आर्जी ठाकराण हो गए वो आर्के लाजिस्त है उन्हें संक्कित आती है उन्हें पाली आती है और जो प्रफेसर सूरज बाएगा उनको भी संस्क्कत ना पाली आती finding दी यस दो को को भी जोड़ना वाँड पिलिए की आच की जोजना सुन लिएं आजानी के बात सी एंडिया का यह चाहते हैं चाहते ही नहीं कि इनकी जोजना है हिंदी हिंदु निस्तान अगर ये सब निखाने तो इनको आटारी भी दिखाना पड़ेगा इसको देखा रहे हैं अब सुलिगे जिन बातों का आपने जिक्र किया उसी का एक जवाब लेगे जितने भी रहां पे लिखे गए हैं अगर आप मुगल को नही कि मेडीवल इंडिया के राजे, राजे का धरम, राजे की प्रवती कैसे पताएंगे आप, मुझे आप पताएंगे, क्या उस राजे की प्रवती को आपे पड़ाया गया धटारा जा हुआ, ठीक है, वेदवरत तिवारी जी सर, अब आपकी इसले की प्रवेसर ने बहुत जो तरक हैं इस मामले से जुड़े वो सामने रखे हैं इसलिए एक और हिस्ट्री के प्रोफेसर से इसका जवाब लेंगे वेदवरत तिवारी जी हमारे साथ मौझूद है हिस्ट्री के प्रोफेसर हैं दिल्ली विश्विध ड्याले में तिवारी जी अगर एक पूरे अगर पूरे चैप्टर्स को भी हटा दिया जाएगा वो कैसे रूल करते थे या फिर उनसे घलतियां क्या होंगी खुई अतीत में इतिहास में यह पता ही नहीं चलेगा तो उनसे हम कैसे सीख लेंगे कैसे आगे बढ़ें इतिहास को तो बतना नहीं जा सकता लिए जवाब तो सुन लिजे जवाब में भी हरे बहुत चांदा डिबेड है जै अब ज़े पहले कि ये अश्टो जी ने आरोप लगाया कि संघ का या भारत में इतिहास लेखने की परमपरा ही नहीं थे हां वारकर को मान रहे हैं तो ये थैंक्यू आध अना अखना बारत में इतिहास लेखने की परमधरा है, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए बात। जो अधरिन सुदान सुजी ने कहा, बहुत सब्स्ट है कि भारत का इतिहास लिखने के लिए हमारे लोग बचे ही कहा थे हम लगातार उपनिवेश्वाद में रहे और जब अंग्रेजों का शाष्ण ना तो जेम्स मिल न इतिहास लिखा वही भारत में आईसी पढ़के आते और वही थी हास यहां पे बच्चों को पढ़ाया चाथा था जो कोलोनियल स्कूल आफ राइटिंग आप सभी जानते हैं और इसके बात जो निशनिस इस्टोरियंस ने लिखना शुरू किया तो आप कैसे बूल रहे हैं के पीजैस्वाल है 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 सिर के नील कंड शास्त्री ह आज नहीं है सब्सक्राइब आपके सामने है जद्ना सरकार ने औरंग्जेब का पूरा कच्छा-चित्ता खोल गए रखाया जाता है कई पर नहीं है विजैनकर इंपायर पूरी बढ़ाए जाती है विजैनकर इंपायर तो आप पढ़ाएंगे जिसने भारतियों महाधिक में राज किया उसी तका से मुखलों ने किया वो नहीं बताएंगे यह वैचारिक जंग है आप हमेशा से हावी रहे सर 1950 से कोड़ वार के बाद से आप लोगों ने हिंदुस्तान ही नहीं लग दुनिया के सारे सब्सक्राइब करोड़ों दर्शक को देख रहे होंगे और इस मुद्दे को लेकर जबरदस वैचारिक जंग चिड़ी हुई है हर कोई अपने विचार रखना चाता है इसलिए दोनों तरफ के जो विचार हैं विरोध के भी और पक्ष के भी वो सामने आ जाएं यह हमारी मंशा है हमारे साथ दिनेश कपूर साब भी मौझूद है दिनेश कपूर साब लेकिन अभी दिखाई सत्व तो मुखल शास्कों के बारे में बताया उसे तमाम तो ऐसे हैं जो भारत शिख्षामंत्रियों की नीति थी मैं बात करता हूं उनकी नीतिया अब मैं यह उनको वर्गों में यह मजभ में डिवाइड नहीं करना चाहता पर उनकी नीतिया वामपंधियों की और सबसे बड़ी हमारी जो सरकार थी कॉंग्रेस की इनकी नीतियों ने इतिहास को एक पर्टिकुलर कंपार्टमेंट में बन करके रख दिया वो इतिहास इनका इतिहास शुरू मुगलों से होता है या सल्तनत से होता है और खतम भी मुगलों पे होता है उसके अलावा पर इंडिया के वरकर है भारत की कम्नुस पार्टी भारतिय नहीं है इसलिए इनको इतना आक्षा रहा है कि बोलने नहीं दे रहे हैं और यह गैस बनाने प्याग है दोनों का व्यू देख लिए आरोप पुर्ट्यारोप का सिल्सला यहीं परोब देते हैं अब बहुत इंट्रेस्टिंग फैक्ट है वह अपने दर्शकों के सामदे रख दे जंगल बुक में मोगली नाम कैसे आया यह बहुत इंट्रेस्टिंग है देखिए जरा शासनकाल का प्रमारिक इतिहास माना जाता है जंगल बुक में मोगली नाम कैसे आया वह सोला से सत्रवी शताब्यों में मुगल शब्द का बार बार इस्तेमाल हुआ कौन सा शब्द इस्तेमाल होता था मुगल इसके बाद रोडियार्ट किपलिंग की जंगल बुक में मोगली नाम भी मुगल से आया और ये पढ़ाया जा रहा था लेकिन अब नहीं पढ़ाया जाएγα बाइ मोगलों से दिक्कत है सुधाशु जी ये समझ में आता है मोगली से भी दिक्कत है जा खहा कहा से आया बताओना परशियर्स गया परशियर्स भरे साहय साथ सब्सक्राइब करते हैं नहीं को बता देता हूं पहले बताता हूं इन्हों ने शाह पूछा ना बहुत शाह पे लोग कहते हैं का जिवा जी के सामराज के लिए हिंदुआनी का दिनिसूंइ और शाहिए के संसीर तैरी दिली दालबात के दिवान फान रूपदाशाही आया, मगर आपके जीवाद में शाह हूं बसा है एक खबर एक खबर लेनी है अपने दर्शकों के लिए आयोध्या के मरी राम दास चावनी के महंत कमल नहीं दास का कहना है कि राम राज तब ही आएगा जब इतिहास से मुगलो को हटाया जाएगा ये उन्होंने का है सुनिए जरा बात तो राम राज अगर लाना है राम राज रादें के लिए जिस विधा के द्वारा जिस सम्विधान के द्वारा जन संख्या की भी समता बढ़ती जा रही है राष्ट की रक्षा करना हमारा पुनीत कर्तब्य होता है उसी विधा को उस कानून को हटाना चाहिए और हटा करके समता समरस्ता अस्थापित करना चाहिए तो सुदानशु जी ये क्या प्लैंड वे में सारी चीजे हो रही है और ये आपकी सरकार का एक मुख्य अजेंडा है क्या मुख्यों को हटाया जाना और यतिहास में बदलाव करना अगर ऐसा है तो फिर ये क्यूं बताया नहीं जा रहा है कि सरकार ये चाहती है इसलिए हम ये कर रहे हैं फिर ये क्यूं कहा जा रहा है कि कोविट था पाठे करम कम करना था ताकि मुश्किल सवाल जो है वो चात्रों को तयार ना करने पड़े इस लिए हमने ये बदलाव कि जब कम करना हो था तो फालतू की चीज़ एटा ही जाती है ना तो मैं ये कह रहा हूँ सुनिए एक बार बार बिल्कुल बता रहा हूँ मुझे मुझे लगता है कि दर्सक देख रहा हूँ पूरा वाक्तों ने दीजिए सब क्या तरीका रहा हूँ सुनिए मुगलों की उत्पति बाबर के बंच से मानी आती है जिसकी मा मंगोल और बाप उजबेक था ठीक टोटल फॉरेनर कनेक्शन और आज के मुसल्मानों से खा का दोर आ गया है चुनवती से कहता हूँ भारत के किसी मुसल्मान का उजबेक और मंगोल डियने से कोई कनेक्शन नहीं मगर मैं क्यों तू कह रहा हूं क्योंकि यह बताईए कि जिस प्रकार से आप उसको पढ़ाने का प्रयास करते दुनिया में एक देश बताईए जो करता हैं का जो जैलो मनें आप मापी मांगे बताई हैं का कौन जैल मुदा माफी मांगे एंप स्रीपात्स हां इसके तो नहीं स्रीपाद यहां बताईए वा इसकार आप आप जाएं दो बातें यहां पर हुई हैं सुधानशू जी ने साफ तोर पर कहा कि मगलो को पढ़ाना क्यों जरूरी है मगलो को महान किसने बनाया सर एक निट मगलो को महान किसने बनाया यह सवाल जहन में आपके भी आ रहा होगा एंसी आटी की किताबों पर जो रिसर्च हुई है सर एक निट अकबर का जिक्र संतानवे बार 97 टाइंस शाजहां का जिक्र 30 बार औरंजेब का भी जिक्र 30 बार और छटरपती शिवाजी महाराज का जिक्र सिर्फ आठ बार हैरत होगी आपको यह सुनकर महाराना प्रताब का जिक्र सिर्फ एक दो बार यह भी हकीकत है सर यह भी हकीकत है अब इस पर आप क्या कहेंगे आशुतोष जी समेट पर चैयं अब आप बोल दमायकल ज़िए पर मैं साइस अब क्या है मैं तो कहता हूँ मोधी सरकार से भारती जन्ता पार्टी से कि 1526 से लेकर 1707 और 1857 कि इतिहास को से लेप सहटा दीजी सरकार आपकी है क्योंकि भारती जन्ता पार्टी के रास्ट्रिय प्रवक्ता पढ़े लिखे सुधान शुत्रिवेदी ये कहते हैं जो चीज फालतु है वो इतिहास का हिस्सा नहीं होना चाहिए मैं कहता हूँ कि आप और दूसरा क्या है मुहमत गजनवी जब से आया है जी आप जब से ब्रिटिश आ गए वो पूरा इतिहास बच्चों की किताब से हटा दीजिए नहीं हटा दीजिए उस दौर का इतिहास कै मेरा तरकी है जो फालतु उसको हटा दीजिए जो महतवपूर्ण है भारत के इतिहास को सुक्सो रखिए इसमें कहां मैं तो आपके साथ हूँ आप सोला साल हो गए अटल मियारी वाजपई ने छे साल प्रधान मंतरी थे नो साल से नरिंद मोदीजिए क्यों नहीं हटा रह सांब और अगर यह ना माने तो गीता लेकर आई एंगर देंगे पर हात रखोई इन से अचे जिए गांधी वाने क्या हो ने कि और भागाशा सींग टर्रिस्त है और तो अजिए अगले हो इशन में हता रही कि और आगी उस पर हात रखकर बोले जाए बढ़ने वाज़ी ब सब्सक्राइब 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 इसके लिए हमें इतिहास में जाना होगा और हम इतिहास को संपूनता में दिखा करके उनको ये बात समझा सकते हैं और मैं समझता हूँ कि भारत के पास एक खूबी है मैंने दुनिया के दूसरे राष्टों को देखा और मैंसूस किया कि भारत के पास एक खूब्सूर्ती है कि हमारा सामासिक संस्कृति का इतिहास है इतिहास है ये हमारी मजबूती है इसको हम अपनी ताकत बनाएं बच्चों को बताएं कि कौन सा शाष्रक आया उसका बैभार कैसा था उसकी खामिया क्या थी उसकी खूबिया क्या थी हमें इसको संपूर्णता में लिखना होगा और संपूर्णता में आने वाली पीडियों को बताना होगा कोई हिस्से को हम इतिहास से हटाएंगे तो हम अपने आने वाली पीडियों के साथ में जात्ती कर रहे हैं उनके साथ में कुछ दुराव छुपाप कर रहे हैं चिस्से की वो संपूरता में चीजों को ना समझ पाए मतलब बोगल शासकों ने जो अच्छे काम किये वो भी बताया जाने चाहिए जो घलत काम किये वो भी बताया जाने चाहिए खार काम किये लेकिन और अंजेब बड़ा कुम्राइब बनाया इन सबसे मिलकर हमारा भारत बनाये इन सबसे मिलकर हम सबके बारे में बताएं तो इतिहास की बहुत सारी चीजे जिनके तरफ आव ध्यान देना मुगल और हिंदू के बीच की लड़ाई लड़ रहे हैं अभी इस देश के बहुत सारे लोग जिनके तियास नहीं लिखा गया लेकिन जो अच्छे काम भी मुगलों ने किये वह अपने स्वार्थ के लिए कि आप मुझे बढ़ाईए जो भी शार्षक है जो भी शार्षक है मैं वह हम्भू शार्षक है मुस्लिम शार्षक है जो फाहना पड़ेगा ना यार्यसस के लोगों ने आजदी की लड़ाई में हिस्सा ने लिया ये भी पढ़ाईए अरे सुनिए इस बात होले कर और यह पढ़ाईए की गुरू बोल्वकर ने जो शहीं के बारे में का पई करने में हमारी तरफ से कोई बोलता है सब लोग डिस्टरब करने लगते हैं वो बोल रहे थे किसी ने डिस्टरब किया आप आप बोलिए तब डिबेट ढगज़ होगी तुरिंकी एक एक बात को जवाब देने का पूरा मौका मिलेगा लेकिन मैं देख रहा हुआ है मैं पूरी बात कम्टिक करिए जिसको हम कंपोजिट कल्चर कहते हैं तता कतित गंगा जमनी तहजीब कहते हैं मैं कहना चाहता हूँ उसकी शुरुआत कहां से होती है दाराशिको जो औरंग जेप का बड़ा भाई उसने किताब लिखी मजुमल भारीन इसका रत होता है तो समु और टॉराय यानी वर्ट्स ओफ घार उसे इतिखास की जन्यवक्त की चरूबिजंड की किताबों में से नहीं पाल रहा हूं से नहीं पता दृएं होगा नहीं पता उपना हूं उपस्टा है एक मिनट सर, आप बोले दो मैंने नहीं पोल या आशेतों जल्दी। 16 साल सरकार में रहें, क्योंनी पढ़ाएं, आप लिए सेल बस वे क्यों नहीं लाएं 16 साल रहें अटल जी कि 8-6 साल की सरकार थे, मैं तो यहीं तो स्वाल कर रहा हूं कि भाई लेफ्ट इस्टो ने गर इतिहास का बंटाधार किया आप पढ़ाईए आप मुगलों के इतिहास को हिद्नुस्तान के इतिहास से बाहर कर दीजिए क्योंकि फालतू है आप ये काम क्यों नहीं कर रहे हैं क्योंकि आप आप इस शिर्वात सर मुझा बोलने दीजिए वो कहेंगे शिर्वात तो हो गई है अब आप आहरे दीजिए करके अचार है आप इसको डालिए ना डंके की चोट पर डालिए आप कहिए कि मुगलों का इतिहास इंदुस्तान के बच्चे को नहीं पढ़ा जाए आप ये नहीं कर रहे हमाई रोड है आप कियो हमाई रोड कि आप तो 303 मेंबर अपर्लाइमेंट है आपके हिम्मत नहीं हटाने की इसलिए आप इस तरीके की बाते करते हैं हिम्मत है हिम्मत तो आप मुगलों के इतिहास को भारत के देमें जाता के दिखाईए एच दिन के अंदर खरिए का नहीं कर सकते हैं लेकिन लेकिन उस वाप अब तीस सेकंड में जवाब देता है इनों ने किसे नाम की सड़क घटाई थी तो कॉंग्रेस ने क्या मादी पार्टी तक पिजाए चाटी तो के जाके जाके क्यों और रंग जाओ नाम किसका रखा कराम का मैं पूछना चाहता हूँ डॉक्तर कराम के नमाजे दनायदा मे कोई शक्रिस बताईए बताईए कोई नहीं आपने आप मुग्लों के त्यास को नहीं अटाए आप उसका जवाब देखे मैं कहना चाहता हूँ डॉक्तर कलाम का नाम रखा गया चाहती पीटे की कलाम साथ का नाम नहीं होना चाहिए बीर अब्दुल हमीद कि शाहदत की पाजार एक पे चो नहीं मिला इनके जमने में चीक आप मैं पुछा जाता हूँ भारत की सेना का पहला गैलेंट्री वाड़ना ब्रिगेडे मुहम्मद उस्पान के खर पर कोई यह इस्वाद नहीं जाकिर नाये बावार तुगलत और अंजे उन्हों नहीं देश को पुसा के लोगों तो मैं एक ही बात कहता हूं मुगलों का इतिहास कन नरेंद मुदी जी संसद्व प्रस्ता पात करता है ठीक है हिम्मत तो करके दिखाईए चीक है मुझे लगता है घंकेकी चोट पहता हाके दिखाईए ठीक है मुझे लगता है अब बात हमकर लेते हैं इस देश के सबसे बड़े सेकुलर नेता राशपिता की राशपिता महात्मा गांडी की बात कर लेते हैं की मैं डेकھ रहाlichen कि नहीं देख रहाता जब मुणलो से भी कहूँगा थोड़ा इदर तवज्जों दें ठक्षा 12 क्लास किताब राजनेश्टिक विग्यादश चैप्टर महात्मा गांधी का त्याग महात्मा गांधी का त्याग अब क्या निकाला गया है सार एक मिनट क्या निकाला गया है आउट अफ सेलेbस क्या गया है महात्मा गांधी की हिंदू-मुस्लिम एकता की द्रिन कोशिश ने हिंदू-चरम-पंथियों को उकसाया कि उन्होंने गांधी जी की हत्या के कई प्रयास किये यह हटा दिया गया गांधी जी उन लोगों को विशेश रूप से नापसंद थे जो चाहते थे कि हिंदू बदला लें यह हटा दिया गया या जो चाहते थे कि भारत हिंदू के लिए एक देश बने ठीक वैसे ही जैसे पाकिस्तान मुसल्मानों के लिए था यह पहले पढ़ाया जाता था लेकिन अब इसे सिलिबस से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है अभी नातुराम गोट से कब इस दिकर हुआ गोट से पर क्या हटाया गया है यह देखिए गोट से पुने का ब्रहमर था यह पहले लिखा हुआ था अब 30 जन्वरी की शाम को अपनी दैनिक प्रातना सभा में गांदी जी की एक यूवक ने गोली मार कर हत्या कर दी यह लिखा गया है पहले क्या था गोट से एक चरमपंथी हिंदू अखबार का संपादक था ये भाशा लिखी थी आत्म समर्पन करने वाला हत्यारे का नाम नातुराम गोट से था अब ये लिखा गया है तो कुल मिलाकर जो बदलाव किये गए हैं वो हमने आपके सामने रख दिये और मैंने NCRT के डारेक्टर डीपी सकलानी से ये सवाल पूछा था कि नातुराम गोट से गान्धी जी का हत्यारा था उसका आर नहीं पढ़ेंगे किताब में सब पढ़ानी है चोटे बच्चों को जिसको पढ़ना है अलग से पढ़ सकता है बहुत सारा लिट्रेचर बिले जानने का सोर्स क्या ये किताब ही है क्या इधियास से को ना सकता है और बड़े तो देखिए कुल बिलाकर RSS को लेकर जो बात कही गई थी RSS BAN को लेकर जो बात कही गई थी अब वो सेलेबस का हिस्सा नहीं है यानि गांधी जी की हत्या के बाद का जो कालखंड था उससे जुड़ी कई घटनाएं और उनका तसकरा जो था वो अब हटा दिया गया है सुदानशु जी इसके पीछे क्या रीजन है जब हम यह नहीं बताएंगे कि गांधी जी की हत्या के बाद किस पर आरोप लगे RSS को क्यूं बैन किया गया और फिर बैन हटाया भी गया 18 महीने तक बैन था लेकिन उसके बाद हटाया गया यह कहने का क्या मतलब है इसका मतलब तो यह कौन सी नीती है मुझे याद है वो तो हमारी मेमोरी की बात है 31 अक्टूबर 1984 इंद्रा जी की हत्या के बाद अकबारों में लिखा था दो सिक अंगरक्षकों ने हत्या की और उसके बाद जो देश में हुआ था वो हुआ था चूँकि इनको समाज में करना था और पूरा फैक्ट बता रहा हूँ नाथू राम गोटसे ने अपने सम्मिशन में कहा कि मैंने दो गोली मारी पुलिस ने कहा तीन गोली मारी गई तीसरी गोली किस की थी भाई और वहाँ पर दो और अख़बार थे जिनकों की ये लोग बहुत इंपोर्टेंस मानते हैं संयोग से एक विदेशी और एक भारती था दा हिंदू और नियोर्क टाइम्स दोनों के पत्रकारों ने लिखा चार गोलियां चली और आज तक यहीं नहीं पता कि गोली कितनी चली आप जनता को बेखुब बना रहे हैं सुप्रीम कोट अलड़ी इस पुरे इस याचिका को रिजेक्ट कर चुका है तर्ड जो तीसरी गोली की जो थेयरी थी तो मुझे ऐसा लगता है सुप्रीम कोट में गया था या नहीं गया था या नहीं तो अगया था या तो दो पूल नहीं तो पूरा जूट मा कॉलिये जोट बहुत नहीं तो पूरा नहीं तो नहीं तो पूरा यह तो लोग मानते थे भारत हिंदु धर्म के लोगों का देश होना चाहिए और भारत को बदला लेना चाहिए वो लोग मोहंदास करमचंद गांधी को नापसंद करते थे मैं आपसे सीधा सवाल पूछ रहा हूँ कि छात्रों को ये जानने का हक क्या क्यों नहीं है कि महात्मा गांधी जी की हत्या नातूराम गोठ से ने की और वो जिन विचारों से प्रेरित था वो विचारधारा कौ लेकि मैं बता दूँ उसमें कि जो प्रस्षितियां थी वह बहुत साफ स्पष्ट थी और जिस तरीके से एंसी आटी बुक की बुक्स में पहले इस बात को दिया गया लिखा गया कि एक एक्स्रेमिस ब्राह्मन के द्वारा किया गया यह कोई मतलब नहीं होता यह कोई तरी तो नहीं कर रहा है कि जो हत्याकांट हुआ था लेकिन उसके पीछे की जो बाते हैं वो सामने लोगों के आने चाहिए मेरा यह मानना है कि जिस तरीके का पोट्रेल पहले नातुराम गोटसे के बारे में एंसी आटी में था उसको वहां पर क्रेक्शन किया गया है एक दूस चंदमित्तल जी थे और माकनलाल थे रिडाइटिंग की गई और 2004 में पप्लिश हो करके पुब्लिक डॉमेन में आई और जैसे ही 2005 में सरकार आई और तुरंदी में इस किताब को बैन करके उसक्राइब कर दिया और दुबारा उसकिताब को नहीं किताब चपी गई आपकर प्रेमवर्क दस साल के लिए है 2020 में दुबारा से एंसे इसके बाद के एक साइज है तो इसमें रेपिटेशन को खतम करने के बात की गई यह मुगल का इतिहास को खताया नहीं गया है सर जो प्रोजिशन अलड़ी पढ़ाय जा रहे है सेवंथ में भी है ट्वेल्थ में भी है आप क्राफ्ट इस्ट्री को देखिए बाके जगए देखिए दूसरे चैप्टर्स में मुगल हैं अभी भी मौजूद हैं हम क्या आज को नहीं मुदल रहे हैं हम सही परिप्रिक है ठीक है मुगलों का तस्क्रा तो हम ने कर लिया लेकिन लेकिन आरेसेस पर क्या क्या करेंगे कक्षा बार्वी क्लास किताब राजनेतिक विज्ञान ये वो किताब है जिसके कुछ चैप्टर्स हटाए गए गांधी जी कि मृत्यू का देश में सामप्रदाइक इस्थिती पर बड़ा असर हुआ इसे आउट अफ सलेबस कर दिया गया भारत सरकार ने इनों को हटा दिया गया है सुधाशु जी इसका रीजन क्या है अब देखें सवाल पूछे के आरेसे से बैन लगा था या नहीं लगा था इस दिन ने लगाया था आप गलती में ओवर्टेक करेंगे आप देखेंगे लगाया था भाई वो मान तो रहे हैं अरे जल्दी से जल्दी से बहुत से को रिवालवर किसे दी थी पता यह था नहीं देता है बता हुए बात क्यों नहीं बताते हैं सुधाइशोजी चल देखिए, सरदार पतेल ने बैन लगाया, सरदार पतेल ने बैन रहटाया उससे हमें कोई फरकth नहीं बाहुत है हमने सरदार पतेल की पतानने मंत्री अधादी की मुर्दी जीने दुनिया की संही मूठी बनाई क्योंकि सरदार पतेन ने देश के लिए काम किया था इस भारत को एक प्रिजोड़ने काम किया लगा लगा है लेकिन लेकिन अशु जी बैन लगा तो बैन रटा भी ना बैन अगर घलती साबित हो जाती तो बैन नहीं हटता बिलकुल बहुत सारे लोग है बहुत सारे लोग है जो जब संसत पर हमला हुआ यह पर इस रूप में आज चलिए हम लखने को तयार है आप कहिए कि यह नहरू सरकार के पूरवाग्रे के कारण उन्होंने लगाया और उनकी गलती सिद्धू ही इसले हटाया रिखवाएंगे जब गांदी जी कहत्या हुई उसके बर हिंदू महासभा सावर को गरफतार किया गया और इसके बार बैन लगा और उसके साथ-साथ-स गोलवल करको गरफतार किया गया और यह नहीं शामा परसाद मुखर जी ने सर्दार पडल को चिप्षी लिखी कि आप पूरवागरा से ग्रसित होकर इसमे काम ना कर सादार पडल वाइदा किया कि कोई काम पूरवागरा से ग्रसित नहीं होगा सारे डॉकुमेंट्स उन्होंने ओडर दिये कि मेरी टेबल पर जाएंगे प्रोफेसर साथ बताएंगे प्रोफेसर साथ बताएंगे कि नहीं वाश्के जी वाश्के जी प्रेंड वीडिया चूट पर जाएंगे यही तो प्रब्लम है उसका आदा यह लिखा है कि इनके विरुत कोई सबूत नहीं बनते अब बनारे लेग्म होगा विल्कुल ते ते घर पार यह फरांगे जिसे नहीं मुझे लिकापने करते हैं को पारले सरकारी बिल्डिक जाते हैं लेकिन इधर से जिसे जुट्राया जा रहा है कि ऐसा तो है ही नहीं तो क्या सुधानशु जी इमान लिया जाए जिस भी राजनेतिक विचारधारा वाली सरकार रहेगी वह अपने हिसाब से इतिहास लिखेगी आप लोग भी वही कर रहें पहले भी यहीं हुआ यह कहना चाहता हूं यह तो वह विचार धारागी सरकार जो कहती है देश कभी एक थाई भी यह तो वह विचार कहते थे सरजमीने हिंद पर अक्वान आलम के फिराग काफिले बतते गई हिंदोस्ता बन अग्शान नहीं यह तो क्या है उपाल गए और वहुता है दो कर देती है इन्हों ने लिखा था कि बहुत बात कि लिए बात करें ना कि वेट 1100-1200 इसी के पाद लिखेंगे लोगों कि पढ़े लिखो पता रहे भाई 1100-1100 कर देखेंगे सारे मुद्टे जो है वो एक साथ मिलकर आ रहे हैं कर देखेंगे वेराल वैचारिक मंतन इस मुद्धे पर लगातार जारी रहेगा आप सभी खास मेमानों का बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस डिबेट का हिस्सा बनने के लिए कि दुनिया में एक बताईए जो अपने फॉरेन इंवेटर का इतिहाद जोरिफाइब आप अब जुनोपनी जब बताईए आप लोग मुझ छुपाने के लाइक ने कि दाराशी को का सब्सक्राइब बता है कि यह इस्वावर का नाम हर हिंदुस्तानी जानता है यह 1527 में आया तीफ में मर गया जिनके लोगों के नाम नहीं जानते हो जो लोग इतिहास लिखते हैं वह आके स्टूडियो में बोलते नहीं कि मैं कहना चाहता हूं डॉक्टर कलाम का नाम रखा गया शाती पीटे की कलाम साथ का नाम नहीं होना चाहिए पुरी पास दूजे कोट की प्रवज़िग नहीं हो आगे नहीं नमस्कार आपके साथ मैं हूं समीर अबाज यहां लेफ्ट वर्सेज राइट सेलेबस पर बिग फाइट और यह फाइट लगातार पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं देश का भविश्य है कौन है जाहिर है हमारे युवा जो आज देश के कोने कोने में पढ़ रहे हैं किताबों के बीच सिर्ख अपा रहे हैं उनके हाथ में भारत की तकदीर होगी आने वाले वक्त में इसलिए यह जरूरी है कि बच्चे किस राह पर जा रहे हैं क्या पढ़ रहे हैं कोर्स में क्या तो बात करने वाले भी विद्वान होने चाहिए। आशुतोष हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर दिनेश वाशने साथ मौजूद हैं जो की डेली उनिवस्टी में हिस्ट्री के ही प्रोफेसर हैं प्रोफेसर गंगा साहि मीना साथ भारतिय भाशा स्कूल आफ लैंग्विज लिट्रेचर एंड कल्चर स्टडी से इनका ता अग्बर नामा में क्या था ये जरा हम आपको बताते हैं हिस्ट्री ऑफ मैंनकाइंड शासन के पहले 30 साल बगल शासक अकबर की ये जीवन गाता थी अकबर का शासन शासन के 46 साल और आईने अकबरी में क्या था अकबर का प्रशासन यानि वो रूल कैसे करता था उसका इस वक्त मौजूद हैं सबसे पहले सुधान शुत्र रवेदी जी मैं आपसे जानना चाहूंगा चैप्टर्स तो बदले जा रहे हैं बहुत कुछ है जो बदला जा रहा है लेकिन इतिहास को कैसे बदला जाएगा जब हम इतिहास की बात करते हैं तो हम दुनिया के कलोते रहे है यो प्री हिस्टोरिक नेशन अफुन सर्वाइब इंसे पर अफसोष कि ऊस प्रागय एतिहास की राश्र के इतिहास के बारे में इन कौन लिखता आ है विदेशी लिखता है विदेशी में भी कौन लिखता है जो भारत में ज्यान प्राप्त करने आया उनका इतिहास नहीं जो भारत में लूटने आया उन लूटे रहाँ का इतिहास और मैं बिनम्मृताज कहता हूँ दुनिया में एक देश बताईए जो कहता हूँ मेरा लिखा इतियास प्रमानिक नहीं, बिदेश का लिखा है इतियास प्रमानिक लिखा है। वेगस तनीज ने इंडिका में लिखा रहे उससे क्या फरक पड़ता है फायान ने लिखा ने ने उससे कोई मतलब नहीं है आप ने भी कहा ना आईने अकबरी तो पढ़ाओ आईने अकबरी में क्या लिखा है उसने कहा अबूल फजल ने लिखा है कि जब चित्तवर जीता तो अकबर कहता है कि मैंने वो मंदिर जो अलाउद दिन खिल जी के बाद भी बच गये थे हिंदू और जायन मंदिर वो धुस्त किये तीस हजार लोगों की खोपड़ी पे खड़े होके गाजी के उपादी लिए भी पढ़ाईए या तो विरसा बटा दीजे तो में बात यह है कि इमानदारी से इतिहास पढ़ाया जाए तो सही है लेकिन अगर आप यह कहते हैं कि मुगलो ने क्रूता से शासन किया तो अगबर के चरित्र का ये हिस्सा आ जो है ये से पढ़ने से कैसे महरूम रह सकते हैं चाहतों तो उनको पता लगना चाहिए ना कि अगबर के करेक्टर का एक हिस्सा ये भी था यही तो मैं कहरा हूँ वो हिस्सा गायब और ये हिस्सा सही हम मैं एक और फैक्ट कहता हूँ ना भारत का इतिहास ना हमारा चोड़िये संगी भाजपाई चोड़िये वर्ल्ड में एक अथेंटिक डॉकुमेंटेशन हुआ है कि पिछले 2000 सालों में 2000 सालों में जितने लोग सरकारों के द्वारा ये युद्ध में मैसेकर किये गए देखें युद्ध में सेना कमरना एक अलग बात है पब्लिक नमेस कर किया वो है प्रोफेसर आर जी रमल कोई जाके चेक कर सकता आर यू एम एम एल उन्होंने लिखा है कि अब तक उनके एस्टिमेट के साब से 90 करोड से लेके एक अरब 40 करोड लोग पिछले धाई हजार वरसों में शासन के द्वारा मारे गए भारत एक मातर ऐसा देशा जहां तेरवी शताब्दी से पहले कोई मैसकर नहीं हुआ विद एन एक्सेप्शन ओफ कलिंग और एक कोई साउथ के जिसमें कुछ हजार लोग मारे गए लाक भी नहीं अब बताईए तेरवी शताब्दी के बाद ही भारत में ऐसे करें तो एक फॉरेनर कह रहा बिलकुल अथेंटिक दुनिया भर के तमान देशोज़क की गई अगर हमारे यहां उल्टा पढ़ाया जा रहा था तो उसको सीधा करने में दिक्तफ के आ है अब यह बहुत पढ़ाया जाए वहां तक भी ठीक है वह कहा है वह मैं आगे बता है यह बहुत बड़ी बात कह रहे हैं सुदान शुद्रिवेदी जी कपोल कल्पित इतिहास पढ़ाया जा रहा था अब तक जिसमें बदलाव की की जा रही है कोशिश और अगर वाकई ऐसा था तो बदलाव क्यों ना किया जा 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 बीजेपी की सरकार आएगी ऑपने हिसाब तो लिखने की कोशिश करेंगा पने हिसाब तो बताने की कोशिश लेफट टाइगा अपने हिसाब तो कोई दिक्कत का है दिक्त यह है कि मैं तो सौ साल से RSS के होने वाला है एक गलोबली रिकगनाइज़ संग का इतिहासकार गलत पढ़ाया जारा तो लिखो ना इतिहास बनो ना रोमिला थापर की तरीके से बड़ा इतिहासकार बनियाना विपन चंद्रा की तरीके से बनियाना केन पनिकर की तरीके से बनियाना के सती चंद्रा की तरीके से क्यों नहीं आप कोई बड़ा-बड़ा इतिहासकार आपको पता चलेगा कि पैरलल हिस्ट्री लिखने की कोशिश की गी, आप उनका 1857 का जो युद्ध है, जो लड़ाई, जो सुसंतिता, वह है, संग्राव, वह पल्डी आपको समझा, बाकी और कौन है, मुझे बता दीजे, आप दिक्कत क्या है कि आप के हाँ पढ़ने लिखन की परंपरा है नहीं, कोई बड़ा इतिहासकार है नहीं, इसलिए आप चीजों को डिलीट करना चाहिए, आप दांदी घुटाना जाते हैं, इसे क्या विचारों को दोंद आप नहीं मानचें, आप करें, सावरकर ने, वीड सावरकर ने, एक पैरलल हिस्ट्री लिखने की क क्या बात मैं कर रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि इतिहास में विमर्ष होना चाहिए, इतिहास में जंग नहीं होनी चाहिए, आप इतिहास लिखिए, स्थापित करिए, आप इतिहास स्थापित नहीं कर रहे हैं, आप इतिहास को मिटा रहे हैं, आप गांधी के चाहिए, बड़ी बात आप कह रहे हैं सुदाशु जी मैं जानता हूं इस पर आप रियाट करना चाहते हैं लेकिन मुगल दर्बार का जिक्र हो रहा है मुगल दर्बार का इतिहास हटाया गया है इससे जुड़ी एक एहन जानकारी अपने दर्शकों को दे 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 हैं और उसके बाद महांनों का रुक करेंगे ये देगिए मुगल दर्बार का इतिहास खक्षा बारवी क्लास की जो पाट्य पुस्तक है उसमें बदलाफ किया गया है मुगल दर्बार का इतिहास हटाया गया किताब ठीम्स आफ इंडियन हिस्तरी पार्ट तू का जिक्र बार-बार हो रहा है चैप्टर कौन सा है किंग्स एंड क्रोनिकल्स दा मुगल कोर्स इसमें मुगल दर्बार को कैसे आपरेट किया जाता था कैसे चलाया जाता था इसका जिक्र है तीस पन्नो को NCRT के ने सिलिबस से हटा दिया गया है बाहर का रास्ता दिखाया गया है अब इसके पीछे क्या मकसद हो सकता है ये जरा जानने की कोशिश करते हैं लेकिन उससे पहले देखिए क्या क्या हटाया गया मुगल काल की जो पांडूलिपियां थी वो हटा दी गई है युद्धो शिकार अभियानो भवन निर्माणों का इतिहास जो है वो भी हटा दिया गया तमाम जो भवनों के निर्माण हुए उसका जिकर हटा दिया गया दर्बार के दृश्यों के माध्यां से मुगलों के इतिहास से जुड़ी जानकारियां हटा दी गई किंग सेंड क्रॉनिकल्स दमुगल कोर्स में यह सब कुछ था जिसे हटाया गया अब इसके पीछे क्या रीजन हो सकते हैं सुधाश्यों जी यह एक बड़ा सवाल जहन में आता है देखे जब बात आश्टोजी ने थोड़ी सी राजनती के दी एक बता दो उन्होंने का रोमिला था पर बहुत बड़ी इतिहासकार है जिनका वो वीडियो आपने देखा होगा इन्होंने कहा जब युदिष्ठीर को राज्य समहलने के लिए कहा जा रहा था तो उसके मन मे भाव आया कि नहीं मैं राज्य नहीं समालना चाहूंगा रिनन्सियेशन वद इंस्पाइड बाई अशोका मतलब जो युदिष्ठीर का इंस्पिरेशन अशोका से लेने की बात करते हों वो किते महान इतिहासकार होंगे सब समझा और आज तो बहुत सारे लिट्रेशर कहना चाहता हूं जाके पढ़िए मित्रोकिन्स आर्काइव के जी बी एंड वर्ड पार टू जाके पढ़िए यूरी बैजमनेव जो के जी बी का जासूस था भारत में रहता था उसका डिटेल पढ़िए आइडियोलोजिकल सबवर्जन सब आपको क्लियर हो जाएगा कि य अब आज की विशेव के उपर आते हैं अशुतोर जी ने कहा कि थे ही नहीं आपकी होने ही नहीं मैं आनेक बात करहा हूं जबिनों राजनियतिक कहा ठीक है मुगलों का इतिहास पढ़ाया जाए ये इंडिया गेट के चारो तरह मुगलों के नाम पे क्यों है बाई सड़के बाबर रोड अकबर रोड हमान्यू रोड चाजा रोड चात्रपत शिवाजी के महाराज पर है कोई लूटियन जोन में बताइए मान सिंग रोड है महाराणा परताब नहीं है लूटियन जोन में क्यों हो अच्छा जिस बाइक जिकर कर रहे हैं सुदाशु जी मुझे लग आप जिस रोड कर जिकर कर रहे थे हुमायू रोड है दिल्ली में समीर एक एक करके हम वो सड़के भी दिखा रहे हैं जिसका जिकर अभी सुदाशु जी कर रहे थे यह हुमायू रोड शाजाहा रोड अकबर रोड बाबर रोड यह सारी जो सड़के हैं वो दिल्ली में है आश्यतोष जी कुछ आप बोला चाहते है, समीर, कम से कम मैं सुधानसु जी की सिमानदारी को मान लिया कि संग की परंपरा में कोई बड़ा इतिहास कर रहे है, मान लिया इनोंने, नहीं बनाया, अरे भाई, जब सावरकार लिख सकते थे, आप को नहीं लिख सकते थे, 1925-1925 सिले के 1947 तक तो कंग्रेस को साशन नहीं था ना, लिख के दिखाते हैं ना कम सकत, दूसरी बात, 6 साल अटल बहरी वाजपई का शासन था, 9 साल नरेद्मोधी का शासन था, क्यों नहीं नाम हटाये आपने सारे, हटाईए ना, एक, अरे, आपके समय में औरंग जेब के नाम नहीं, वो लिख कर मोटा पथना लिख के चले जाते हैं, लोग उसको पढ़ते हैं, उसका अधार में विमर्श का, दिक्कत क्या है, जो इतना ज़्यादा टैलेंट डेफिसिट असंग परिवार के अंदर है, कि वो इतिहास लिखे नहीं सकते, मैं गैरंटी के साथ करता हू कि ग्लोबली रिकागनाईज एकेडमिक वर्ड में रिकागनाईज हिस्टी नहीं लिख सकते हैं, अगर हो सकता, तो सौ साल के अंदर इतिहास लिख देते, तो कि प्राबलम क्या है, प्राबलम प्राबलम बहुत सीधी सी है, कि जहां पढ़ने लिखने की बात होगी, तो ए स्टीटे नहीं है, इसलिए आज हिंदुस्तान के अंदर हर जगाव वाए सब देसे को खरश किया है, जी जी इसका जवाब देना चाहरे है, हलाकि मैं प्रोफेसर वाश्टे के पास जाना चाहरा था, लेकिन सुदान चुप देदी है, वो ये कह रहे है कि विचार धारा है जो कि थोपने की कोशिश की जारी करता हूँ कोट की प्रोसीडिंग जी ती राम जन भूमी का विश्य जब आया और वो लखनव बेंच अप इलहाबाद हाई कोट में था तो दोनों पक्षों से गहागे अपने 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 इतिहास का ले के आईएगा हमारी तरफ से गए स्रिवास्तो थे एसपी गुपता थे ग्रोवर साहब थे डॉक्र देवें सुरूप थे दो को तो मैं परसनली जानता हूं इनकी तरफ से वही सब जेन्यू ब्रांट गये थे जिसमें आरिश शर्मा जी थे सूरज बान थे रोमिला था पर थे मगर वो अपने रिप्रिजें विशह उन्होंने कहा जी आर्केलोजी हमारा विशह नहीं अब आगे की मज़ेदार बात देखिए दो सारे डॉकुमेंट दो ही लैंग्वेजेज में थे फार्सी में और संस्कृत में यह जितने बाबरी मस्जिद की तरफ से तथा कथित लेफ्टिस्ट गए थे इन्होंन मैंने कोट की प्रोसीडिंग कोट चीक है एक समीर जिसने किसी वैदिक गुरुकुल में जाकर संस्कृत पढ़ी हो और तब संस्कृत के ओपर कमेंट किया हो जैसे आई-ई-टी में जाकर बड़ी दिल्चस बैचारी जंग यहां पर चल रही है और दोनों तरफ से एक दूस करनी है कि आप यह कहते हैं कि हमारे फला इतिहासकार ने जो संग से जुड़ी है इतनी मोटी किताब लिखी जिसको दुनिया रिकनाइज करती अब आप विपन चंदरा को केम पनिकर को सतीश चंदरा को दुनिया वर्ड के यही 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 दक्षर पंतियों की दिकत है लेखन है यही नहीं इतिहासकार है नहीं और उनका अकेडमिक्स है नहीं वह सिर्फ ठीक है ठीक है ठीक है आप यह बहुत बड़ा चैलेंश दे रहे हैं और उसके जवाब में सुदानशु जी ने अपने तर्क दिये लेकिन मुगल बादशाहों का संपूर इतिहास ठीक है सर ठीक है जो इस वक्त आप देख सकते हैं बाबर जन्मस्तान उजबेकिस्तान 1526 से 1530 बाबर से शुरुवात करते हैं इसके बाद हुमायू जन्मस्तान अफगानिस्तान 1530 से 40 और 55 से 56 यह है उसका शासनकाल इसके बाद आप आजाईए अकबर सिंध जो कि अब पाकिस्तान का हिस्स आए 1556 से 1605 शासनकाल रहा इसके बाद जहागीर जन्मस्तान भारत मगल शासक लेकिन जन्मस्तान भारत सरजमीने हिंदुस्तान 1605 से 1627 तक शासन किया इसके बाद शाजहां लाहूर जो कि अब पाकिस्तान में 1627-1658 ये शाजहां का शासनकाल था इसके बाद औरंग्जेब जन्मस्थान कहा भारत हिंदुस्तान 1658-1707 तक औरंग्जेब का शासनकाल रहा और इसके बाद बहादुर्शाद जफर जिनका जन्मस्थान भारत और उन्होंने आखरी सासे भी यहीं लिए 1837-1857 और अंग्रेजों के खिलाफ जो जन्ग लड़ी गई बहादुर्शाद जफर की तरफ से उसके किसे हम बच्पन से सुनते आएं हैं लेकिन सवाल ये है कि क्या सभी को एक तराजू में तौल देना ठीक होगा इस सवाल के जवाब के लिए मैं शुदान्शु जी आपके पास आऊंगा और इधर बैटे अपने खास मेमानों के पास आऊंगा लेकिन प्रोफेसर वाशने एक बहुत संगीन आरोप लग रहा है और वो आरोप ये है कि जो वामपंथी इतिहासकार थे उन्होंने घलत इतिहास गढ़ने की कोशिश की हमारे बच्चों को गलत इतिहास पढ़ने की कोशिश की ये आरोप जो है इस पर आपका जवाब क्या है क्या वाकई ऐसा हुआ है तथ्यों को तोड़ मरोड कर पेश किया गया है क्या जिससे अब सुधारा जा रहा है समीर जी देखिए सीधी साथी बात है मैं आपकी बात से या जो शुदानशी जी ने इन्होंने जो आरोप लगाए वो गलत है मैं आपको उसको सिलसिले वार धंग से बताता हूं पहली बात पर इनके इतिहास के ग्यान को देख लीजे ये कहते हैं कि साहब भारत एक मात रह जो प्रहस्तोरिक या प्रग्यातियासिक समय से चल दी है मैं यह जानना चाहता हूं मैंसो पटामिया क्या थी नील लदी की सब्वदा क्या थी अरे सुनिये अना तोलिया सब्वदा तुर्की क्या थी हिटियन्स कॉन थे बताइए ना अशी आपके बीच में नी बोला था इतियास किसे कानी नहीं होते हैं इतियास को लेने के लिए मूँ सांटी पीप्रस्यान आती है और झाली नहीं नहीं आती है अगर अधु झाहने सब्सक्रांट बता है और कुछा पुछा थी यूकार इसलिए नहीं बोला ना उनको आती थी और जो प्रॉफरसर आर्जी टाकरत कि वह रोगस्ट है'Mे उन्हें पाली आती है। और पर्रफ्रम सुरज मांगा ए उनको भी रचौकत हम यह व्लटनाओывать का गए जो तो बैसमें लोगा स्जनलुद कई थी। जल्दी मत किज़ें आप बाइस में बोलिए बोलिये रूटे एक आसकी इनकी योजना सुनिये आजानी के बाद से आज तक यह नोंने विदेशियों ने लिखाई इसाच लोमिला था पर विदेशी है आरश शर्मा विदेशी है डिया विदेशी है यह प्रफिसर कहते बिपं जना विदेशी है तसी चन्दा विदेशी है अरे बहुत यारे यह चाहते ही नहीं कि इनकी योजना है इंदी अगर यह सब दिखाना पड़ेगा प्रफिसर जार क्रोट रुपे शेल कंपड़ी इसके भी दिखाने पाई है यह उसको ज़न दिक्रा रहे है अब सुलिए इसके बताएंगे अब जिन बातों का आपने जिकर किया उसी का एक जवाब लेगे एक मिलट जितने भी रापे लिखे गए है अगर आप मुगल को न हिस्ट्री के प्रोफेसर ने बहुत जो तर्क हैं इस मामले से जुड़े वो सामने रखे हैं इसलिए एक और हिस्ट्री के प्रोफेसर से इसका जवाब लेंगे वेदवरत तिवारी जी हमारे साथ मौजूद है हिस्ट्री के प्रोफेसर हैं दिल्ली विश्विद्याले में तिवारी जी अगर एक पूरे चैप्टर को इजिए तोड़ा थोड़ा आप लोग पानी पिलीजे तोड़ा दूसरे को भी मौका मिले अपनी बात रखने का वेदरत तिवारी जी बताईए अगर पूरे चैप्टर कोई हटा दिया जाएगा वो कैसे रूल करते थे प्र उन से घलतियां क्या होंगी अतीत में इतिहास में यह पता ही नहीं चलेगा तो उन से कैसे चैबेट बजा अब जेत वेद्रजी और बहुत शांदा डिवेट है अश्टो जी ने आरूप लगाया कि संग का या भारत में इतिहास लिखने की परंपरा ही नहीं थी सावरकर को मान रहा है उसके लिए थैंक्यू आपने अक्नॉलेच किया संग के भारत में इतिहास लेखने की परंपरा है संग से कोई लेना देना नहीं हो सावरकर का जिक्र करेंगों सावरकर कहते हैं कि जो संग ठन गाय को प्रतीक पुरुष बनाने के कोशिश करता है वो क्या संबता के बारे वो कहते हैं कि शेर होना चाहिए हमारा बहुत है कि भारत का इतिहास लिखने के लिए हमारे लोग बचे ही कहा थे हम लगातार उपनिवेश्वाद में रहे और जब अंग्रेजों का शाशना तो जेम्स मिल ने इतिहास लिखा वही भारत में इस पढ़के आते थे और वही इतिहास यहां पर बच्चों को पढ़ा आज नहीं है सर यहीं पढ़ा रहे हैं इस सामने सरकार ने और अग्जेब का पूरा चिता खोल गर राए जाता है नहीं हैं वीजे नगर इंपायर पूरी बढ़ाई जाती है वीजे लगर इंपायर तो आप पढ़ाएंगे जिसने भार्तियों मुहदिन में राज किया उसी तरह से मुखलो नहीं किया वो नहीं बढ़ाएंगे तो सबने करें पताने हैं सरी 50 से कोड वार के बाद से आप लोगों ने हिंदुस्तान ही लए लगबुक उस्वेइश्जिव कोई लोग नहीं रहा अब दुनिया के सारे का अगडेडियोग नहीं हो हिसे किसी पर नहीं दए हैं भी प 3 आप आप सभी आप सभी से एक मिनट आप सभी से इलतिजा है कि आप लोग एक साथ मत बोलें दर्शक जो है वो बहुत ध्यान से करोडों दर्शक इस डिबेट को देख रहे होंगे और इस मुद्दे को लेकर जबरदस वैचारिक जंग छिड़ी हुई है हर कोई अपने विचार रखना चाहता है इसलिए दोनों तरफ के ज जिनका दम भारत में ही निकला उनसे किस बात की दुश्मनी वो बेड़ा गरक हुआ है मैं समझता हूं वो हुआ इस देश की आजादी के बाद जो पहले पांच शिक्षा मंत्रियों की नीती थी मैं डारेक्ट बात करता हूं उनकी नीतियां अब मैं ये उनको वर्गों में यहां मजभ में डिवाइड नहीं करना चाहता पर उनकी नीतिया वामपंथियों की और सबसे बड़ी हमारी जो सरकार थी कॉंग्रेस की इनकी नीतियों ने इतिहास को एक पर्टिकुलर कंपार्टमेंट में बन करके रग दिया वो इतिहास इनका इतिहास शुरू मुगलों से होता है या चलतनत से होता है और खतम भी मुगलों पे होता है उसके अलावा कोई परस्टेल जंग नहीं है विचारों के चारों को वैदर होगा एक नहीं नहीं है इसलिए इनको इतना आक्रोश आ रहा है कि बोलने नहीं दे रहे कि इंडिया ब्रांच है कोई जाके चेक करें इनकी पार्टी का नाव है कंभी पार्टी रास्ती कॉंग्रेस तो नहीं है और यह अडानी तक आ गए इस बनाने पर आ गए दोनों का व्यू देख लिए बहुत इंट्रेस्टिंग फैक्ट है वो अपने दर्शकों के सामदे रख दे जंगल बुक में मोगली नाम कैसे आया यह बहुत इंट्रेस्टिंग बहुत दिल्चस्प है देखिए जरा, शासन काल का प्रमारिक इतिहास माना जाता है, जंगल बुक में मोगली नाम कैसे आया, शोला से सत्रवी शताब्दियों में मोगल शब्द का बार बार इस्तेमाल हुआ, कौन सा शब्द इस्तेमाल होता था, मोगल, इसके बाद रोडियार्ट किपलिंग की जंगल बुक में मोगली नाम भी मोगल से आया, और ये पढ़ाया जा रहा था, लेकिन अब नहीं पढ़ाया जाएगा, भाई मोगलों से दिक्कत है, सुधानशु जी ये समझ में आता है, मोगली से भी दिक्कत है, ऐसके एक रड़े कहां से आया, पाइज ने काम किया वो मोगली पर पोलते वारे के शाह को पूछा ना बहुत शाह पे लोग कहते हैं बताता हूं कहा चाहिए शिवा जी के सामराज के लिए राकी हिंदुवानी हिंदुवान का तिरा को इस पुराने रांगों नहीं सुनी है शाही के सबुत शिवाराज संसीर तेरी दिली दलताब के जिवान राक्राद नहीं है इंदुवान पाद शाही आया अगर आपके जिवान पे शाह मसा है एक खबर लेनी है अपने दर्शकों के लिए आयोध्या के मणी राम दास शावनी के महंत कमल नहीं दास का कहना है कि राम राज तब ही आएगा जब इतिहास से मुगलों को हटाया जाएगा ये उन्होंने का है सुनिए जरा बात तो राम राज अगर लाना है राम राज रादें के लिए जिस विधा के द्वारा जिस सम्विधान के द्वारा जन संख्या की भी समता बढ़ती जा रही है राष्ट की रक्षा करना हमारा पुनीत कर्तब्य होता है उस विधा को उस कानुन को हटाना चाहिए और हटा करके समता समरस्ता अस्थापित करना चाहिए तो सुधानशु जी ये क्या प्लैंड वे में सारी चीजें हो रही है और ये आपकी सरकार का एक मुख्य अजेंडा है क्या मुगलों को हटाया जाना और इतिहास में बदलाव करना अगर ऐसा है तो फिर ये क्यूं बताया नहीं जा रहा है कि सरकार ये चाहती है इसलिए हम ये कर रहे है फिर ये क्यों कहा जा रहा है कि भाई कोविट था पाठे करम कम करना था ताकि मुझकिल सवाल जो है वो चात्रों को तयार ना करने पड़े इसलिए हमने ये बदलाव कि जब कम करना हो था तो फाल्तू की चीज़ हटाई जाती है ना तो मैं ये कह रहा हूँ सुनिये बढ़ हाँ बिल्कुल बता रहा हूँ बता रहा हूँ मुझे लगता है कि देख रहा हूँ पूरा बात को ने दीजिए सब क्या तरीका है रास्टी प्रवक्ता करें मुगलों की उत्पती बाबर के बंच से मानी जाती है जिसकी मां मंगोल और बाप उजबेक था टोटल फॉरेनर कनेक्शन और आज के मुसल्मानों से खामखा में जोडने कोशिच करते हैं आज जीनोम सीकेंसिंग का दौर आ गया है चुनवती से कहता हूँ भारत के किसी मुसल्मान का उजबेक और मंगोल डियने से कोई कनेक्शन नहीं है मगर मैं चुप हाल तू कह रहा हूँ क्योंकि बता ये कि जिस प्रकार से आप उसको पढ़ाने का प्रयास करते दुनिया में एक देश बतायी है जो अपने फॉरेन इंवेडर का इतिहास लोरिपाई पड़ा टाथा बताए आप जूनोमती से बताईए थाप अपने अपने बताईए हम तो अपने महां जाने हैं शुप ह हम ने जोटेंगे आप माफी मांगे हम तो जेलों में रहें आप माफी मांगे तरहें तो लाव पर हुई है दो बाते हैं धू बाते हैं यह है यह चाहिं पर हुई है पुरी है मुगलफाल तू थे मुगलो को महान किस ने बनाया सर एक मिनट मुगलो को महान किस ने बनाया ये सवाल जहन में आपके भी आ रहा होगा एंसी आटी की किताबों पर जो रिसर्च हुई है सर एक मिनट अकबर का जिक्र संतानवे बार 97 टाइंज शाजहां का जिक्र 30 बार और अंजेप का भी जिक्र 30 बार और छटरपती शिवाजी महाराज का जिक्र सिर्फ आठ बार हैरत होगी आपको ये सुनकर महाराना प्रताप तो आपका जिक्र सिर्फ एक दो बार ये भी हकीकत है सर ये भी हकीकत है अब इस पर इस पर आप क्या कहेंगे जिए आप बोल दमायकर आप अश्यतों बहुत पूर्ण बात क्या है मैं तो कहता हूँ मोधी सरकार से भारती जन्ता पार्टी से कि 1526 से लेकर 1707 और 1857 कि इतिहास को से लिए बस हटा दीजी सरकार आपकी है क्योंकि भारती जन्ता पार्टी के रास्ट्रिय प्रवक्ता पढ़े लिखे सुधान शुत्रिवेदी ये कहते हैं ये फाल्तु है जो चीज फाल्तु है वो इतिहास का हिस्सा नहीं होना चाहिए मैं कहता हूँ कि आप आप अर्चे दुसरा क्या है मौहमद गजनवी जब से आया है जी आप आप जब से ब्रिटिश आ गया है वो पूरा इतिहास बच्चों की किताब से अटा दीजिए पर उस दौर का इतिहा अटल भारत के तिहास को सुक्सो रखिए इसमें कहात मैं तो आपके साथ हूं आप 16 साल हो गए अटल भारी वाजपी ने 6 साल पधान मंतरी थे नौ साल से नरिंद मोदी जी जी क्यों नहीं हटा रहे हैं आप इसलिए नहीं हटा रहे हैं क्योंकि आपको गांधी जी से दिक्कत है यह वो संस्था है जो गांधी वद कहा करती थी 1962 तक उसके बाद गांधी से नहीं लड़ पाए तो प्रात इसम्रणिये कर दिया सुदान सवाहर क्या सबस्कि में सब्सक्राइडा मोटाइब जो Propfer तो चिट्छिन की गोलवर्टिस में का लिए अपकी नफ्रत पी पिचाधारा ने रानी जी का लिए ठीक है ठीक है सदार पटे लगा अपनों मुझ छुपाने के लायक लिए अगर मैं बताओ सुवासत बहुत संग के बारे में क्या का है ठीक है ठीक है अप्छ गलतियां देखिए हम इतिहास को उसी नजर से देखना चाहते हैं जैसा राष्ट हम बनाना चाहते हैं तो इतिहास से हम जिन चीजों को डिलीट करने की कोशिश कर रहे हैं बास्त में उनको डिलीट नहीं कर सकते हैं लेकिन हम वैसा राष्ट बनाना चाहते हैं आप अपने बच्चों क को अगर यह बताना चाहें कि हमारे पड़ोसी यह कौन क्यों है हमारे ऐसे सामाजिक संबंद क्यों है इसके लिए हमें इतिहास में जाना होगा और हम इतिहास को संपूनता में दिखा करके उनको यह बात समझा सकते हैं और मैं समझता हूं कि भारत के पास खूबी है मैंने बच्चों को बताएं कि कौन सा शाशक आया उसका बैभार कैसा था उसकी खामिया क्या थी उसकी खूबिया क्या थी हमें इसको संपूनता में लिखना होगा और संपूनता में आने वाली पीडियों को बताना होगा कोई हिससे को हम इतिहास से हटाएंगे तो हम अपने आने काम किए शाजाने काम अच्छे किए लेकिन ऊरंगे बड़ा कुरूर शा सकता हूं उसने पर ने दुन धाए इन सब्से बीलकर हम भारत बनाएं ने सबसे मिलकर हम सब के बारे में बताएं बताओं इतिहास की बहुत सारी चीजें जिन तरफ अब ध्यान देना चाहिए हम मुगल और हिंदू के बीच की लड़ाई रहे हैं अभी समा इस देश के बहुत सारे लोग जिनका इतियास नहीं लिखा गया लेकिन जो अच्छे काम भी मुगलों ने किये वह अपने स्वार्थ के लिए कि आप मुझे बढ़ाईए तो से मुझे लगता है मुगलों से थोड़ा सा आगे निकल कर अब राश्पिता महत्मा गांधी पर भी बात कर ली जाए क्योंकि यह भी एक बड़ा मुटा है क्योंकि मैं देख रहा हूँ हमारी तरह से कोई बोलता सब लोग डीस्टप करने लगता है तो बोल रहे ते किसी ने अप बोल रहे थे और बोलिए तब भी में डग से होगी और इंकी एक एक बाद देने का पूरा मुख्रम देगा लेका लेकिन देख रहा हूं ना रहा हूं इन लों से नहीं बच्चों पूछिए सिर्राय एकबर का नाम किसने सुनाएं दावे से कहता हूं दस में नौ को पता ही नहीं सिर्राय चीव कहते हैं मैं कहना चाहता हूं उसकी शुरुआत कहां से होती है दाराशिको जो औरंगजेप का बड़ा भाई उसने किताब लिखी मजुमल बहरीन इसका रत होता है दो समुनरों का मिलन उसने इसलाम और हिंदू धर्म के बारे में बहुत सी अच्छी बाते लिखी उस उसने उपनिशिदों को पढ़ा उपनिशिदों का फार्सी में अनुवात कराया और उसका नाम रखा सिर्र अक्मर यानि वर्ट्स ऑफ गोड़ उसे इतिहास की जन्रल किताबों में नहीं सीरे जिसने इतिहास विश्यक गरूप में नहीं पढ़ रहा उसे नहीं पता दार किसी को नहीं पता होगा ठीक है आप बोलिए क्यों नहीं दार शिकों को पुड़ाया एक मिनट अब आप बोले आशे तो 16 साल सरकार में रहे हां क्यों नहीं पढ़ा है आपने सेल्बस्व क्यों नहीं डाना है 16 साल रहे है अचल जी की 6 साल की सरकार थे मैं तो यहीं तो सवाल कर रहा हूं कि भाई लेफ्ट इस्टों ने गर इतिहास का बंटाधार किया आप पढ़ाईए आप मुगलों के इतिहास को हिगनुस्तान के इतिहास से बाहर कर दीजिए क्योंकि उफालतू है आप यह काम क् मैं बहुत चोटा सवाल कर रहा हूं मैंने का बाई जो जो पहले की इतिहास पर नहीं पढ़ाया गया था आप उसको डालिए ना डंके की चोट पर डालिए आप कहिए कि मुगलों का इतिहास इंदुस्तान के बच्चों को नहीं पढ़ा जाए फालतू हटा दीजिए आप यह नहीं कर रहा है हमाई nights he 303 में आपके Member of Parliament है आपके हिम्मत नहीं हटाने की इसलिए आप इस तरीके की बाते हैं है हिम्मत है हिम्मत तो आप मुगलों के इतिहास को भारत के दिखाएए एच दिन के अंदर करिए का नहीं कर सकते हैं सुदांशो जी आप 30 सिकंड में जवाब देता है इन्होंने की सड़क हटाई थी तो कॉंग्रेस से ले क्या माद भी पार्टी रख्याए चाटीटों के जाके क्यों और रंग जाओ नाम किसका रखा कराम का मैं पूछना जाता हूँ डॉक्तर कराम के नमाजे दनाएदा में गया हूँ और कोई शक्रेश बताईए बताईए कोई आप से लाइन में देखिये मैं कहना चाहता हूँ डॉक्तर कर नाम रखा गया चाती पीटे की कलाम साथ का नाम नहीं होना चाहिए वीर अब्दुलहमीद की शाहदत की 85 वर्श अटल जी की सब्कार में मिला 20001 पे चो नहीं मिला इनके जमने में अब मैं कुछा जाता हूँ भारत की सेना का पहला गैलेंट्री वाड़ में ब्रिगेडे मुहमद उस्पान के खर पे कोई क्या हूँ यह इस्वाबा तुगलत और अंजे उन्हों ने देश को पुसमानों क खामोश अक्तियार करने वाले लोगों तो मैं एक ही बात कहता हूँ मुगलों का इतिहास कन नरेंद मुदी जी संसद में प्रस्ता पात करने हैं हिम्मत तो करके दिखाईए सर मुगलों को बहुत फुटेज मिल गई अब बात हम कर लेते हैं इस देश के सबसे बड़े सेकुलर नेता राश्पिता की राश्पिता महात्मा गांदी की बात कर लेते हैं क्योंकि मैं देख रहा था जब मुगलों पर भी बात हो रही थी तो महात्मा गांदी से थोड़ा इधर तवज्जो दें थोड़ा इधर तवज्जो दें कक्षा बार्वी क्लास किताब राजनेतिक विज्ञान चैप्टर महात्मा गांधी का त्याग महात्मा गांधी का त्याग अब क्या निकाला गया है सर एक मिनट क्या निकाला गया है out of syllabus क्या किया गया है महात्मा गांधी की हिंदू-Muslim एकता की द्रिन कोशिश ने हिंदू-चरम-पंतियों को उकसाया कि उन्होंने गांधी जी की हत्या के कई प्रयास किये यह हटा दिया गया गांधी जी उन लोगों को विशेश रूप से नापसंद थे जो चाहते थे कि हिंदू बदला लें यह हटा दिया गया या जो चाहते थे कि भारत हिंदू के लिए एक देश बने ठीक वैसे ही जैसे पाकिस्तान मुसल्मानों के लिए था ये पहले पढ़ाया जाता था लेकिन अब इसे सिलिबस से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है अभी नातुराम गोट से कभी जिक्र हुआ गोट से पर क्या हटाया गया है ये देखिए गोट से पुने का इंदू अखबार का संपादक था ये भाशा लिखी थी आत्म समर्पन करने वाला हत्यारे का नाम नातुराम गोट से था अब ये लिखा गया है तो कुल मिलाकर जो बदलाफ किये गए हैं वो हमने आपके सामने रख दिये और मैंने अन्सी आर्टी के डारेक्टर डीपी सकलानी से ये सवाल पूछा था कि नातुराम गोट से गांधी जी का हत्यारा था उसका आरेसेस से असोसियेशन था और गांधी जी की हत्या के बाद आरेसेस को बैंड किया गया था मतलब ये आरोप लगा कर कि उसका RSS Association था, क्या अब भी ये पढ़ाया जाएगा, इस सवाल पर उनका जवाब भी आपको सुनाते हैं, पहले वो सुन लिजे जो एक्सपर्ट कि और तो हट गिया है जो हट गया उसको जो पर आब सब्सक्राइब करा जाएगा डूबारा अगर वह एक्सपर्ट कन अटाना है तो हट गई एगा लेह पढ़ेंगे कोई जरूर है किताब में सब चीज पढ़ानी है छोटे बच्चों को जिसको पढ़ना है अलग से पढ़ सकता है बहुत सारा लिटरेचर है बेले बुले जानने का सोर्स क्या ये किताब ही है क्या इतियास से कौन अटा सकता है और बड़े लिवूल पर पढ़ देंगे तो देखिए कुल बिलाकर RSS को लेकर जो बात कही गई थी RSS BAN को लेकर जो बात कही गई थी अब वो सेलेबस का हिस्सा नहीं है यानि गांधी जी की हत्या के बाद का जो कालखंड था उससे जुड़ी कई घटनाएं और उनका तसकरा जो था वो अब हटा दिया गया है सुदान्शु जी इसके पीछे क्या रीजन है जब हम यह नहीं बताएंगे कि गांधी जी की हत्या के बाद किस पर आरोप लगे RSS को क्यों बैन किया गया और फिर बैन हटाया भी गया अठारा महीने तक बैन था लेकिन उसके बाद हटाया गया जब हम यहीं नहीं बताएंगे कि RSS को बैन किया गया था तो फिर यह कैसे बताएंगे कि बैन हटाया गया देखिए यहां पर मैं बहुत इमानदारी से कहता हूं किसी भी विशय को आप किस रूप में प्रस्तुत कर रहे हैं जी कि नातूराम गोट से हिंदू था और ब्राह्मन था यह कहने का मतलब है इसका मतलब तो यह कौन सी नीती है मुझे याद है वो तो हमारी मेमोरी की बात है 31 अक्टूबर 1984 इंद्रा जी की हत्या के बाद अकबारों में लिखा था दो सिक अंगरक्षकों ने हत पुलिस ने का तीन गोली मारी गई तीसरी गोली किस की थी भाई और वहां पर दो और अकबार थे जिनकों की यह लोग बहुत इंपोर्टेंस मानते हैं संयोग से एक विदेशी और एक भारती था हिंदू और नियोर्क टाइम दोनों के पत्रकारों ने लिखा चार गोलिया तो मुझे ऐसा लगता है अब इसका मतलब यह निकाप चिला की मुझे दबा सकते हैं जूट मामला सुप्रीम कोट से रिजक्ट हो चुट अरे सुप्रीम कोट में रिजक्ट हो चुका है जो लोग मानते थे भारत हिंदू धर्म के लोगों का देश होना चाहिए और भारत को बदला लेना चाहिए वो लोग मोहंदास करमचंद गांधी को नापसंद करते थे मैं आपसे सीधा सवाल पूछ रहा हूँ कि छात्रों को ये जानने का हक क्या क्यों नहीं है कि महात्मा गांधी जी की हत्या नातू राम गोट से ने की और वो जिन विचारों से प्रेरित था वो विचारधारा करता है लेकि मैं बदा दूँ उसमय के जो प्रस्थितियां थी बहुत सापस्पष्ट थी और जिस तरीके से एंसी आइटी बुक की बुक्स में पहले इस बात को दिया गया लिखा गया कि एक एक्स्रेमिस ब्राह्मन के द्वारा किया गया यह कोई मतलब नहीं होता यह इंकाय तो नहीं कर रहा है कि जो हत्याकांट हुआ था लेकिन उसके पीछे की जो बाते हैं वो सामने लोगों के आने चाहिए मेरा यह मानना है कि जिस तरीके का पहले नातुराम गोटसे के बारे में था उसको वहां पर करेक्शन किया गया एक दूसरे जवाब में देना च जो अगरी थे और मॉक्रसन माकनलाल थे रिडाइटिंग की गई और 2004 में पप्लिश हो करके पुब्लिक डोमेन में आई और जैसे 2005 में अगर सरकार आई और तुरंदी उनस किताब को बैं करके उस च्राफ कर दिया और दुबारा उस किताब को नई किताब चपी गई आपकर दस साल के लिए है दोजार बीस में दुबारा से एंस एफ आया है उसके बाद के एक साइज है तो इसमें रेपिटेशन को खतम करने के बात की गई यह मुगल का इतिहास को खताया नहीं गया है सर जो पॉजिशन ऑलड़ी पढ़ाय जा रहे हैं सेवन्त में भी है ट्वेल् सुदान्शु जी इस वक्त हमारे साथ क्योंकि मौजूद है जल्दी से दिखा लेते हैं कि RSS को लेकर क्या कहा गया था और अब RSS को लेकर क्या ऐसी चीजें हैं जो हटा दी गई है उसकी एक डीटेल आपको दे देते हैं फिर जल्दी से सुदान्शु जी का रूख यह वो किताब है जिसके कुछ चैप्टर्स हटाए गए गांधी जी कि मृत्यु का देश में सामप्रदाइक स्थिती पर बड़ा असर हुआ इसे आउट अफ सलेबस कर दिया गया भारत सरकार ने सामप्रदाइक नफरत पहलाने वाले संगटनों पर नकेल कसी यह अब नही क्या है और देखें जाओ पुछे का डिर्गा रैसे के जी पर नगा था यह निए पुछे में वह तो इतिहास है वह तो लगा तीम बर लगा था कि नहीं यह बताएं यह तीन तीन बात यह अजिए तालीज भी पच्छतर में भी बाननबे में तो तीस दिन में प्रूवन कर लगाया था अब देखिए सर्दार पटेल ने लगाया था भाई वो मान तो रहे हैं जल्दी से सर्दार पटेल ने बैन लगाया सर्दार पटेल ने बैन हटाया उससे हमें कोई फरक नहीं मांगी हमने सर्दार पटेल ने देश के लिए काम किया था कांग्रेस की कारेश समीत में 1991 पहले सर्दार पटेल की फोटो तो दिखाईएगा पिछले पिछले सालों में नहीं नहीं अगर घलती साबित हो जाती तो बैन नहीं हटता बिलकुल बहुत सारे लोग हैं बहुत सारे लोग हैं जब संसत पर हमला हुआ यह पर इस रूब में आजा चलिए हम लखने को तैयार है आप कहिए कि यह महरू सरकार के पूरवाग्रे के कारण उन्होंने लगाया और वह उनकी गलती सिद्धुई इसलिए हटाया दिखवाएंगे तैयार है तो यही है ना शुरूए शुरूए शु तत्थी यह है कि कोड में और एक तत्थी क्या है गलत है क्या है जब गांधी जी कहत्या हुई उसके बरहंदू महासभा सावर को गरफतार किया गया और यहीं नहीं शामा प्रसाद मुखर जी ने सर्दार पडल को चिठी लिखी कि आप पूरवाग्रा से ग्रसित होकर इसक घरना पड़ेगा और अपनेलगारा और कैसे कैसे बाइन हटा कहा गया भारत के संविधान को मानना पडहेगा एक करना पड़ेगा और अपना संविधान लिखना पड़ेगा अब गासे कहां रिखानगा ओर जिइंगे फीय जात है अब तो भालत पाइंगे उस आ Perm 你 ऑमी इ कर दो हुआ है कि इनके विरोग थो कुईर नहीं बंते इस लिए इस पर अवां सॉtım सब्सक्राइब करते हैं लेकिन इधर से जिसे जुटाया जा रहा है कहा जा रहा है कि ऐसा तो है ही नहीं तो क्या सुदानशु जी माल लिया जाए जिस भी राजनेतिक विचारधारा वाली सरकार रहेगी वह अपने हिसाब से इतिहास लिखेगी आप लोग भी कर रहे हैं पहले भी यह हुआ यूपिये के दौर में भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई है यह कहना चाहता ह इंदुस्तान प्रफशक्षते हिमाले समारभ किया एंदुस्तान प्रषख्थे देंग्म जब मिम घृता है हिंदुस्तान प्रषख्भृ को भी आता है। करनाधा तो में देखे लोगा सिस्टाइए तो यह पस्ताइए आपट्री फिर्ट इस फिर्ट साफ प्रवाइब था बॉपाल गयों बहुत बहुताइब कर देती है इन्हों ने लिखा था कि बहुत बात की बात करें ना कि वेट 1100-1200 इसी के पाद लिखे लिए आज नहीं लिखे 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 लाए रोगत भारत मिष्ट भरत बिखे लाए में लोगते अग्यां से अधिलुक्त्र देखे सारे जो हैं सारे मुद्वे जो हैं वो एक साथ मिलकर आ रहे हैं एक एक मेराल वैचारिक मन्थन इस मुद्वे पर लगातार जारी रहेगा आप सभी खास मैमानों का बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस डिबेट का हिस्सा बनने के लिए कि दुनिया में एक जेश बताईए जो अपने फॉरेन इंवेंडर का इतिहाद बोरिफाई पार बताईए आप लोग मुझ छुपाने के लाइक ने पर लगों कि अधिया में एक निए तुनिया में पर बताईए यह इस बाद मुगलों के इतिहास को भार्य जाए एक दिन के अंदर ख़िये का आपर का नाम हर हंदुस्तानी जानता जो पंद्रासो सटाइस नाया तीव ने मर गया ठाई साल में उस्यादा जनतादल ने शासन किया इस देश पे जिनके लोगों के नाम नहीं जानते दो जो लोग इतिहास लिखते हैं वो आके स्टूडियो में बोलते नहीं मैं कहना चाहता हूँ डॉक्टर कलाम का नाम रखा गया चाती पीटे की कलाम साथ का नाम नहीं होना चाहिए पुरी पास सुझे कोट की प्रॉक्ति नहीं आगे नहीं नमस्कार आपके साथ मैं हूँ समीर अबाजियां लेफ्ट वर्सेज राइड सेलेबस पर बिग फाइट और ये फाइट लगातार पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कौन है जाहिर है हमारे युवा जो आज देश के कोने कोने में पढ़ रहे हैं किताबों के बीच सिर्ख अपा रहे हैं उनके हाथ में भारत की तकदीर होगी आने वाले वक्त में इसलिए ये जरूरी है कि बच्चे किस राह पर जा रहे हैं क्या पढ़ रहे हैं कोस में क्या जरूरी है और क्या खेर जरूरी है ये बड़ी बहस का मुद्दा बने बहस इसलिए क्योंकि लोकतंत्र की नीव तभी मजबूत होती है जब देश से जुड़े मुद्दो पर चर्चा होती है जब विशे इतने गंभीर हो तो बात करने वाले भी विद्दवान होने चाहिए हमारे साथ इस वक्त तमाम खास मेमानों का बहुत खास मेमानों का पैनल जुड़ चुका है उनसे आपका तारुफ करा दें डॉक्टर सुदानशु तर्वेदी हमारे साथ मौजूद है राज्यसवा सांसद बीजेपी के इसके लावा इतिहास का दिनेश कपूर साथ हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर वेद वरत तिवारी हमारे साथ जोड़ रहे हैं दिल्ली विश्विद्याले में इतिहास विभाग में प्रोफेसर हैं वो हमारे साथ मौजूद है और ये बदलाव के पक्ष में हैं इसके लावा वरिश पत्रकार आशुतोष हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर दिनेश वाशने साथ हमारे साथ मौजूद हैं जो की डेली उनिवस्टी में हिस्ट्री के ही प्रोफेसर हैं प्रोफेसर गंगा साहे मीडा साथ भारतिय chapters का जिने हटा दिया गया है अकबर नामा का जिक्र बार बार हो रहा है इस मामले में जब भी चर्चा हो रही है अकबर नामा में क्या था ये जरा हम आपको बताते हैं history of mankind शासन के पहले 30 साल बुगल शासक अकबर की ये जीवन गाता थी अकबर का शासन शासन के 46 साल और आई इने अकबरी में क्या था अकबर का प्रशासन यानि वो rule कैसे करता था उसका administration कैसा था ये सब कुछ अकबर नामा में जिक्र किया गए लेकिन फिलहाल जल्दी से बिना वक्त गवाए अपने खास मेहमानों का रुक करते हैं जो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं सबसे पह दुनिया के कलोते राश्ट्र हैं जो prehistoric nation only surviving civilization of the ancient world अगर अफसोस कि उस प्राग इतिहासिक राष्ट के इतिहास के बारे में कौन लिखता है विदेशी लिखता है विदेशी में भी कौन लिखता है जो भारत में ज्ञान प्राप्त करने आया उनका इतिहास नहीं जो भारत में लूटने आया उन लूटे रहाँ का इतिहास और मैं बिनमृता से कहता हूँ दुनिया में एक देश बताईए जो कहता हूँ मेरा लिखा इतिहास प्रामानिक नहीं है विदेश का इतिहास प्रामानिक बताईए कोई ब्रिटन में कहता हूँ फ्रेंच ने लिखा वो हम फरक पड़ता है फायान ने लिखा नहीं नहीं उससे कोई मतलब नहीं है आप ने भी कहा ना आईने अकबरी तो पढ़ाओ आईने अकबरी में क्या लिखा है उसने कहा अबुल फजल ने लिखा है कि जब चित्तवड जीता तो अकबर कहता है कि मैंने वो मंदिर जो अलाउत दिन खिल जी के बाद भी बच गए थे हिंदू और जायन मंदिर वो धुस्त किये तीस हजार लोगों की खोपड़ी पे खड़े होके गाजी के उपादी लिए भी पढ़ाई है या तो में बात ये है कि इमानदारी से इतिहास पढ़ाया जाए तो सही है लेकिन अगर आप दिनारpower जेए बढ़े होँस्ते हो तो एक उड़बर के चटर का यह हिस्सा जो है यसे पढ़ने से कैसे महरूम रह सकते हैं खातों ब्रक्टों पता लगना चाहिए कि अकपड़ के क्रेक्तर का इक हिस्सा ये भी था ऑगल He he tips &spray का अश्छर अब आर लोग सरकारों के द्वारा या युद्ध में मैसेकर किये गए युद्ध में सेना कमरना एक अलग बात है पब्लिक ने मैसेकर किये वो है प्रोफेसर आर जी रमल कोई जाके चेक कर सकता आर यू एम एम एल उन्होंने लिखा है कि अब तक उनके एस्टिमेट के साफ से 90 करोड से लेके एक अरब 40 करोड लोग पिछले धाई हजार वर्सों में शासन के द्वारा मारे गए भारत एक मात्र ऐसा देश है जहां तेरवी शताब्दी से पहले कोई मैसेकर नहीं हुआ जिसमें कुछ हजार लोग मारे गए लाक भी नहीं अब बताइए तेरवी शताब्दी के बाद ही भारत में ऐसे करें तो एक फॉरेनर कह रहा बिलकुल अथेंटिक दुनिया भर के तमान देशों से की गई मगर हमारे यहां उल्टा पढ़ाया जा रहा था तो उसको सीधा क जी जल्दी से उल्टा पढ़ाया जाए वहां तक भी ठीट है जूटा पढ़ाया जाए कपोल कल्पित पढ़ाया जाए और जो तंत्र मंत्र जादू टोना जिन किताबों में लिखा है उस तंत्र मंत्र में से एक संटेंस निकाल के उसको सच इस्थापित करके पढ़ाया ज कपोल कल्पित तो यह है कि नाली के पानी से आप गैस निकाल के चाय बना दीजिए, कपोल कल्पित तो यह है कि जब बादल हो तो आप भेज दीजिए एर फोर्स को और वो रडार पकड़नी पाएगा, तिक इस बहस में मुझे दिक्कत इस बारे में नहीं है, जब बीजेपी है कि मैं तो सौ साल से RSS के होने वाला है, एक ग्लोबली रिकागनाइजड संग का इतिहासकार मुझे बता दीजिए, जिसको पूरी दुनिया रिकागनाइज करती हो, आप इतिहास डिलीट कर दिये, कोई दिककत नहीं है, इतिहास लिखिए तो, आप इतिहास लिए, आप कोई बड़ा-बड़ा इतिहासकार पैदा हो पाए, जो लिख पाए, जो हिस्ट्री को हिस्ट्री कर पाए, एक मात इतिहासकार जो बीजेपी, RSS के तो नहीं है, वो है हिंदु महासभा के वह वह वीर सावर कर, आप उनकी किताब पढ़ दिजिए, Six Glorious Box of Indian History, आपको पता च आपके हाँ पढ़ने लिखने की परंपरा है नहीं, कोई बड़ा इतिहासकार है नहीं, इसलिए आप चीजों को डिलीट करना चाथा, आप गांदी वहटाना जाते हैं, इसे क्या विचारों को दोंद आप नहीं मानते हैं, आप करें, वीर सावर कर ने एक पैरलल हिस्ट्र हो जाएंगे, का बात मैं कर रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि इतिहास में विमर्ष होना चाहिए, इतिहास में जंग नहीं होनी चाहिए, आप इतिहास लिखिये, स्थापित करिये, आप इतिहास स्थापित नहीं कर रहे हैं, आप इतिहास को मिटा रहे हैं, आप गांधी के विमर्ष आपको ने रसर नहीं आ रहा है, गांधी जी पर और RSS पर हम आएंगे, आशी जी, लेकिन अभी मुगलों पर मैं चाना चाहिए, संग के पास विमर्ष डाम की कोई चीज है ही नहीं, अगर होती तो सौ सालों के अंदर हिंदुस्तान का इतिहास लिख कर बोलते, ची रखी दिए देखिए मुगल दर्बार का इतिहास, कक्षा वार्वी क्लास की जो पार्टे पॉस्तक है, उसमें वद्नाफ किया गया है, मुगल दर्बार का इतिहास हटाया गया, किताब, ठीम्स OF इंडियन हिस्ट्री पार्ट टो का जिक्र भार हो रहा है चैप्टर कौन सा है किंग्स एंड क्रोनिकल्स दा मुगल कोर्स इसमें मुगल दर्बार को कैसे आपरेट किया जाता था कैसे चलाया जाता था इसका जिक्र है तीस पन्नो को NCRT के ने सिलिबस से हटा दिया गया है बाहर का रास्ता दिखाया गया है अब इसके इसकार अभियानों भवन निर्माणों का इतिहास जो है वो भी हटा दिया गया है तमाम जो भवनों के निर्माण हुए उसका जिक्र हटा दिया गया दर्बार के दृश्यों के माध्यां से मुगलों के इतिहास से जुड़ी जानकारियां हटा दी गई इसके पीछे क्या रीजन हो सकते हैं सुधाइशु जी यह एक बड़ा सवाल जहन में आता है देखिए जब बात आश्टोजी ने थोड़ी सी राज्य नहीं नहीं समालना चाहूंगा जो युधिष्ठीर का इंस्पिरेशन अशोका से लेने की बात करते हों वो कितने महान इतिहासकार होंगे सब समझाओ और आज तो बहुत सारे लिट्रेचर अवेलेबुल हैं यह साट और सतर के दशक में यह जो इन्होंने कहा ना बिल्कु सही बात है बिल्कु सही बात है सं यूरी बैजमनेव जो के जीबी का जासूस था भारत में रहता था उसका डिटेल पढ़िए आइडोलोजिकल सबवर्जन सब आपको क्लियर हो जाएगा कि यह किस प्रक्रिया के तहत हो रहा था वो विशे छोड़ देते हैं आज कि विशेव के उपर आते हैं अशुतोर ज चाजान रोट चात्रबत शिवाजी के महाराज पर है कोई लुटियन जोन में बताईए मान सिंग रोड है महाराणाव परताब नहीं है लुटियन जोन में क्यों अच्छा जिस बात का जिक्र कर रहे हैं सुदाशु जी मुझे लगता है उससे जुड़ी एक लाइन एक ला कर जिक्र कर रहे थे हुमायू रोड है दिल्ली में एक एक करके हम वो सड़कें भी दिखा रहे हैं जिसका जिक्र अभी सुदाशु जी कर रहे थे ये हुमायू रोड शाजाहा रोड अकबर रोड बाबर रोड ये सारी जो सड़कें हैं वो दिल्ली में है आश्यतोर जी उन्हों मान लिया कि संग की परंपरा में कोई बड़ा इतिहास कर रहे हैं, मान लिया इनों नहीं बनाया, अरे भाई, जब सावरकर लिख सकते थे, आपके नहीं लिख सकते थे, 1925-1925-1947 तक तो कॉंग्रेस को साशन नहीं थे ना, लिख के दिखाते हैं ना कम चकल, दूसरी क्यों नहीं हटाए, दिक्कत क्या है, कि आप एक नारेटिब गढ़ने की कोशिश करते हैं, जो लोग इतिहास लिखते हैं, वो आके स्टूडियो में बोलते नहीं, वो लिख कर बोटा पथना लिख के चले जाते हैं, लोग उसको पढ़ते हैं, उसका आधार में बिमर्श क दिक्कत क्या है, जो इतना ज़्यादा टैलेंट डेफिसिट असंग परिवार के अंदर है, कि वो इतिहास लिखे नहीं सकते, मैं गैरंटी के साथ करता हूँ, कि ग्लोबली रेकगनाईज, एकेडमिक वर्ड में रेकगनाईज, हिस्टी नहीं लिख सकते ये लोग, अगर ह संग अंदर क्वेश्चन करने की परवपरा नहीं है, एक चालक अनुवर्फित ऋहाँ है, नेता नमचे को सबारा भand फॉल करते हैं, जो संग चालक के देते हैं, इसलिए अगभाए हिनम करेंगी खुर्फितियं सबास्ग करते है, इसलिया हिंदुस्तान के अंदर हाइशتي मैं करता हूँ कोट की प्रोसीडिंग जी ती राम जन भूमी का विश्य जब आया और वो लखनौ बेंच अप इलहाबाद हाई कोट में था तो दोनों पक्षों से अपने अपने इतिहास का लेकर आईएगा हमारी तरफ से गए डॉक्टर हर्शनायन श्रिवास्तो थे स्पी गुपता थे ग्रोवर साहब थे डॉक्टर देवें सरूप थे दो को तो मैं परसनली जानता हूं इनकी तरफ से वही सब जेन्यू ब्रांट गए ते इसमें आरेश्चरमा जी थे सूरजबान थे रोमिला थापर थे मगर वह अपने रिप्रेजेंटेटिव के थू गए इन्होंने कहा जी आर्केलोजी हमारा विशह नहीं अब आगे कि मज़ेदार बाद देखिए दो सारे डॉकुमेंट दो ही लैंग्मेजेज में थे फार्सी में और संस्कृत में यह जितने बाबरी मस्जीद की तरफ से तथा कथित लेफ्टिस्ट गए थे इन्होंने कोट म एक सारी खुदाई आती है यह तो मैंने कोट की प्रोसीडिंग को और समीर जिसने किसी वैदी गुरुकुल में जाकर संस्कृत पढ़ी हो और तब संस्कृत के ओपर कमिट किया हो जैसे आई इटी में जाकर बड़ी दिल्चस्त बैचारी जंग यहां पर चल रही है और दो दूसरी मान आपने मैं आप यह आप यह कहते हैं कि हमारे फला इतिहासकारने जो संग से जुड़ी हो है इतनी मोटी किताब लिखी जिसको दुनिया रेकनाइस करती है आप प्रोंट में जा रहे हैं दुनिया का रोमिला थापर को विपन चंदरा को केम पनिकर को सतीस चंद इतिहासकार है यह नहीं और उनका अकेडमिक्स है नहीं वो सिर्फ क्वेशनिंग करते हैं ठीक है ठीक है ठीक है आप यह बहुत बड़ा चैलेंज दे रहे हैं और उसके जवाब में सुदान्शु जी ने अपने तर्क दिये लेकिन मुगल बादशाहों का संपूर इतिहास मैं आता हूँ और भी महमाने कुछ पैक्स रखने बहुत ज़्यादा जरूरी है मुगल बादशाहों का संपूर इतिहास बादशाह जन्मस्थान और शासनकाल यह हम आप आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं यह देखिए जो इस वक्त आप देख सकते हैं बाबर जन्मस उजबेकिस्तान 1526 से 1530 बाबर से शुरुवात करते हैं इसके बाद हुमायू जन्मस्थान अफगानिस्तान 1530 से 40 और 55 से 56 यह है उसका शासनकाल इसके बाद आप आप आजाईए अकबर सिंध जो कि अब पाकिस्तान का हिस्सा है 1556 से 1605 शासनकाल रहा इसके बाद जहागी जन्मस्थान भारत मुगल शासक लेकिन जन्मस्थान भारत सरजमीन हिंदुस्तान 1605 से 1627 तक शासन किया इसके बाद शाजहा लाहूर जो कि अब पाकिस्तान में 1627 से 1658 यह शाजहा का शासनकाल था इसके बाद औरंगजेब जन्मस्थान कहा भारत हिंदुस्तान 1658 से 1707 त کے بعد بہادر شاہ زفر جن کا جنمستان بھارت اور انہوں نے آخری سانسے بھی یہیں لیں 1837 سے 1857 اور انگریزوں کے خلاف جو جنگ لڑی گئی بہادر شاہ زفر کی طرف سے اس کے قصے ہم بچپن سے سنتے آئے ہیں لیکن سوال یہ ہے کہ کیا سبھی کو ایک ترازو میں تول دینا ٹھیک ہوگا اس سوال کے جواب کے لیے میں صدانشو جی آپ کے پاس آؤں گا اور ادھر بیٹھے اپنے خاص مہمانوں کے پاس آؤں گا لیکن پروفیسر واشنے ایک بہت سنگین آروپ لگ رہا ہے اور وہ آروپ یہ ہے کہ جو وامپنتھی اتحاس کار تھے انہوں نے غلط اتحاس گڑھنے کی کوشش کی ہمارے بچوں کو غلط اتحاس پڑھانے کی کوشش کی گئی یہ آروپ جو ہے اس پر آپ کا جواب کیا ہے کیا واقعی ایسا ہوا ہے کتھوں کو توڑ مرور کر پیش کیا گیا ہے کیا جسے اپسود ہارا جا رہا ہے سمیر جی دیکھئے سیدھی ساتھی بات ہے میں آپ کی بات سے آج جو شدانشو جی نے انہوں نے جو آروپ لگایا وہ غلط ہے میں آپ کو اس کو سلسلے بار دھنگ سے بتاتا ہوں پہلی بات تو ان کے اتحاس کے گیاں کو دیکھ لیجئے یہ کہتے ہیں کہ ساہب بھارت ایک ماتر ایسی سویلائیجیشن ہے بھارتی سویلائیجیشن جو پری ہسٹوریک ہے یا پہتیا سے پہ پہا گیا تیا سک سمیے سے چل دی ہے بھائی آرے میں یہ جاننا چاہتا ہوں محسو پٹامیا کیا تھی ختم نین لدی کی سب بیتا کیا تھی سنیے آناتولیا سب بیتا ترکی کیا تھی ہیٹین کون تھے بتائیے نا سب ختم ہوتے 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 ہیں اتیاز کس سے کانی نہیں ہوتے اتیاز کو لینے کے لیے مہت سائنٹیویک ٹول ہوتا ہے ہوتے ہیں नहीं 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 पूछा नहीं पूछा नहीं पूछा पूछा इसले मने बोला ना तो उनको आती दी और जो प्रोफेटर आर्जी टागरा नहीं हो गए बार के लौजिस्ट है उन्हें सच्कित आती है उन्हें पाली आती है और जो जल्दी मत किजिए नहीं भाइस में भूलिये भूलिये भूटे एतियास कि इनकी योजना सुन लिए आज आज आदी के बाद से आस तक यह नोंने विदेशियों ने लिखा है इसाथ लो मिला था पर विदेशी है आरस्षरमा विदेशी है डी एंजा विदेशी है यह प्रॉ अगर आप मुगल को नहीं बताएंगे तो मेडिवल इंडिया के राज्य, राज्य का धरम, राज्य की प्रवतीन, विदेशी है प्रवतीन, विदेशी है इस तर्क ने बहुत जो तर्क है इस मामले से जुड़े वो सामने रखे हैं, इसलिए एक और हिस्ट्री के प्रोफेसर से इसका जवाब लेंगे, वेद्वरत तिवारी जी हमारे साथ मौझूद है, हिस्ट्री के प्रोफेसर हैं दिल विदेशी है, वेद्वरत तिवारी जी बताईए, अगर पूरे चैप्टर्स को ही हटा दिया जाएगा, वो कैसे रूल करते थे या फिर उनसे घलतियां क्या होंगी, फूई, अतीत में, इतिहास में, ये पता ही नहीं चलेगा, तो उनसे हम कैसे सीख लेंगे, कैसे आगे इतिहास को तो बचला नहीं चासकता, शीख लेजा से सुन लिजे, और जवाब को सुन लिजे, जवाब को सुन लिजे, बेद्रजी, कई सवाल अभी डिबेंड चल रहा है, बहुत शानदा डिबेंड है, ये अश्चो जी ने आरूप लगाया कि संग का या भारत में इतिह सावरकर कहते हैं कि जो संगठन गाय को अप्रतीक पुरुष बनाने के कोशिश करता है वो क्या संभिता के बारे वो कहते हैं कि शेर होना चाहिए हमारा आपको संग की पुरी बिचादरा जमिन का जाई इसलिए आपने हिंगु महासभा का जिक्र करता है बहुत है कि भारत का इतिहास लिखने के लिए हमारे लोग बचे ही कहा थे हम लगातार उपनिवेश्वाद में रहे और जब अंग्रेजों का शाशना तो जेम्स मिल ने इतिहास लिखा वही भारत में आई-स पढ़के आते थे और वही इतिहास यहां पर बच्चों को पढ़ आज नहीं है सब्सक्राइब आपके सामने है जदना सरकार ने औरंग्जीव का पूरा कच्छा-चिट्टा खोल गए लगाए जाता है काई पर नहीं है बीजे लगार इंपायर पूरी बढ़ाय जाती है बीजे लगार इंपायर तो आप पढ़ाएंगे जिसने भारतियों माधिक ना राज किया उसी तरह से मुखलो ने यहां पढ़ाएं घूर निज्टतान में तुर्ट पढ़ाएंगे पर बहुत ने बाते यह वैचारिक जंग है आप जी वैचारिक नहीं रहा हमेशा से हावी रहे सर 1950 से कोड वार के बाद से आप लोगों ने हिंदुस्तान ही नहीं दुनिया के सारे करोड़ों दर्शक को देख रहे होंगे और इस मुद्दे को लेकर जबरदस वैचारिक जंग चिड़ी हुई है हर कोई अपने विचार रखना चाता है इसलिए दोनों तरफ के जो विचार हैं विरोध के भी और पक्ष के भी वो सामने आ जाएं ये हमारी मनशा है हमारे साथ दिनेश कपूर साब भी मौजूद है दिनेश कपूर साब लेकिन अभी हमने मैंने जो ह मिस्ट्री दिखाई जो तमाम मुगल शास्कों के बारे में बताया उसमें से तमाम तो ऐसे हैं जो भारत में ही पैदा हुए है जिनका दम भारत में ही निकला उनसे किस बात की दुश्मनी बेड़ा गरक हुआ है मैं समझता हूँ वह इस देश की आजादी के बाद जो पहल नीटिया वाम पंथियों की और सबसे बड़ी हमारी सरकार कांग्रेस का इनकी नीतियों ने इतिहास को एक पंपार्ट्मेंट बंकर रख दिया वह इतिहास इनका इतिहास शुरू मुगलों से होता है यहां सल्टनत से होता है और खतम भी मुगलों पे होता है उसके अलावा कोई परस्टेल जंग नहीं है विचारों की जंग हो तो वैतर होगा पर्फेसर नहीं है नहीं है इसलिए इनको इतना आक्रोश हारा है कि बोलने नहीं दे रहे और और की मर्टी नेस्टल की इंडिया प्रांच है इनकी पार्टी के नाम है कंड़ और निर अर। हो फानने पी तो Jac are you कि आरिये ने पर नहीं दोनों का भीू दॉन्दी अप्र पर Mouse रह से ते लुदं सराजने दोनों का एक अगे यह देखिए यह देखिए यह देखिए यह दुच्छी है यत बत्र्च chips अच्छा तो चलती रहेगी लेकिन एक बहुत इंट्रेस्टिंग स्राइट है सवदान इंट्रेस्टिंग फैक्ट है वो अपने दर्शकों के सामदे रख दे जंगल जंगल बुक में मोगली नाम कैसे आया यह बहुत इंटरस्टिंग है बहुत दिल्चस्प है देखी हो जा सन्काल का प्रमार कितिहास माना जाता है जंगल बुक में मोगली नाम जाता है कैसे आया लेकिन अब नहीं पढ़ाया जाएगा बाई मोगलों से दिक्कत है सुधानशु जी ये समझ में आता है मोगली से भी दिक्कत है एग रे प्लीज शाह कहा से आया अरे बाई शाह कहा से बताओना परश्य जी मोगली से कहा दिक्कत है इनको बता देता हूँ इनको बता देता हूँ इन्होंने शाह पूछाना बहुत शाह पे लोग कहते हैं बताता हूँ का चाहिए राकी हिंदुवानी हिंदुवान का तिर्फ लाइब बिल्कुलाइब राखों पुराने राखों पर दूनी सुनी मैं और शाही के सब्वूत शिमराज संसीर तेरी दिल्ली दॉलिद्दाब के जिवान रख पाद शाही आया आपके लाख ले लिए अपने दर्शकों के लिए आयोध्या के मरी राम दास शावनी के महंत कमल ने अंदास का कहना है कि राम राज तभी आएगा जब इतिहास से मुगलो को हटाया जाएगा ये उन्होंने का है सुनिए जरा बाद तो राम राजे अगर लाना है राम राजे रादें के लिए जिस विधा के द्वारा जिस सम्विधान के द्वारा जनसंख्या की भी समता बढ़ती जा रही है राष्ट की रक्षा करना हमारा पुनीत कर्तब्य होता है उस विधा को उस कानून को हटाना चाहिए और हटा करके समता समरस्ता अस्थापित करना चाहिए तो सुधानशु जी ये क्या प्लैंड वे में सारी चीजें हो रही है और ये आपकी सरकार का एक मुख्य अजेंडा है क्या मुगलों को हटाया जाना और इतिहास में बदलाव करना सरकार ये चाहती है इसलिए हम ये कर रहे हैं फिर ये क्यूं कहा जा रहा है कि कोविट था पाठे करम कम करना था ताकि मुश्किल सवाल जो है वो चात्रों को तयार ना करने पड़े इसलिए हमने ये बदलाव करना हो था तो फालतु की चीज़ा हटाई जाती है ना तो मैं ये कह रहा हूँ सुनिए बड़ हाँ बिल्कुल बता रहा हुँ बता रहा हुँ बता रहा हुँ मुझे लगता है कि दरसक इस बाद को देख रहा हुँ इस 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 पर नाम सब को बतारा है पर नाम हर हिंदुस्तानी जानता है जो 1527 नाया तीस ने मर गया धाई साल में उस्यादा जनता दल ने शासन किया इस देश पर जिनके लोगों के नाम नहीं जानते हो जो लोग इतिहास लिखते हैं वो आके स्टूडियो में बोलते नहीं मैं कहना चाहता हूँ डॉक्टर कलाम का नाम रखा गया चाती पीटे की कलाम साथ का नाम नहीं होना चाहिए पुरी पास दूडियों कोड़ की प्रोफिट में नहीं आगे नहीं नमस्कार आपके साथ मैं हूँ समीर अबाजिया लेट वर्सेज राइट सेलिबस पर बिग फाइट और ये फाइट लगातार पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं देश का भविश है कौन है जाहिर है हमारे युवा जो आज देश के कोने कोने में पढ़ रहे हैं किताबों के बीच सिर्क अपा रहे हैं उनके हाथ में भारत की तकदीर होगी आने वाले वक्त में इसलिए ये जरूरी है कि बच्चे किस राह पर जा रहे हैं क्या पढ़ रहे हैं कोर्स में क्या जरूरी है और क्या गेर जरूरी है ये बड़ी बहस का मुद्दा बने बहस इसलिए क्योंकि लोक्तंत्र की नीव तभी मजबूत होती है जब देश से जुड़े मुद्दो पर चर्चा होती है जब विशे इतने गंभीर हो तो बात करने वाले भी विद्वान होने चाहिए हमारे साथ इस वक्त तमाम खास मेमानों का बहुत खास मेमानों का पैनल जुड़ चुका है उन से आपका तारूफ करा दें डॉक्टर सुदांशु तरवेदी हमारे साथ मौजूद है राज जब सवा सानसाद बीजे पी के इसके लावा इतinhaस का दिनेश कपोर साथ हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर वेध व्रत तिवारी हमारे साथ जुड़ है दिल्ली विश्विद्याले में इतिहास विभाग में प्रोफेसर हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं और ये बदलाव के पक्ष में हैं इसके लावा वरिश पत्रकार आशुतोष हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर दिनेश वाशने साथ हमारे साथ मौजूद हैं जो की डेल की शुरुबात करें उस से पहले जिक्र उन चैप्टर्स का जिने हटा दिया गया है अकबर नामा का जिक्र बार बार हो रहा है इस मामले में जब भी चर्चा हो रही है अकबर नामा में क्या था ये जरा हम आपको बताते हैं हिस्ट्री आफ मैंनकाइंड शासन के पहले 30 साल बगल शासक अकबर की जीवन गाता थी अकबर का शासन शासन के 46 साल और आईने अकबरी में क्या था अकबर का प्रशासन यानि वो रूल कैसे करता था इसका अड्मिनिस्टरेशन कैसा था ये सब कुछ अकबर नामा में जिक्र किया गए लेकिन फिलहाल जल्दी से बिना व जो बदला जा रहा है लेकिन इतिहास को कैसे बदला जाएगा जब हम इतिहास की बात करते हैं तो हम दुनिया के कलोते राश्ट्र हैं जो प्री हिस्टोरिक नेशन only surviving civilization of the ancient world अगर अफसोस कि उस प्राग इतिहासिक राश्ट के इतिहास के बारे में कौन लिखता है विदेशी लिखता है विदेशी में भी कौन लिखता है जो भारत में ज्ञान प्राप्त करने आया उनका इतिहास नहीं जो भारत में लूटने आया उन लूटे रहाँ का इतिहास और मैं बिनम्मृताज कहता हूँ दुनिया में एक देश बताईए जो कहता हूँ मेरा लिखा इत्यास प्रमानिक नहीं था हो फिल्चल दिएज हो प्रमानिक है एक इस से क्या फरक पर्क परता है वहरण ने लिखा ने नहीं उससे कोई मतलब नहीं है आप ने भी कहा ना आईने अक्बरी तो पढ़ाओ आईने अक्बरी में क्या लिखा है उसने कहा अबुल फजल ने लिखा है कि जब चित्तावड जीता तो अकबर कहता है कि मैंने वो मंदिर जो अलाउद दिन खिल जी के बाद भी बच गये थे हिंदू और जायन मंदिर वो धुस्त किये तीस हजार लोगों की खोपड़ी पे खड़े होके गाजी के उपादी लिए भी पढ़ाईए या तो में बात यह है कि इमानदारी से इतिहास पढ़ाया जाए तो सही है लेकिन अगर अगर आप यह कहते हैं कि चरितर का यह सा जो है यह से परने से कैसे मेहरूम रह सकते हैं तो नको पता लगना चाहिए ना कि अग्बर के करेक्टर का एक इस्सा यह भी था अग्बर दिपाहान नहीं था वह इस्सा गायब और यह सा सही हम एक और पैक यह जाँ और भारत का इतिहास हमारा चोड़िये संगी भाजपाई छोड़ी है वर्ड में एक अथेंटिक डॉकुमेंटेशन हुआ है कि पिछले दो हजार सालों में धाई हजार सालों में जितने लोग सरकारों के द्वारा या युद्ध में मैसेकर किये गए देखें युद्ध में सेना कमरना एक अलग बात है पुब्लिक प्रोफेसर आर जी रमल कोई जाके चेक कर सकता आर यू एम एम एल उन्होंने लिखा है कि अब तक उनके एस्टिमेट के साफ से नब्वे करोड से लेके एक अरब 40 करोड लोग पिछले धाई हजार वरसों में शासन के द्वारा मारे गए मातपुडबान जनते क्या लिखि अब बताईए तेरवी शताब्दी के बादी भारत में ऐसे करें तो एक फॉरेंटर कह रहा बिलकुल अथेंटिक दुनिया भर के तमान देशों से की गई मगर हमारे यहां उल्टा पढ़ाया जा रहा था तो उसको सीधा करने में दिक्क्त किया है अब यह बहुत पाका मिल है उस तंत्र मंत्र में से एक संटेंस निकाल के उसको सच इस्थापित करके पढ़ाया जाए वो कहा है वो मैं आगे बहुत बड़ी बात कहरे है सुदान शुत्रिवेदी जी कपोल कल्पित इतिहास पढ़ाया जा रहा था अब तक जिसमें बदलाव की की जा रही है कल्पित तो यह है कि नाली के पानी से आप गैस निकाल के चाय बना दीजिए कपोल कल्पित तो यह है कि जब बादल हो तो आप भेज भीज़ एए एर फोर्स को और वो रड़ार पकड़नी पाए गगा तिक इस बहस में मुझे दिक्कत इस बारे में नहीं है जब बीज़े कि सरकार आएगी वपने हिसाब तिहास को लिखने की कोशिश करेंगा प्रेशाब बताने की कोशिश लेफ्ट आइग अपने हिसाब करेंगा उसमें कोई दिक्कत नहीं है तकत का है दिक्त यह है कि मैं तो सौ साल से एक ग्लोबली रिकग्नाइज़ संग का इतिहासकार मुझे बता दीजे, जिसको पूरी दुनिया रिकग्नाइज करती हो, आप इतिहास डिलीट कर दिये, कोई दिककत नहीं है, इतिहास लिखिए तो, आप इतिहास लिए, आप बार बार कहते हैं, गलत पढ़ाया जारा है, त इतिहासकार जो BJP RSS के तो नहीं है, वो है हिंदु महासभा के वह वीर सावर कर, आप उनकी किताब पढ़ दिए, Six Glorious Box of Indian History, आपको पता चलेगा कि पैरलल हिस्ट्री लिखने की कोशिश की गई, आप उनका 1857 का जो युद्ध है, जो लड़ाई, जो संग्राम, वो पढ़ दि कीजे, आप दिक्कत क्या है, कि आप के हाँ पढ़ने लिखने की परंपरा है नहीं, कोई बड़ा इतिहासकार है नहीं, इसलिए आप चीजों को डिलीट करना चाहिए, आप गांधी भटाना जाते हैं, इसे क्या विचारों को दोंद आप नहीं मानतें, आप करें, सावर कर ने वीड सावर कर ने एक पैरलल हिस्ट्री लिखने की कोशिश की, वो उनके विचार भी तो हो सकते, मैं सावर कर की बात नहीं कर रहा हूं, जब सावर कर का जिक्र आएगा तो आरे से के लोग बहुत तगड़ा भी दखते हैं उसमें, और अगर अभी बता दू तो भागन अज़र नहीं आ रहा है, गांधी जी पर और आरे सेस पर हमाएंगे आश्वी जी, लेकिन अभी मुगलों पर मैं चाना चाहिए, संग के पास विमर्श डाम की कोई चीज है ही नहीं, अगर होती तो सौ सालों के अंदर हिंदुस्तान का इतिहास लिख कर बोलते, चीक है, य इतने खास मेमानों का रुक करेंगे, ये देखिए, मुगल दरबार का इतिहास, कक्षा बार्वी क्लास की जो पार्टे पुस्तक है, उसमें बदलाफ किया गया है, मुगल दरबार का इतिहास हटाया गया, किताब, तीम्स आफ इंडियन हिस्ट्री पार्ट टू का जिक्र बार बार हो रहा है, चैप्टर कौन सा है, किंग्स एंड क्रॉनिकल्स दा मुगल कोर्स, इसमें मुगल दरबार को कैसे आपरेट किया जाता था, कैसे चलाया जाता था, इसका जिक्र है, तीस पन्नो को